नमस्कार दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं NCEIT बुक्स के बारे में तो इसमें हम लोगों ने कच्छा चटवी की सभी आपकी NCEIT जो हमारे लिए जरूरी हैं उनको हम लोग देख चुके हैं उसमें थी आपकी सामाजीक एवंद राजनेतिक जीवन भाग एक हमारा अ अब चिताबों को निफ्टा चुके हैं आप से हमें सुन करना है कप्छा साथवी की सबसे पहले बात करेंगे हमें हम लोग कप्छा-षाथवी की सामाजीक एवं राजनेतिक जीवन दो के बारे में भाग एक को हम लोग कप्छा-चटवी की NCEIT में पढ़ चुके हैं और 7 V में आपका भाग 2 है तो इसमें हम लोग उनको क्या-क्या पढ़ना है इसके बारे में हम लोग जान दिते हैं एय है आपकी विशय सूझी इसमें हम लोग पढ़ेंगे I-A-I-E-E-क इसमें हम लोग बात करेंगे भारती है लोक्तंत में समानता इसमें अध्याय एक है इसमें आपको समानता की बारे में पढ़ेंगे फिर जो आपकी एकाई दो है इसमें राज्य सरकार की बारे में पढ़ेंगे इसमें अध्याय दो है इसमें पढ़ेंगी हम लोग स्वास्त में सरकार की भूनी का अध्याई 3 में हम लोग बात करेंगे, राज्य शासन कैसे काम करता है, प्र एकाई 3 है, इसमें बात करेंगे लिंग, बोछ जेंडर के बारे में, तो इसमें अध्याई आपका पूर है, लड़के और लड़कियों के लिए कि रूप में बड़ा होना, फिर 5 बात द्याई होग आपका और तोने बदली दुनिया, फिर एकाई 4 आए, इकाई 4 इसमें हम लोग बात करेंगे, संचार मात्यों, इसमें आपका अध्याई 6 सामिल है, छटवा, इसमें पढ़ेंगी संचार मात्यों को समझना, फिर एकाई आपकी 5 बाजार, इसमें हम लोग बात करेंगे, पाजार में ये कमीज, तरह आपका भारत लोगतंत में समानता, इसमें आपका अध्याय नौ है, समानता के लिए संगर्ज, यह हमें पढ़ना है, याद रुकि हम लोग अध्याय वाई अध्याय खतम करेंगे, पहला अध्याय देखेंगे, उसकी बात सेगन, इसी तरह से हम ल जब ही हम लोग किसी भी बुक्स का पहला जो हम लोग विसाय सोची देखेंगे, तो उसमें आपकी यह दी रहती है, उद्देशी का, तो इसमें दिया है हम भारत के लोग, भारत को एक संप्रवू, संपूर्ण प्रवुत, संपन, समाजबादी, पंतने रिपेक, लोक तंत नागरेकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनितिक, नियाय, विचार, अभीव्यक्ति, विश्वास, धरम और उपासना की सुदंता, पितिष्ठा और आउसर की समानता, फ्राप्त कराने के लिए, तथा उन समय व्यक्ति की गर्मा, और राष्ट की एकता और खंडता, दूता बढ़ाने के लिए, दर्ड समकल्व होकर, अपने इस समिदान सभा में, आज तारीक 26 नवंबर 1989 इदत द्वारा इस समिदान को अंगीकरत, अधीनिमित और आत्म समर्पित करते हैं, ठीक, यह आपके भारत का समिदान, इसमें बाग चार काम है, आपके नांगरेकों के लिए, जो मूल कर्तब हैं नांगरेकों के हो हैं, अनुछेद 51 में, क्या क्या हैं, मूल कर्तब भारत के पितिक नांगरेक का यह कर्तब होगा, समिदान का पालन करें, और उसके आदर्सों, संस्थां, राष्टतर और राष्टगान का आदर करें, सुतन्ता के लिए हमार राश्टी अंदुलन को फेरित करने वाले वो चाधरसों को भीदय में सजोई रखें और उनका पालम करें, भारत की प्रवोता एक्ता और अखंडता की रख्चा करें और उसे अच्छो न रखें, देश की रख्चा करें और आहान की यह जाने पद राष्ट की सेवा करें, भ ऐसी पिथाओं का त्रियाग करें जो इस्तिरियों के सम्मान के विरूतों हमारी सामाजिक संस्किती की गौर्पसाली पराक अमात समझें और उसका परी रक्षन करें पराक्तिक पर्यावाण की जिसके अंतरगत वन चील नदी और वन जीव हैं की रक्षा करें और उसका संबर करें और प्राणी मात के पिती दयाभाव रखें विज्ञानिक देश्टी कौर मानोबाद और ग्यान अपरजन ग्यानरजन तथा सुधार की भावना का प्रियास करें सारवजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और इंसा से दूर रहें व्यक्ति और सामवेक गतिवितियों क सबी छेत्रों में उतकरस की ओर बढ़ने का सत्त प्रियास करें जिसे राष्ट नेंतर बढ़ते हुए प्यातन और उपलगतिक की नई उचाईयों को छुलिए कि यदि माता पिता कस यदि माता या माता पिता यसा रख्षक हैं तो 6 बर्स से 14 बर्स तक की आयू बाले अपने याथा इस्तिति वाला या पिती पाल के लिए शिख्छा के उसर पिधान करें यह थे आपके मूल कर्दव अगर नागरी की अपने मूल कर्दव और अपने मूल आदीकारों से परश्चित हो जाए थो आधी देष्टी समख्या वैसे ही खत्म हो जाए लेकिन किसी को अपने आदिकार पता है तो किसी को अपने क्रतव पता नहीं है तुछिए जैसा भी है तो चलि हम लोग आंगे ब हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं NTAIT कक्छा साथवी की सामाज्य एवं राजनितिक जीवन भाग 2 के बारे में ठीक है जो भी आपकी कक्छा सब्सक्राइब कर चुके हैं जो महत्पूर्ण थी आपके लिए आज से हमें बात करनी है कक्छा साथवी की वोक्स में तो इसके बारे में हम लोग बेसाय सुची देखी चुके थी आज हम देखेंगे पहला अध्या है इसमें कि समानता के बारे में ठीक है पहला अध्या हमारा है समानता कि याद रखिए फिर से यहीं बोलूगा है कि आप इसे एक कहानी की तरह सुनिए या फिर पढ़िए क्योंकि कर्छा आठी तक की जो भी आपकी आपकी एंती आठी है इनमें ज्याना दिमाथ लगाने लाइक नहीं है और ऐसा नहीं है कि एक बार आप पढ़ें तो समझ में ना आ जाए आराम से आ जाएगा समझ में ठीक है समानता बारत एक लोकतंत्रिये देश है कप्छा चटवी की पुस्तक में हमने लोकतंत्रिये सरकार के मुक्तत्तों के बारे में पढ़ाता है जैसे लोगों की भागेदारी संग्रसों का प्रम में दूब समाधां समानता और नयायव समानता लोकतंत्रिये मुक्त बिसस्ता है और इसकी कारप्रणाली के सभी पहलुभों को त्रवावित करती ही इस अध्या में आप ंसमानता की बारे में और अधिक जानेंगे यह क्या है लोग्तिन के लिए यह आवसक क्यों है वो भारत में सब समान है या नहीं इसके बारे में यह लोग जानेगी यह कांता की कहानी से चल्चा आरम करते हैं तो याद रखना मैंने बूला आपसे कि ओई कहानी की तरह आपको पढ़ना इसे जानद दिमात में मतलग है छोटी लाल किसान मंजीत पॉर सिर्च का तेजा सींग ब्यापारी ग्रीस राओ कांता देवी गहरेलू कामकार है सुजाता कुमारी गहरेलू कामकार है चुनाओ के दिन कांता और उसके दोस्त सुजाता बोड डालने की बारी का इंतजार कर रही है कितनी अच्छी बात है बात है ना सुजाता कि हम सब अपने देश की समान नांगरों के रोम में बोड डाल तकते हैं जैम साब भी हमारे साथ इसी लाइन में खड़े है तो यह बोलती है हाँ बिल्कुल चल कांता अप तेवी वारी आई मैं तो उसे बूड दोंगी जिसने हमारे महले में पानी की पाई लाइन लाने का बादर किया है यह बोल नहीं है ठीक है यह आपके अब्दुल लहमान कामगार समनमबानो गहनी ग्रसी लेलेंग परावर्षदाथा आईजेक लेलेंग सरकारी अधिकारी रोकसाना मेडिया कर्मी योग राज गिरोजगार और असोग जैन उद्ध्योपति बाद में का आना कांता जी नमस्ते साथ गुडिया बुखार में पड़ी है और उसे अस्पताल लेकर जाना है पर पहले साब के घर का काम कर जाओं उनसे कुछ पैसे उदाल लेंग घर पर ले अप्पी ले इनके घर की जो हिस्तिती है यो बुखारे इनके बच्चों कुछ अच्छा लगेगा तुझे और मैं जब साम को लोटू तो अपने अस्पत अपन अस्पताल चलेंगे गुडिया बार बार बीमारी नहीं पड़ेगी तो और क्या होगा इस बफ्स्ति में तो कभी साब सफाई होती ही नहीं मतादिकार की समानता तो देखते हैं मतादिकार की समानता क्या है कहानी का आरम कांता की बोट देने की लाइन में खड़े होने से होता है उना उन विविन लोगों की ओर देखो जो उसके साथ लाइन में खड़े है कांता अपने मालिक असोग जेल को पहचान लेती है और लोगतांत्रिये देश में सब वायस्क को मत देने का अधिकार है चाहे उसका धरम कुछ कोई भी हो सिख्छा का इस्तर या जाती कुछ भी हो बेगरीब हो या मेर हो इससे जैसा कि आप पिछले वर्स की बुस्तक में पढ़ चुके हैं सारबॉमिक वायस्क मत अधिकार क्या कह समानता की विचार पर आधारी थे क्योंकि यह गोसित करता है कि देश का हर वायस्क इस्तरी हो या पुरूज हो चाहे उसका आरतिक स्थर या जाती कुछ भी क्यों ना हो एक बोट का हगदार है कांता बोट देने के लिए बहुत उससे और यह देखकर बहुत उसे कि वह अन सब के बराबर है क्योंकि उन सब के पास थी एक ही बोट है पर उनकी जैसे ही दिन बीटता जाता है कांता के मैं समानता रुबास्तिविक्ता अर्थ के बारे में संका होने लगती है कि मेरा मैंने की जनके यां काम करती है कामता है कामता है यह यह तेरे पैसे पर पहले से पैसे मांगने की आदत मत बना समझी है यह ओले हैं जी मैंनम नहीं बना कि यह अस्पतालों की हालत बया कर नहीं है जैन मैडम और जैन साहब बोट डालने के लिए लाइन में भड़ले ही खड़े हो रहे हो पर अपने बच्चों के इलाज के लिए उन्हें लाइन में नहीं लगना पड़ता है यहां आयाना असंद असंद समझ मैं यह क्या बात है जिसमें कामता की मन में संखा पैदा कर दी आओ उसके जीवन की दिन चरिया देखे है वह एक जोब्री बट्टी में रहती है उसके घर के पीछे एक नाला है उसके वेटी बीमार है पन्तुव है अपने काम से एक दिन की चुट्टी नहीं ले सकती ह क्योंकि उसे अपने मालिक से बच्ची को डॉक्टर के पास ले जाने के लिए पैसे उधार लेना गरेलू काम की नौकरी उसे ठका देती है और अन्तता उसके दिन की समापती फिर लंबी लाइन में खड़े उकर होती है सरकारी एत्पताल के सामने लगी यह लाइन उस लाइन से भिनने जिसमें वह सुबह लगी थी क्योंकि इस लाइन में खड़े अधिकांस लोग गरीब थे अन्य प्रकार की आसमानता देखते हैं लोग, एक तो हम लोगों ने देख लिए, एक अन्य प्रकार की आसमानता में बात करें तो कंता उन लोगों से, उन बहुत से लोगों में से एक है, जो भारती लोकतंत में रहते हैं, जिने मतादीकार पर आप थे, लेकन जिनका द्यानि जीवन और कार करने की इस्तिधिया समानता से बहुत दो है निर्धन होने के कार अत्रिक्त भारत में लोगों को अनेक कारणों से भी आसमानता का सामना करना पड़ता है इसका आता है हम निमले के दो कहानियों को पढ़का समझेगे ए दोनों ही बास्तविक गर्टनाओं पर आ एक अच्छा इंसान बना के लिए भी पढ़ाई जाती है जो भी कहानी हो पर चाहे कोई आपका कच्छा छटवी से लाष्ट तक जो भी आप बोक्स पढ़ते हैं उसे हमें कुछ सीखने को मिलता है बस आम में चमता होनी चाहिए सीखने की कई लोग इसे अपनी फरीक्षा करने के लिए मजबूरी समझ कर पढ़ लेती कई उसमें समझते हैं उसे जानते हैं तभी आने बढ़ते हैं तो आप लोगों को देखते जाना है समझते जाना है अपने आप पर कुछ फोलो करते जाना है कुर्मी छत्रिय चप्वीज अपॉन पांच डैस चार बीएस्सी माइक्रो वायो एमेस्सी वायो टेक बीएड असिस्टेंट प्रोफिसर प्राइवेट कॉलेज हितु सजातिय बर्चाहिए ब्रह्मण जिजोरिया गुंदिल खंडी ब्रह्मण ध्रोग कौसल गोत गौरवर्ड एमे तीन पर से हो में एक अंडिप्लोमा कोस कन्या हितुबर चाहिए सर्ब ब्रह्मण ये तॉमर के लिए दिया गया है मैकनीकल इंजिनियर्स सुजिलान हितु से उपर दिये गए विवायक विज्ञान पून में जाती कि सूचना देने वाले अंसों पर गोला बनाई है जाती तॉमर हो गईई इसलिम हो गई या ब्रह्मण हो गई कुरवया चत्रिय हो गई भारत में समनता पिछले आउसमानताओं में जाती कि विवस्ता यहाँ आप लोगों ने देखा हो गा जत्रियल ब्रह्मण तॉमर इसलिम गोरी यदि आप ग्रामीड भारत में रहते हैं तो जाती तक पहचान का अनुभाव सायद बहुत छोटी आयू में ही हो जाता है आपको यदि आप भारत के सहरी छेत में रहते हैं तो सायद यह सोचेंगे कि लोग अब जातपात में विश्वास नहीं करते हैं परन्तु जहां एक प्रमुक समाचरपत की वैवाहिक बिग्यापन की कॉलम को देखी तो आप आएंगे कि उच्छी सिक्षा प्राप्त सहरी भारती यह भारती के दिमाग में भी चाती कितनी ही महत्त कूंग है कि आईए अब एक कहानी स्कूल जाने वाले एक दलित बच्चे के अनगों की बारे में पढ़ें दलित के बारे में आप पहले ही पिछली बार्स की पुस्तर में पढ़ चुके हैं दलित एक ऐसा सब्द है जो निचली कही जाने वाली जाती के लिए लोग स्वयम को संभोधित करने के लिए प्रयोग में लाते हैं दलित का अरत होता है कुचला हुआ या तूटा हुआ दलित का अरत क्या होता है कुचला हुआ या तूटा हुआ और इस सब्द का इस्तेमाल करके दलित यह संकेत करते हैं कि पहले भी उनके साथ बहुत भेदभा होता था और आज भी हो रहा है ओम्पिकास बालवी की 1950 से 2013 एक पिसिद दलित लेकक हैं अपनी आत्मगता जूंखन में भी लिखते हैं कि स्कूल में दूसरों से दूर बैठना पड़ता था वह भी जमीन पर अपने बैठने की जगह तक आते आते चटाई छोटी पड़ जाती थी कभी-कभी तो एक कदम पीच्छे दर्वाजे के पास पैठना पड़ता था जहां से बोर्ड पर लखे अक्छा धुंद ले देखते थे कभी-कभी बिना कारण पिटाई भी कर देते थे जब भी कख्छ चार में थे जब बे तो प्रधाना देहापक ने ओमपिकास से इस्कूल और खेल के मैदान में ज़ाडू लगाने को कर बे लेखते हैं कि लंबा चोड़ा मैदान मेरे वजूद से कई गुना बढ़ा है जिसे साब करने से मेरी कमर दर करने लगी थी धूल से चेहरा सिर्फ अट गया था मोई के भी तर धूल गुस गई थी मेरी कख्छा में बाकी बच्चे पढ़ रहे थे और मैं ज़ाडू लगा रहा था हेड मास्टर अपने कमरे में बैठे थे लेकिन निगाह मुझ पर टिकी थी पानी पीने तक की इजादत आही थी पूरा दिन मैं ज़ाडू लगाता रहा इस्कूल के कमरों की खिड़की दरबाजे दरबारियों से मास्टर और लड़कों की आँखें चिपकर तमासा देख अंगले दो दिनों तक स्कूल और खेल के मैदा में ज़ाड़ों लगवाई जाते रही यह करम तभी रुका जब उधर से गुजटते हुए उसके पिता ने अपने बेटे को ज़ाड़ों लगाते देखा उन्होंने सेच्छेकों को साह स्कूल गुड़क सामना किया और उन् पढ़ेंगे पढ़ेगा इसे मतलसे में और यो ही नहीं इसके बाद और भी आवेंगी पढ़ने यह है आपका उन्पकास बालमिक की किताब जूठन का मुखपेश्ट जिसमें उन्होंने एक दलित बालत की रुम में बड़े होने के अनुभवों को पिस्तुत किया अगर आपने डॉक्टर पीम रावंबर्ड करकी आजमकता खड़ी है वाइव ग्रापी तो इसमें भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा किस तरह दलितों का सोसर्ण होता था पहले अगर आप ग्रामिट चेत्य से ब्लों करते हैं तो आपने वहां देखा हुआ सहरों में कापी देखा जाता है सहरों में भी लेकिन गाउं में जो ग्रामिट चेत्य है वहां भी जाना ही इस तरह की जाती इपतार में लोग मानते हैं दूसरी कहानी यह एक ऐसी गटना पर आदा रहे थे जो भारत के एक बड़े सहर में गटी और देश के दिकांस भागों में ऐसा होना एक सामान बात था कहानी श्री और श्रीमति अंसारी की जो सहर में किराये पर एक मकान लेना चाहते थे पैसे बाले थे इसलिए किराये की कोई समस्या नहीं थी, वे मकान भूने में मदद लेने एक प्रोपर्टी डीलर के पास गई, डीलर ने उन्हें बताया क्यों है कई खाली मकानों के वारी में जालता है, जो किराये पर मिल सकते हैं, वे पहला मकान देखने गए, अंसारी दंपत्ती को मकान बहुत अच्छा करीं कि वो मासारी लोगों को मकान नहीं दे सकती, क्योंकि उस बिल्डिंग में कोई भी मासारी व्यक्ती निवास नहीं करता है, प्रोपर्टी डीलर और अंसारी दंपत्ती दोनों ही यह सुनकर आश्च्छे सकत रहें, क्योंकि पढ़ोस से मचली पकाने की गंद आ रही थ अंत में प्रोपर्टी डीलर ने सुजाओ दिया कि क्या भी अपना नाम बदल कर स्री और स्रीमती कुमात रखना चाहेंगे, अंसारी दंपत्ती यह सा करने के एक चुप नहीं थे, इसलिए उन्होंने कुछ और मकान देखने का नेश्चे किया, अंत में लगवक एक महीने आप उन्हें एक मकान मालके मिली जो उन्हें किराये पर मकान देने को तिरह थी, तो देखा आपने आसमानता ही तो है, फिर चाहें आपकी ओमपिकास वालमेक किताबों कहानी हो, या पिर इंदंपत्ती की कहानी हो, अंसारी दंपत्ती की, ठीक, मान भी यह गरिमा कमूल, अ अब आप समझ गए होंगी कि प्रया कुछ लोगों के साथ आसमानता का वेवार बस इस कारण होता है, कि उनका जनम किस जाती लेंगे आधरम में भाए, बे उच्च बरके हैं या मत्यम बरके, या निमन बरके हैं, ओमपिकास वालमीकी और अंसारी परिवार के साथ आसमानत का वेवार, जातीगत, वद्धारमी कारणों सिख भए हैं, जब लोगों के साथ आसमानता का वेवार होता है, तो उनके सम्मान को ठेस महुचती हैं, ओमपिकास बालमीकी तरफा अंसारी दमपत्ती के साथ किये गए वेवार के कारण उनकी गरिम्या को ठेस महुची, ओमप रिसूस कराया कि विध्यालय की अन्न चात्रों के समान नहीं है, उनसे कमता है, बच्चा होने के कारण ओमपिकास बालमी स्वमिस बारे में अधिक कुछ नहीं कर सकते हैं, कि जब उनके पिता ने अपने वेटे को जाडू लगाते देखा, तो उन्हें इस आसमानता वेवा का कुरोध आया और उन्होंने सिक्चो को विसमच विरूध पिकट किया, जब लोगोंने अनसारी दमपत्ती को अपना मकान किराय पर देने से इंकार कर दिया, तब उनके सम्मान को भी चोट पहुंकिए, फिर जब प्रोपर्टी डीलर ने उन्हें नाम बदलने का कि यहाओ को ठोगरा दिया, ओम पिकास और अनसारी दमपत्ती के साथ ऐसा बेवान नहीं होना चाहिए था, बे उसी सम्मान, उसी गर्मा के हगदार हैं, जो अन किसी वेक्ती को मिलती है, मुझे लगता है, पता है, मुझे लगता है कि एक किताब हैं, समझ में आए आपको कक्चा साथवी की यह बुक्स है, साथवी में यह आपका लिखा हुआ है, हमारे जीवन में इसलिए पढ़ाई जाती है, मैं बार-बार कर सकता हूं, कि जिससे हम एक अच्छा इंसान, जिसमें हम दर्दी, इंसानियत हो, माना होता हो, वो बन सकें, इसलिए कहानी पूर उसमें आपको एक इंसान बनाने, अच्छा इंसानियत लाने, कि सभी वही पार बढ़ाए जा रहे हैं, इसमें भी आपको देखो, और पर आप लोग अगर सेविल की तैयारी कर रहे हैं, या किसी PCS, तो आपको अच्छा इंसान ही तो बनाया जाता है, जिससे आप किसी की समझ सकें, किसी की हमदर्दी भी समझ सकें, क्योंकि चलिए जैसा भी आप अपको अच्छा लगए, यह आपने देखा, 1975 में बनी दीवार पिलमें, जूते पॉलिस करने वाला, एक लड़का फेक दिये गए, पैसे को उठाने से इंकार कर देता है, वह मानता है कि उसके काम की भी गरिमा है, उसे उसका वुकतान आधर के साथ करना चाहिए, आपने अगर यह दीवार मुवी देखिए, तो इसमें जरूर देखा होगा है, सीन, भारतिये लोकतंत में समानता, भारतिये समिदान सब व्यक्तियों को समान मानता है, इसका अरत है कि देश के व्यक्ति, चाहे वे पुरुस हों, या इस्परी हों, या फिर किसी भी धरम, जाती, सैचिक और आर्थिक प्रिश्ट भूमी से सम्मंद रखते हों, वे अपने समान माने जाएंगे, वे सब समान माने जाएंगे, लेकिन इसके बाद भी हम यह नहीं कह सकते हैं कि आसमानता खतम हो गई यह एक अतम नहीं हुई है, लेकिन फिर भी कम से कम भारतिय समिधार में हम सब वेक्तियों की समानता की सिध्धान को मानने की आगिते हैं, जहां पहले बेदभाव और दुर्विवाहर से लोगों की रक्षा करने के लिए कोई कानून नहीं था, अब अनेक कानून लोगों क समान साथ शमानता की वेवार को सोने शेट करने के लिए मौरियुट, संसर्द हमारी लोकतत काहदारस्तम में हम अपने निर्बाचत पिती निदियों के माध्यम से उसमें पिती निदित पाते हैं, शमानता को इस्थावित करने के समिधार में जो प्रावधाने उनमें से सिथम कानून की दिरिष्टी से हर वेक्ति समान है इसका तात्पर एया है कि हर वेक्ति को देश के राष्पती से लेकर कांता जैसे घहरेलू काम की नौकरी करने वाली महला तक सभा को एक ही जैसे कानून का सभी को एक ही जैसे कानून का पालन करना है दूसरा किसी भी बैक्ती के साथ उसके धर्म जाती वंस जनम इस्थान उसके इस्थान उसके इस्तरी या पुरुस होने के आधर पर भेदभाव नहीं किया जा सकता है तीसरा है हर व्यक्ति सारवजनेक स्थानों पर जा सकता है जिन में खेल के मैदान, होटल, दुकान ने बाजार आधी समले थे हैं सब लोग सारवजनेक कुवों, सड़कों, नहाने के घाट, घाटों का उप्रयोग कर सकते हैं चोथा है आजपस्ता का उम्मूलन कर दिया गया है, सासन ने समिधान द्वारा माने किये गए, समानता की अधिकार को दो तरह से लागू किया है पहला कानून के द्वारा, दूसरा है सरकार की योजनावबा कारकरम द्वारा, सोविदाहीन समाज की मदल कर गे भारत में एक ऐसे अनेग कानून है, जो बेप्ति के समार व्यवार प्राप्त करने के अधिकार की रख्चा करते हैं कानून के साथ सरकार्थ ने उन समधाय जिनके की साथ सेकरों बर्सों तक आजं़ानता की अभिवार हुआ है उनका जीवन सुधारने के अन्विक कार गरम और यह उजनाय लागू की ने, यह उजनाय यह सुनेश करने के लिए चलाई गई है, कि जिन लोगों को अतीद में आउसर नहीं मिले, अब उन्हें अधिकतर आउसर प्राप्त हूं, मैं बार बार यही कहता आया हूं, कि कितनी भ जनता यह जो निचले तपके का मनुस्त है, यह व्यक्ति है, अगर वो जागरूप नहीं होता है, तो आपकी यह उजनाय और कानून तहरे के धरे रह जाएंगे, समझ में है, क्योंकि जब उन्हें पता ही नहीं है, कि उनके अधिकार क्या है, उनके कानून क्या है, उनके ल इस दिशा में सरकाल द्वारा उठाए गए एक कदम मध्यान बोजन की वेवस्ता है इस कारकरम के इंतर के सभी सरकारी परात्मे की स्कूलों के बच्चों को दोफेल का बोजन स्कूल द्वारा दिया जाता है यह हो जिना भारत में सरफितम तमिलांडू राज में पहरम की तो आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ सीठने को मिलता हुआ या अगर आप सहरी छित्स हैं तो आप जाएए कहीं इस तरह के गरीब जहां रहते हूं महाज की स्कूल में खाने में देखना क्या हालत रहती है खाने के बस खाते हैं लोग लेकिन वह खाना खाने लाइक नहीं होता है अगर आप वही खाना खाऊगे तो आप खाना पसंद बिल्कुल भी करोगे 2001 में उच्तम नियाले ने सभी राज सरकारों को इसे अपने स्कूलों में 6 माई के अंदर आरम करने के निर्देश दिये इस कायकरम के कापी सकारातों परभाव लोग उधारन के लिए दोपहर का भोजन मिलने के खारण गरीब बच्चों से ने अधिक संख्या में इसकूल में फिरवेश लेना और निमित रूप से इसकूल जाना सुरू किया सिक्षक बताते हैं कि पहले बच्चे खाना खाने घर जाते थे और फिर बापास इसकूल लोटते ही नहीं परन्तु अब जब से स्कूल में मद्ध्यान भोजन मिलने लगा हैं उनकी उपस्तिती में सुधार आया है बेमाताएं जिने पहले अपना काम छोड़कर दोफर को बच्चों को खाना खिलाने घर आना पड़ता था अब उन्हें ऐसा नहीं करना पड़ता इस कारकरम से जाती पूर्वा ग्रहों को कम करने में भी सहायता मिली है क्योंकि स्कूल में निम्न वहोच जाती के बच्चे साथ-साथ भोजन करते हैं वो कुछ स्थानों पर जो भोजन पकाने के लिए दलित महलाओं को काम पर रखा गया है है मद्यान भोजन कारप्रम ने नेधन विद्यातियों की भूप में टाने में भी सहायता की है यो प्रयाग खाली पेट इसकूल आते थे इसकारण पड़ाई पर ध्यान के अंदिर नहीं कर पाते थे उत्राकंकी एक सास्की साला में बच्चों कोन का मद्यान भोजाना आपको बता है मैं यھोजनाओं के खिलाप कभी नहीं आहाँ कि मतलब मेरे नकार्यात्मों पर वहाबत आ रहा हूं है इसमें मैं इतना बोल रहा हूं कि सुधार होना चाहिए जैसे अगर कोई भी यह उजना आ रही है तो वो सबसे निचले तब कि उस ब्यक्ति तक पहुचना चाहिए जिसे इसकी जरूरत है तभी तो इसका फायदा हुआ इसमें सुधार होना चाहिए इन सभी काहिकरों में जो भी आपकी यह उजना हैं कानून है और सबसे पहले आपको धर्दी तक पाना होगा अब आप सुचो कि आत्मान से सब कुछ आप लोग जान लें कुछ नहीं जान सकते हैं हर आदमी को एक अच्छा इंसाम बनना हुआ तभी सब कुछ लागो जखता है ऐसा कुछ भी नहीं है कि जुड़ना हो बस आपको इमानदार होना चाहिए अभी आप देखोगे कि सबसे नीचे आपका सचिब सरपन्च या पिदान जैसे पिदान बोलते हैं काम इमानदारी से करें तो 90-95% समस्यां केुछ होले हैं किमें तो जनता के सामने तो वही रहे हैं अगर वही नहीं बताएंगे तो जनता wasn' सम W. लेकिन अदुरियर कि 90-95% सरपन्च किसी लायक भी नहीं है अपना गर देखने के अलावा। जन्ता उन्हें बोड के समर्ध ध्यान में आती है बोड डलने के बाद खतम जन्ता आगे बात करते हैं यगवपीश सास्त की ये कारक्रम आउसरों की समानता बढ़ाने में महत्पून पून क्या निवा रहे हैं किन्तो अभी भी बहुत कुछ करने की आवस्ता है मध्यान भोजन कारक्रम से नगनेधन बच्चों का स्कूल में प्रवेश और उनकी उपस्ति को तो बढ़ा दिये लेकिन फिर भी इन देश में इस देश में बेश्कूल जहां मेरों के बच्चे जाते हैं उन इसकूलों में बहुत अलग हैं जहां गरीवों के बच्चे पढ़ते हैं आज भी देश में कई स्कूल हैं जिनकी ओमपकास बालमीक जैसी दलित बच्चों के साथ बेदभाव औ लोगोंने समान समझने से इंकार कर देते इसका मुख के कारण है कि दिरिष्टी कौन में बहुत देरे देरे परीवत नाता है ये अक्ति लोग यह जानते हैं कि बेदभाव का विवार कानून के प्रूत है पिर भी जाती देरम अपंगता आर्थिकिस्ति और महला होने के यादार और लोगों से आसमानता का विवार करते हैं बर्तमान दिष्टी कौन को बदलना तभी संभाव है जब लोग यह विश्वास करने लगें कि कोई भी कमतर्थ नहीं और हर विवार का अलिकारी है पिर जातनती यह समाज में समानता और इस्थापित करने का यह सतत संगय से जिसमें विवें समाजियों को सहोग देना है इस पुस्तक में आप इसके बारे में और पढ़ेंगे यह हैं आपके भीमराव मेड़कर अपने आत्म समान को दाओ पर लगाकर जीवित रहना आसोगनी है आत्म समान जीवन का सबसे जरूरी हिस्ता है इसके बिना व्यक्ति नगन है आत्म समान के साथ जीवन बीजने के लिए व्यक्ति को कटनाईओं पर बीजय पिराप्त करनी होती है केवल कठिन और नियंतर संगर से ही व्यक्ति बल विस्वास और मानिता प्राथ कर सकता है मनुस्य नासवान है, हर व्यक्ति को किसी नकिसी दिन मरना है परन्तु व्यक्ति को यह संकल पर लेना चाहिए को अपने जीवन का बलिदान आत्म सम्मान के उच्छा दर्सों को विक्सित करने और अपने मानो जीवन को भेतर बनाने में करेवा किसी साइसी वेक्ति के लिए आत्म सम्मान रहे जीवन जेनी से अधिक आसुबनी है और कुछ नहीं है यह भी बियार अम्बेडकर साब का कथन है समझ में आधे बात करते हैं अन्य लोकतंतों में समान्ता के मुद्दि साइद आप सूच रहे हो ओंगे कि क्या भाती है लोकतंती यह यहां आसमान्ता के लिए संगश जारी है सच तो यह है कि संसार के अधिकांस लोगतंत्री अधेस हैं समानता के मुद्दे पर बिसेस रूप से संगर्स हो रहे है उधारन के लिए साइवतराज अमेरिका में अफीकी अमेरिकन लोल जिनके पूरवज गुलाम थी वे अफीका ले आए गए वे आज भी अपने जीवन को मुक्रोग से आसमान बताते हैं जबकि 1950 के अंतिंग दसक में अफीकी अमेरिकनों कुछ समान लिदिकार दिलाने के लिए अंदूलन हुआ इससे पहले अफीकी अमेरिकनों को के साइवतराज में बहुत आसमानता का विवार होता था और कानून भी उन्हें समान नहीं मानता था उधारन के लिए बस से यात्रा करते समय उन्हें बस में बीच्छे बैठना पड़ता था जब भी कोई गोरा आदमी बैठना चाहे उन्हें अपनी सीट में उठना पड़ता था समझ में है रोजा वाक्स 1913 से 2005 एक अफिय की महिला अमेरिकी महिला है अमेरिका एक दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके ठक जाने के बाद बस में उन्हें अपनी सीट एक गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया उस दिनों उनके इंकार में से अफिय की अमेरिकों के साथ आसमानता गो लेकर एक विस्सेश बिसाल आंदोलन गुए जो नागरिक अधिकार आंदोलन सिविल राइट्स मूवेंट कहला है 1964 के नागरिक अधिकारा दिनियम में ने नसल धरम राष्टी मूल के आदार पर बेदभाव को निशित कर दिया इससे यह भी कहा कि अफिय की अमेरिकी बच्चों के लिए सब स्कूल के दरवाजे खोले जाएंगी और उन्हें उन अलग-अलग स्कूलों में नहीं जाना पड़े जो बेसे सरूप से केबल उन्हीं के लिए खोले गए यतना होने के बाद जूद 20 अधिकांस अफिकी अमेरिकी गरीब है अधिकतर अफिकी अमेरिकन बच्चे केबल ऐसे सरकारी स्कूलों में प्रिविस लेने के ही सामरत रहते हैं रखते हैं जहां कम सोगधा हैं और कम योगता बाले सेच्चन जबकि गोरे बिद्धे आती नेजी स्कूलों में जाते हैं या उन्चेत्रों में रहते हैं, जहांकि सरकारी स्कूलों का इस्तर नीचे स्कूलों से जैसा हैं। तो यह तो अपने यहां भी आपने देखा हूँ, कि आपके यह आपके यहां समानता वर्ण लंबे उस्तर। अब बात करते हैं भारत की समिधान के अनुचेत 15 के अंस, भारती समिधान के अनुचेत 15 के अंस, देखते हैं। दुकानों सारवजनिक बोजनालायों, होटलों, सारवजनिक मनवजन के इस्ता में प्रवेश, या फूरता या बाता तहां राती मिधी से पोसित या साधान जलता कि पयोग के लिए समद्पित कूरों, तालावों, इस्नानों गाटों, सड़कों और सारुजनेक समागम फेस्थानों के उपयोग के समद्ध में किसी भी नियुगता, दायत, निर्वधन या सर्थ के अधीम नहीं होगा बात करते हैं लोकतंत में किस चनोती क्या है आपके समानता लाने के लिए नए-नए सवाल उठकते हैं इसके केंद में वय संगर से जो सब्व्यक्तियों को समानता और सम्मान दिलाने का पप्चगर है इस पुस्तक में आप पढ़ेंगे कि किस तरह समानता का विसन भारतिय लोकतंत में हमारे देनिक जीवन के वेवन पहलूं को प्रभावित करता है इन पार्टों को पड़ते हुए बिचार किए कि क्या सब्व्यक्तियों की समानता उनके इस आत्म सम्मान को उच्छा रखने की भावना को लोग सूइकर कर रहे हैं या नहीं ठीक है तो यहां था हमारा पहला अध्याय समान था ठीक यह आपके अध्याय कुछ आपके प्रिसन है आप बैस के लिए कर दे लिए याद रखना इस पीडियर को हम लोगों टेलीग्राम पर डाल दिया है ठीक होँआ से डाउलूड पर इसलिए मैं आपको उसे गुजाएस कर करता हूँ हो सके तो जरूरी नहीं है अगर आपके अंदर कुछ लगता है कि सही है तो आप इस तरह थे जो भी आपके लै जादा हो रहा है तो मेरे लिए बहुत कुछी की बात है तो इसलिए प्लीज क्रिफिया कलगी आप अपनी पेस्बुक कहीं भी यह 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 जगह की जहां सब बहुत से लोग इसको देख सकें और कुछ अपने सब्द है इनको गणाश सब्द सेंखला सारबों में वाइस्क मता अधिकार यह लोगतन समाज का एक अख्तेंत मर्थ पहली हुए इसका अधिकार है कि सभी वायस 18 वर्स या उससे अधिकायों के नाग्रेकों को भूट देना का अधिकार है चाहे उनकी सामाजी के आलते कि कुछ भी हो गरीमा इसका तत पर अपने आपको और दूसरे विक्त किया गया नाग्री का अधिकार आंदोलन यह है एक अंधोलन जो सभी राज अमेरिका में 1950 के दसक के अंत में पहरा हुआ और जिसमें अधिकी अमेरिकन लोगों ने नसल बेद भाव को समाप्त करने समान अधिकारों की मांग की थी ठीक है तो यह आपका पहला चेप्टर ख हुँए कि बारे में नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं सामाजिक एवं राज मेतिख जीवन 2 के बारे में जो आपकी सामाजिक करें किस अद्याय में सौस्ट में सरकार की भुमिका है याद रखना आप कि रखना आपको कि आपकी कप्छ चट्रिबी की एन्सिए रूवी या अपर सांच साथ के इस अपनी पैलिस्ट सूस्टी NCAIT पूर्ण कबरेज के नाम से ती ते वहाँ देखते रही है स्वास्थ में सरकार की भूमिया लोगतंत में लोगों की यह पिक्चा रहती है कि सरकार उनके खल्याण के लिए कारी करें यह सिक्चा स्वास्थ रोजगार पिलान करने ग्रह निर्बाड सडकों के विकास तथम बिजली आधी उपलग्द कराने की माध्यम से हो सकता है इस सद्ध्याय में हम स्वास्थ के अर्थ और सिसंबंदित समस्याओं को जाचने और इस सद्ध्याय के उपसीर्शकों को देखेंगे आपके विचार में यह विसल सरकार की काम से किस बिकार युड़ा हो है स्वास्थ आखिर होता क्या है स्वास्थ है क्या आखिर लेकिन स्वास्त केवल बीमारियों से संब्धित नहीं है आपने उपयोक्त कोलाज में से केवल कुछ इस्तितियों को ही स्वास्त से जोड़कर देखा हुआ प्रयाँ हम द्यान नहीं देते हैं कि उपयूक्त हर इस्ति का समन स्वास्त से हैं बीमारी के अलावा हमारे लिए उन काड़ों पर भी विचार करना अवसक है जो हमारे स्वास्त बर प्रभाव डालते हैं उधारण के लिए यदि लोगों को पीने के लिए स्वेक्ष पानी और पिदूसर मुक्त वातावर्ण मिले तो बे सामाननता स्वस्त रहेंगे दूसरी गोर यदि लोगों को भरपेड भोजन ना मिले अत्वा उन्हें गोटन भरी गोस्था में रहना पड़े तो उनके बीमार बढ़ने की संभावना अधे है हम सब चाहते हैं कि हम जो भी कार करें चुस्ती से और उचे मनुबल के साथ करें स्वस्त और आकर्वन रहना चिंता घर्ष्थ होना लंबी समय तक तरे सह में रहना स्वस्त जीवन के लख्षण नहीं है हम सब को तनाव मुक्त और पिसंद रहना चाहिए हमारी जीवन के इस सब भी पहलू स्वास्त के हिस्ते हैं बात करते हैं भारत में स्वास्त सेवाएं आईए अब भारत में स्वास्त सेवाओं के कुछ पहलूं का परिक्षण करें यहां दी गई तालिका के पिथम तत्म दुदिये इस्तम्मों में देखाई के इस्तेतियों की तुलना कीजिए संसार भर में भारत सरवादिप चिक्सा महाविद्याल हैं यहां सब से दिख डॉक्टर तेयार की जाते हैं लगबख हर बर्स 15,000 नई डॉक्टर रेवगुता पराप्त करते हैं भारत के अधिकार डॉक्टर सहरी छेत में वस्ते हैं ग्रामीर ग्रामबासियों को डॉक्टर तक पहुचने के लिए लंबी दूरी तै करनी वरती है ग्रामीर चेत्रों में जनसंख्या के मुपापले है डॉक्टरों की संख्या काफी कम है और है भी तो यहां जोलाप चाप डॉक्टर है पिछली वर्सों में स्वास्त सेवाओं की सुद्धा में काफी बिद्धी हुई है 1950 में भारत में किवल 2717 अस्पताल थे सन 1991 में 11174 अल थे और सन 2000 में यह संख्या बढ़कर 1828 हुई भारत में करीब 5 लाग लोग पिती वर्स तपेदेख यानि की टीवी से मर जाते है सुद्धा प्राप्ती से अब तक इस संख्या में कोई परिवतन नहीं हुए हर बर्ष मलीरिया के लगवग 20 लाग मामलों की रुपोर्ट प्राप्त होती है यह संख्या कम नहीं हो रही है भारत में बेदेशों से बहुत बड़ी संख्या में इलाज करा नहीं तो चिकिस्सा परेटक आते हैं बेवप्चार के लिए भारत में कुछ ऐसे अस्पताल हो जाते हैं इनकी तो लाँ संसार के सर्वसिष्ट अस्पतालों में सिक्की जाती है हम सब को पीने का सौक्ष जल उपलद नहीं करा पा रहे हैं संचार नहीं बीमारियां पानी के द्वारा एक से दूसरे को लगती हैं इन बीमारियों से 21 पितिसाद जल जने होती हैं जैसे हैजा पेटकी कीडे, हेवे टाइडिस बारत विस्व का दवाईयां निर्मित करने वाला तीसरा बड़ा देश है यहां से बारी मात्रा में दवाईयों का निर्यात होता है भारत के बच्चे समस्त बच्चों में से आधों को खाने के लिए फर्याप बोजन नहीं मिलता है वे अलब बोजन के सिका रखती है बीमारियों से बचाओ और उनके उप्चाल के लिए हमें उच्छे स्वास्त सेवाएं चाहिए जैसे कि स्वास्त के अस्पताल परिक्षणों के लिए प्रिक्षणाने के लिए इम्बोलेंस की सुग्दा ब्लेड आदी जो मरीजों को आवस्त सेवाएं और देखवाल चलाने के लिए हमें स्वास्त सेव को नर्सों यह कुछ डाक्टरों तथा अन्न विश्यसक्गों की जरूरत है जो पनावस्त दे सके रोग की पहचान कर सके और इलाज कर सके मरीजों के इलाज के लिए हमें आवस्त दवाईया उक्रण भी चाहिए जब हम बीमार होते हैं तो अपने इलाज के लिए हमें इन सुग्धाओं की दिरूरत बढ़ती है भारत में बड़ी संख्या में डॉक्टर दवा खाने और अस्पताले देश में सार्व्यनिक स्वास्त सेवाओं को चलाने का पर्याप्त अनभाव प्रज्ञान भी उपलत है यह स्वास्त के हैं ज पर हम बाद में एक दित्विष्तार से पड़ेंगे साथी चिकिसा विज्ञार में बहुत आसाथ में पेगित्ती हुई है जिसके जलते दिसमें लाज की नहीं नहीं तकनीकी विदियान और भलब्द हैं फिर भी दूसरा इस्थम दिखाता है कि हमारे देश में स्वास्त की इस्तिती कितनी खराब है ओपिक सकारात्मक विकास के बाद भी हम जंता को उचित स्वास्त सेवाय देने में आसमर्थ है यह बियुद्धावास जिस्ति है जो हमारी आपेक्छाओं के विब्रीत है हमारे देश के पास पैसा है ज्यान है अनुभवी वेक्ति है फिर भी हम स इसी तरह तो लगी रहती है बीचिती देखा हुगा आपने हाकिम सेट की कहानी के बारे में हाकिम सीख पश्य मंगाल खेद मजदूर समतीं के एक सदस्fred जो पश्य मंगाल में खेती हाल मजदूरों का एक संगट में उननीसो बानवे में एक साम बिचलती टेनमेंस से गिर उन्हें सिर में गंभीर चोट आई, उनकी हालत बहुत नाजुप थी, उन्हें तुरंट इलाज की आवस्यक्ता थी, उन्हें कोल का था कि एक सरकारी अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन उन्हें भरती करने से मना कर दिया गया, क्योंकि वहाँ कोई विस्तर खाली नहीं था दूसरे अस्पताल में आवस्यक्त सुगदा हैं और उनके इलाज के लिए जरूरी बिसेशक नहीं थी, इस पिकार अंतिम अतेंद गंभीर हालत में उन्हें 14 गंटे के अंदर सरकारी अस्पतालों में ले जाया गया, किन्तु किसी ने भी उन्हें भरती नहीं किया, अंत मे अपेक्छा पूर्वेय से नाराज और चुब्द होका हाकिम से पीवी की एम, एसके ने कोर्ट में मुकंतमा दाय कर दिया, तो इस कहानी का अदेश समझे आप, कि अपने देश की जो विसरकारी अस्पताल हैं, उनकी एक सच्चाई बया करती है, मतलब अकीगत बता रही है कि इस तरह चलता है हमारे देश का सिष्टम, अस्पताल का जो भी है, एक बात करते हैं, आगे एक एलाज का ख़च, अमन और रंजन अच्छे मित थे हैं, रंजन का परिवास साधन संपन है, जबकि अमन के पिता, माता पिता जैसे तैसे गुजारा करते हैं, अरे अमन, मेरे डेडी कि सवे, कि नए अस्पताल मेंट, डॉक्टरों को दिखाने ले गए, वहां बहुत अच्छा लगा, अस्पताल की बिल्डिंग ऐसे चकाचक दिखती थी, कि मुझे लगा कोई पांच सितारा होटल है, डेडी का रहे थे, कि यह एक प्राइबेट अस्पताल है, और बढ़िया से बढ़िया सुगदाएं या मिलती है, यह है आपका अमन बोल दा है, रेसेप्शन काउंटर बेट, कि डेडी को पांस सो रुपीर देने पए, डॉक्टर को दिखाने से पहले बता है कि वहां अच्छा संगीत बज रहा था, सब कुछ कितना सापसोतरा वो जगमग था, यह आमन बता रहा है, ठीक है, डॉक्टर ने मुझे बहुत से परिच्छन करवाने को कहा, पर वास तो सब लोग दोस्तों की तरह बात कर रहे थे, एक महिला ने जाज के लिए मेरा खून लिया, उसने बातों बातों में खोब मजा किया, मुझे दर्द का पता नहीं चला, अमन बोल गाए, जब सारी परिच्छनों की नतीजे आ गए, तो हम वाफिस डॉक्टर के पास गए, उन्होंने नतीजों को देखा और कहा है, सब कुछ ठीचा, मुझे से बायरल हुआ है, उन्होंने कुछ दवाईया लग दी और आराम करने को खा, क्या तुमन के लिए, या सफेद बाली सौने से पहले, या सरीर के दर्च के लिए, और यह है एक सीरव, घवराव नहीं, बढ़िया स्वादेश का, दनबाद डॉक्टर, मुझे तो अभी सिट ठीक लगने लगा है, यह अमन बोल गा है, यहां आप लोगों को बताने की कोशिस के लिए बंड़िये है कि प्राइबट जा हम से जाना पैसे लिए जाते हैं, यह घर से षंपन है, पैसे वाले है, वह ही प्राइबट डॉक्टरों के पास जा सकते हैं, तो प्राइबेट और सरकारी अस्पतालों में अंतर बताया जा रहा है, एगर आप सरकारी हैं जाओगे युझ वो डाक के भगा दिए अच्छे से बात भी नहीं करेंगे अरे हर जगे देखा होगा आगर आप संपन हैं आप तागत वजें तो आप हर जगे अपना बनाई ही लेंगे अपनी विवस्ता तरचाय आप लोगोंने बैंकों में देखी हो वहां आप लेक आगर आप गरीब हैं या आसामान नहीं मतलब ठीक ठाक हैं और कोई अगर आपसे उचा है या मतलब ऐसा जैसा भी हो तो उसके लिए अलग उसे लाइन में लगने की ज़रूबत नहीं पड़ती है वो डारेक्ट जाके अंदर काउंटर पर पहुँच जाता है और आपने देखा होगा आप घंट आप तेम बताने के लिए कब से इंतजार कर रहा हूं अच्छा अब अपनी तो कहो तुम किस अस्पाताल में गए ते यह बोल रहा है आका रज्यन हूं वह तुम्हारे वाले अस्पाताल यतना अच्छा तो नहीं था पहले तो अब्बा मुझे लेगी नहीं जाना चाहते क्योंकि इसमें समय बहुत लगने वाला था और सच में कितना ज्यादा समय लगा हमें एक बड़े से सरकारी अस्पाताल में गए हमें OPD काउंटर पर कि एक लंबी लाइन में इंतजार करना पड़ा मेरी यह तबियत इतनी खराब हो रही थी कि मैं पूरे समय अभबा के सार टिका रहा है जब हमारी बारी आई तो डॉक्टर ने मेरी जाच की और खून की जाच कराने के लिए कहा इसके लिए हमें एक और लंबी लाइन में खड़े होना पड़ा जहां जाच के लिए खून निकलिया जा रहा था वहां भी बहुत भीड़वार पुरा था हमें तीन इस दिन बाद खून की जाच का नतीजा मिला फिर हम बापिस अस्पता लेगें इस दिन वहां कोई दूसरा डॉक्टर बैठी थी मुझे इसका OPD कार्ड दिखाओ खून की रिपोर्ट जल्दी करो इसे वाइरल हुआ है कोई फरक्र की बात नहीं है बुखाद उताने की गोली की है गोली इसे देनी है बस और कुछ नहीं मेरे अस्पताल था तू बहुत बढ़िया और उन्होंने मुझे जान्दा दबाई दे दी और मेरे इलाज में जानदा खर्च होगा अच्छा मेरे इलाज में तो जानदा खर्च नहीं हुए तो आप लोगों ने आसमानता देखी होगी कहानी के जरिए यही ती आ गया हुग है कि जो भी आपकी NCA IT books हैं आपका बेस मजबूत करने के लिए जिस तरह निवरी सब्ड़्ण ये मकाल बनाने के जिते हां यही भैनने के लिए आपका करें थी तु बात करते हैं अब आगे सारोजनेक और निजी स्वास्त सेवावं के बाएंक के बाारे में वो पर कहानी सी आत शनगे गए होगी कि हम स्वास्त सेवावों को स्वार्ष्ट सेवाओं के बात करने तो स्वार जो सरकार द्वारार चलाई जाती हैं एक एक अस्पताल आपस में जूड़े हुए हैं जिससे ये सहरी वा ग्रामिट दोनों छित्रों का को सुगदाएं पिदान करते हैं और सभी बीमारियों साधार्ण से लिकर तो इसे देखवाल की जरुवत वाली बीमारियों का इलाज करते हैं ग्रामिस्पर पर एक स्वास्थ कहंद होता है जहां फ्रेया एक नरस और एक ग्राम स्वास्थ से बक रहता है इनने सामान बीमारियों के लाज के लिए पित सीख्षन दिया जाता है और बेपरात्मिक स्वास्थ कहंद के डॉक्टरों की देखरेंग में कार करते हैं ग्रामीटषित में ऐसा केंद कई गाउं की जरूर्तों को पूरा करता है जिलाफ़र पर जिला स्पताल होता है जो इन सभी स्वास्त केंदों की देख भाण देख रिख करता है बड़े सहरों में कई सरकारी अपताल होते हैं जैसे एक वह था, जिसमें अमन को ले जाया गया था, और ऐसे भी पिशिष्ट सरकारी अपताल हैं, जिनका जिक्र हाकिम सेक की कहानी में हुआ था। इस स्वास्त सेवाओं को कई कारणों से सारव्जनिक कहा जाता है। निसल के और बहुत कम कीमत पर देना है, जिससे गरीब लोग भी इलाज करा सके, स्वास्त थेवाएं, अन्न मत्पूर्ट कारें, बीमारियों जैसे टीवी, मलेरिया, पीलिया, दस्तलगना, हैजरा, चिकनमुनिया, आधी को पहलने से रोपना, इसकी विवस्ता सरकार को कि चित के सभी लोग अपने कूलरों भाग घरों की चतों पर आधी पर पानी कत्तित ना होने दें, हमें सरकार को कर क्यों देना चाहिए, सरकार कर सिब राप धन का उप्यूब विभेन पिकारगी, सारवजनिक सेवाओं को मुहया करवाने में खेच करती है, जिससे सभी ना नयाएक विवस्ता, राजमर्ड, मार्व, इत्यादी को सेवाओं से सभी नागरेखों को लाब होता है, अरंधा, इन सेवाओं की विवस्ता सभायम नागरेखों को नहीं कल सकते हैं, करों से ही कुछ विकासात्मक कारिकरम, सेवावज उतलबत होती हैं, जैसे स्याक, इत्यादी जिन से जरूरत मांद नांडिकों को लाब मिलते हैं करों से प्राप्त धनका उप्यों कुछ प्राक्तिक आफदाओं जैसे बाढ़ भूकम सुना भी आदी मामलों में रात और पुनरवास के लिए भी किया जाता है अंते विछ प्रमारू एवन पिच्छे बास्तो से संपनदिर क्रम को भी करों की δ्वारा प्राप्त राजस से ही चलाया जाता है सरकार खास्तोppen से गरीवों को सेवाए बधान करती है जो भी बाजार से नहीं खेरीज़ पाते है इसका एकोधारान स्वास्त संपना करते हैं और हाकिम सिब के पिकरन exile को पुनाा के अनुसाल लोगों के को सुनिश्चित करना और सब को स्वास्त सेवाएं फिदान करना सरकार का ब्रात्मिक उद्देश है सरकार को हर वैक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी और अदालक ने कहा कि हाकिम से कोजिन कटनाई उसे गोजना पड़ना उसमें उनकी जान भी जाज़ती थी यदि कोई अस्पता समाई पर वैक्ति को इलाज नहीं पदान कर पाता तो इसका तात्वर है कि उससे जीवन की सुरक्षा नहीं दी जा सकती है अदालत यह भी खा कि सरकार का एक कर्टब है कि वह मरीजों को आवस्यक सुधाएं स्वास्थ सिवाएं देने जिसमें आकस में के इलाज की सुधा भी समले तो अस्पताल उसके उनके स्वास्त संबंदी करमचारियों को आवस्यक इलाज बिदान करने की जिमेदारी पूरी करनी चाहिए कई सरकारी एस्पतालों ने हाकिम सिख का इलाज करने से मना कर दिया था इसलिए अदालत मेराज सरकार को नड़ेज दिये कि वह हाकिम सिख द्वारा इलाज फ़पेर किये हैं पूरे खरच का वुक्तान करें नीजी सेवाओं की बात करते हैं आप अपने बात कर लीद पर अरोजनेक सेवाओं अब नीजी हमारे डेश में कई तरह की नीजी सेवाओं स्वास्ते सेवाओं पाई जाते हैं बड़ी संख्या में दोक्टोर अपने दवा खाने चलाते हैं ग्रामिड चेत्रों में पंजी के चिगिस सवेवसाई मिल जाते हैं, सहरी चेत्रों में बड़ी संख्या में डॉक्टर हैं, जिन में से बहुत से विसेशक की सेवाय प्रिदार करती हैं, निजी रूप से चलाय जा रहे हैं, अस्पताल मर्व नर्सिंग होम भी हैं, काफी संख्या में प्रियोग साला हैं, जो परिच्चन करती हैं, बविसिष्ट सुभधाय उप्राद करती हैं, जैसे कि एक्तरे अल्टासाउंड आधी, ऐसी दुकाने भी हैं, जहां से हम दवाईयां खरीतते हैं, जैसा कि इनके नाम से ज्यात होता है, निजी स्वास्त सेवाओं पर सरकार का सौमित, तथा अत्वा नियतर नहीं होता है, सारुजनेक स्वास्त सेवाओं के विकली, इन निजी स्वास्त संस्थाओं में मरीजों को हर सेवाओं के लिए बहुत धन बै करना पड़ता है, आज निजी स्वास्त सेवाओं चारों और फेले दिखाई देती, अब तो बड़ी-बड़ी कं कुछ कंपणियां दभाईयों को बनाने बेचने में लगी है। सहरों के कौने कोने में दभाईयों की दुकाने देखी जा सकते हैं। बात करते हैं स्वास्थ, सेवा और समानता क्या सबके लिए परयास्थ सेवाई उपलब्द हैं। हम भारत में ऐसी इस्तिती का साना कर रहे हैं, जहां निजी सेवाएं तो बढ़ रही हैं, परन्तु सारवजिनिक नहीं, ऐसी दसा में लोगों को मुक्ता निजी सेवाओं की उपलब्द हो पाती हैं, यह सहरी चेत्रों केंद्रे थे, इन सेवाओं का मूल भी अपेक्छा के अधिक रहता है, दवाईयां महेंगी होती हैं, बहुत से लोग उन्हें खजिन्य में समर्थ नहीं होते हैं, इसलिए जब परिवार में बीमारी होती है, तो उन्हें रिड लेना पड़ता है, कुछ निजी सेवाएं अधिक कमाने के लिए प्रयार ऐसे कारियों को प्रोशा या से लाइन आदी की सलाय देते हैं, जबकि साधान एलाज भी परियाप्त हो सकता है, बारतिय आयू विज्ञान परिशत का आयू विज्ञान नैतिक सहता कहता है, जहां तक संभाव पिते एक चिकिस्सक को औस्दों के जैनरेक नामी उप्चार परची में लिखने यह युक्तियुक्त और उप्युक्त रूम में होती हैं, अब तो आपके हाँ जैनरेक दवाई भी आने लगी हैं, वह बहुत सस्ती हैं, तत्थ है है कि आंगे बात करते हैं कि तत्थ है है कि जन सेंक्या के 20-30 लोग भी बीमारी के दोरान आवसक दवाईयों को खरीब में स जो लोग अस्पिताल में किसी बीमारी या चोट लगने के कारण भरती होते हैं, उनमें से 40-30 सक लोग खर्चों का अगुक्तान करने के लिए पैसे उधाल लेते हैं या अपनी को संपत्ती बैस देते हैं गरीब लोगों के लिए परिवार में हर बीमारी चिंता और मुसीबत का कारण बन जाती हैं, इससे भी बड़ी बात या हैं कि ऐसी इस्तिती में बारवार आती हैं गरीब लोग पहले ही पोषण की कमी का से कारुपती हैं, ये परिवार उतना वोजन नहीं खाते हैं जितना उन्हें खाना चाहिए उन्हें जीवन की आदार गूत आवसकता है जैसे पानी का पीने का पानी घर के लिए परयाप जगए साब बाता बरन तक उपलब्द नहीं हो पाता है और इसलिए उनके बीमार परने की संभावना अधिक रहती है बीमारी पर होने वाले खर्श से उनकी हाल और खराब हो जाती है कभी-कभी केवल पैसा ही लोगों की बिक्तर इलाज में बादक नहीं होता है उधारन के लिए महलाओं को तुरंत इलाज के लिए डॉक्कर के पास नहीं ले जाया जाता कई आधवासी चेत्रों में स्वास्ट केंद कम है और बेवी अच्छी तरह से नहीं चलाए जाते है वहां निजी स्वास्ट स्वाएं भी उपलफ्त नहीं है अब क्या क्या जाना जा सकता है इसमें कोई संदय नहीं गये हमारे देश में लोगों की स्वास्त की दिसा अच्छे नहीं है यह सरकारी का अप्तरदायित है कि वह अपने सब नाग्रिकों को बिसेश का गरीबों और सुग्दा हीनों को गुडात्मक स्वास्थ स्वाइं पिदान करें फिर भी लोगों का स्वास्थ जितना जीवन की आधार गुरुस सुखदाओं पर और उनकी समझ किस्तिती पर नेवर है उतना ही स्वास्थ सेवाओं के उपर भी इसलिए लोगों के स्वास्त की दिसा, दसा, सुधारने के लिए दोनों पक्षों पर कार करना चाहिए ऐसा करना संभा हुए कि अंगले पिर्ट पर दिये गए पुधारण के दिखिए केरल कार्वा 1996 में केरल सरकार ने जराज में कुछ मात्पूर परिव्यतल की जराज के पूरे बजट का 40-30 पंचायतों को दे दिया गया इससे पंचायतें अपनी आवासकताओं को यूजनाबद कर उनकी पोज़ती कर सकती थी इसे गाउं के लिए पीने का पानी, आहाद, औरतों के विकास और सिच्छा की आदी के लिए उचित विवस्ता सुनेशित करना संबह हो सका इसके फलसोरो जल विवस्ता की जाच की गई इसकूलों और अंगनबाडियों के काम को सुनेशित किया गया गाउं की बिस्स समस्याओं पर ध्यान दिया गया स्वास्त के इन्दों में भी सुधार किया गया इन सब कारियों में इस्तिती में सुधार आया इतने पैतन के बाद भी कुछ समस्याओं तो बनी रही जैसे दवाईयों की कमी, अस्पतालों में आप परियाप्त पिस्तर, परियाप्त दोक्टरों करना होना, इन समस्याओं को दूर करने की आवसकता है कुश्टारिका का तरीका, कुश्टारिका को मद्द अमेरिका का सबसे सौस्ट देश माना जाता है इसका मुक्कारण उनके सम्मिधान में नहित है कई बरसों पहले कुष्टारिका ने एक बहुत मत्कून नेड़ा लिया कि बेदेश में सेना नहीं रखेंगे इससे उन्हें सेना परव्य किये जाने वाले धन को लोगों की सिक्षा, स्वास्थ और अन आधारवू जरूरतों पर खर्यट करने में मदद मिली कुष्टारिका की सरकार मानती है कि देश के बिकास के लिए देश का स्वास्थ होना जरूरी है इसलिए अपने देशबासियों के स्वास्थ पर बहुत ध्यान देती है स्वास्थ की सिक्षा को बहुत महत्पूर माना जाता है सभी इस तरहों पर स्वास्थ संबंदी ज्यान, सिक्षा का एक जरूरी भाग है तो यह था आपका दूसरा चेक्टर स्वास्थ में सरकार की भूमिका देख लिया समिदार का एक मात्पूर हिस्सा कहता है कि पोसाहर इस्तर और जीवन इस्तर को उंचा करने तथा लोग स्वास्त की सुबदायें करने का राज़का करता है यह आपके कुछ अभ्याज के लिए questions दिये गए पीडियाप टेलीगराम पर डाल दी गई है वहां से डाउनलोड करते रही है अब कुछ सब्द इसमें संकलन दिये गए वह लोगों ने कुछ सब्द देखें उनकी परिवासा देख लेते हैं वैसे तो हम लोग देख चुके हैं फिर भी आपको एक निसकर्स के तौर पर बता टेलीफोन सेवाएं आधी सामलें लोग इन सेवाओं की मांग कर सकते हैं और यदि संस्थाएं ठीक से काम नहीं करते हैं तो इन पर सवाल उठा सकते हैं बात करते हैं निजीव वह सेवा या कार जो किसी बैक्ती या कंपडी द्वारा मुनाफ्य के लिए आयोजित की आ जा इस सभिदाय के प्राफ्त हो जाती है तरहें आपका संचार्णी प्राफ्त हो जाती हैं बीमारिया हैं जो एक दूसरे से दूसरे वैक्ती कई माद्रें उसे माद्यमों से संचार्णेत हो जाती हैं जैसे पानी भोजन हवा इत्यादी OPD यह How about गया यह बाहरोगी बिभाग क संचित रूप है अस्पाताल में किसी विशेस बार्ड में भरती होने से पहले रोगी को OD-OPDF में जाते हैं नैतिक आचा किसी बैक्ती के बेवार को प्रिभावित करने वाले नैतिक सिद्धान पर आपका जनेरिक नाम दवाओं के रसाइडिक नाम है बेदवाओं दवाईयो मैं प्योग सामक्रियों की पहचान करने में मदद करती है बेविस्त इस्तर पर मानतप रात है उदारन के लिए ऐसी टाइल साली सैली एसेड एस्परियंट का जनेरिक नाम है तो यह आपका दूसरा चेप्टर पतम हो गया है तीसरे चेप्टर में लोग बात करेंगे राज और राज़े सावशन कैसे काम करता है आखे राज़े सावशन आपका कैसे काम करता है नमस्का साथियो तो चलिए अप लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्छा साथवी की सामाजिक एवं राजनितिक गीवन भाग 2 के बारे में ठीक है याद रखे किक्छा चटवी की आपको जितनी भी NCEIT की जरूरत थी वो सभी टेलीगराम पर डाल दी गई है और हम लोगों ने बात भी कर लिए कक्छा चटवी की सभी बुक्सों के बारे में जो हमारे लिए जरूरी है कक्छा साथवी की हमें देखना है चार किताब है जिन में हम लोग सामाजिक एवं राजनितिक जीवन भाग को देख रहे हैं कर वो हूँ क्या वाज थम बात करेंगे इसमें तीसरे चेप्टर में तो राज राज सासन कैसे करता राज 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 सासन कैसे काम करता है आखे इसके वारे में जाएंगी याद रखिए आप लोगों से वहारा आई कहता हुआ हम दिलायों किसे एक कहानी की तरह पड़िए या कहानी की तरह सुनिये, क्योंकि इसमें समझाने लाई कोई भी टमस ऐसा नहीं है, जो आपको समझ में ना, एक दो बार आप पढ़ेंगे, आराम से हो जाएगा, जो भी आपके concept क्लियर होना है, आराम से हो जाएगा, इसलिए जांदा दिमाग में मतलाईए, एक बार में परसेंट आपका क्लियर हो जाएगे, ठीक है, क्योंकि जानद कर्थिन भासा में लिखी गई है, बहुत सहल सब्दों में लिखी गई है, कर्चार्ट भी तर्की जो वी एंसी याइटी है, जहां से मैं दिमाग लगाना है, वहां हम बता देंगे, आराम से, जिम्मेदार और तालाब सूब गई है, बुरी तरह सित्रभावित, इलाके में गाउं के लोग दूर दूर से पानी लेकर आ रहे हैं, ये लोग निविश्वी पर्मपड़ पिछले वर्स हमने यह चल्चा की थी, कि सासन तीन इस तरों कर काम करता है, एक स्थानिय, दूसरा राज और के हमने कुछ पिष्टार के साथ इस्थानिय सासन की कारियों के बारें जाना था, अध्याय हम इस अध्याय में हम जानेगी की राज जिस्तर पर सासन कैसी कार करता है, लोकतंत में राज सासन का किस तरह किया जाता है, बिधान सबा सदस्थां और मंतिरियों की क्या गूं किया जिला मुख्याल है, पाताल पुरम में लोगों को तीन दिन में एक बार पानी की सप्लाई दी जाती है यहां का जिला चिकत साल है, मरीजों से अटा पड़ा है, मतलब भरा पड़ा है इन्हों में बड़ी संख्या में है जिसे पीडे बच्चे है टीवी पर समाचार में बताया गया था कि है जिसे दस लोगों की मित्ति हो गई, क्या ऐसा हो सकता है क्या कोई समच्च जिसने मर सकता है, क्या पता है, बस मुझे नहों जाए यह वीमारी यह हो लए उन दिन दोपहर में इनकी वम्मी ने कहा कि बाजान में कुछ थंडा नहीं, नहीं पीना है आज सुभए उन्होंने अपना एक भासन इन्हें सुना दिया, तो अपनी सेहत की जिम्मेदारी समालनी चाहिए सिरीन, जी जी हाँ, अच्चानक रुप जाओ रेली के कारण यह सड़क बहुत गंदा है सड़क बंद रेली बालों ने विधायकों के घर का खेराव कर लिया है सच मुछ लेकिन क्यों, उन्होंने कुछ कर दिया है क्या हाँ हाँ, यह लोग तो उस काम पर गुस्सा दिखा रहे हैं, जो उन्होंने नहीं किया और हम यह मांग रहे हैं, करते हैं कि अधिकारी तुरंट स्वास्त की दिखी पाने के लिए कदम उठाए, हमारे विधायकों को इसकी जिम्मदारी लेनी पड़े कैसी उंची आवाज है, इनकी एक कोई नेता वेता होंगे सासर, मैंने इने टीवी पर भी देखा है, यह देश यह बिरोधी दल के नेता है, विधायक कौन होता है, बात करते हैं, विधायक कौन होता है, उपयक्त भाग में आपने पाताल पुरम की कुछ कहितनाओं के बारे में पढ़ाएं, साइद आप चिलाधीस, चिकिस्सा अध मेले से पर्चित हैं, क्या आपको पता है कि विधायक की सदस को विधायक या फिरिफ मेले कहा जाता है, एम एले मेंबर और लेजिशलेटिव असेमली का संचिप रो में रूप है मेले, ठीक है, एमेले का चुनाओ जनता द्वारां पित्त एक्ष रोप से किया जाता है, य पर्वे लेजिशलेटिव असेमली के मेंबर यानि विधान सवा के सदस बन जाते हैं, और सरकार बनाते हैं, इस पकार से हम कह सकते हैं कि विधायक जनता का पितीनी दित करते हैं, नीचे दिये गए उधारत से यह बात और अधिक इस्पस्ट हो जाएगी, भारत की हर राज में एक विधान सवा हर राज कई निर्वाचन चेत्रों में बटा हुआ है, ओधारन के लिए यहां दीए गए माचित को देखिए, इसमें दर्थाया गया है कि माचल पिदिस में अर्सट निर्वाचन चेत्र में माटा गया, हर निर्वाचन चेत्र से जनता एक पितीनी दि के होते हैं जो लोग विधायक होते हैं विमंत्री या मुखमंत्री कैसे बन जाते हैं जिस राजनितिक दल की विधायक आदे से दिक निर्वाचन छेत्रों में जीच जाते हैं राजमा उस दल को बहुमत में माना जाता है बहुमत प्राप्त करने वाले राजनितिक दल को सत्त पक्ष और अन्न सबको विपक्षी पक्ष वाला कहा जाता है। उधारन के लिए हिमाचल पिदेश की विधायकों की अर्सट निर्वाचन छेत हैं। सत्तादल का होगा। उसका मुकमंत्री बनेगा। और जिसकी कम है वो बिपक्ष का भी ऐग कानून है। विपक्ष में अगर 10% सीटें उसके पक्ष में आती हैं। तो ही वो विपक्ष में बैठ सक्ता है। जैसे कि आपने देखा होगा। सक्त्र भी लोग सभा आओ, फिर चाहें आपकी 16 भी लोग सभा आओ, इसमें कोई भी विवख्च का नेता नहीं चुना गया है, क्योंकि किसी भी पार्टी के पास 10% सीटें नहीं आई हैं लोग सभा में, आजने के पास, ठीकें? तो इसलिए विरुधी पक्ष में कोई असा म हिवाचत पिदेश में 2017 में हुए बिधानसवा चुनाव के पई राजनेतिक दल चुनेगे सदसों की संक्या तो आपको तो उधारण देखना है आपको क्या अभी थोड़ी कुछ है आपको देखना है कि किस तरह बार्तिय जंता पार्टी बिजेपी चवारी सीट है मिली इसमें से इंडियन नेशनल कॉंग्रेस आइएंसी को 21 सीट है मिली और कम्यूनेश्ट पार्टी ऑप इंडिया मारक्सिष्ट को एक सीट मिली निर्दली है जो किसी भी पार्टी के नहीं है उन्हें दो सीट है तो इसमें आपका राजनेतिक मुखमंत्री किसका बनेगा भारतिय जन्टा पार्टी क्यमकि इसे आदे से जान्दा सीटें मिली हुई है बेविन राजनेतिक दलों के उम्मीदवारों ने 2017 का विधानसवा चुनात जीता और वे विधायक बन गए विधानसवा में कुल विधायकों की संख्य अरसक है इसलिए बहुमत प्राप्त करने के लिए किसी भी ही राजनेतिक दल को 34 से विधायकों की आवर्शकता हुई बारतिय जन्टा पार्टी के 44 बिधायक होने की कारण उन्हें बहुमत मिल गया और वे सत्ताधारी दल के सदस बने अन्न सब बिधायक बिरोधी दल के सर्वाधी बिधायक उसी के थे बिरोधी बख्च में कुछ अन्न पार्टीय मी थी और कुछ निर्दलीय उम्मिदवाल भी थे यो चुनाव जीत कर आएगा चुनाव के बाद सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता के चुनाव करते हैं जो मुखमंत्ती बनाता है इस बदधारन में भारतिय जंता पार्टी के विधायक को ने स्री जैराम ठाकुर को अपना नेता चुना और भी मुखमंत्री बन गए इसके बाद मुखमंत्री मं मंत्रियों का चैन करता है, चुनाव के बाद राजी का राजपाल मुखमंत्री वा नमंत्रियों की निवति करता है, राजपाल जिस तरह आपका केंद का प्रमुख होता है, राजपाल, जिस तरह आपका केंद का प्रमुख होता है, राजपाल, उसी तरह आपका राजी का पि इस तरह कुछ विधायकों पी दोहरी किम्मेदारी हो जाती है एक विधायक के रूम में और दूसरी मंतरी के रूम में इसके बारी में हम आंगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं विधान सभा में एक भहस, आपरी सुजाता और उनके विध्याले के कई अनविध्यातियों ने विधान सभा देखने के लिए राजधानी की यातरा की, विधान सभा एक अक्तित भग तथा प्रवावसाली भवन देश्तित थी, बक्चित बहुत उस्तुत सुरक्षा जाच के वादों ने उपर ले जाएगे, उपर एक दर्सक दीरगा थी, जहांसे भी नीचे विषाल हौल को देख सकते थे, हौल में डिस्कों की अनेक कतारें लगी भी थी, या विधान सभा उन दिनों की किसी तद्कालीन समस्या पर बहस करने वाली थी, विधा इस बिषाइपल जो भी विधि के लिया व्यक्त करना चाहें कर सकते हैं, इसके बाद मंतरी प्रिशनों के उप्तर देते हैं, वो सदन को अस्वस्त करते हैं, कि जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं, मुख मंतरी तदा अन मंतरियों को नेडल होते हैं, और सरकार चलानी होते ह हम पुर्याव उन नेडलों के बारे सुनते हैं, या समाचार चैन्नों, या पर पर समाचार पत्रों में उने देखते हैं वपढ़ते हैं, हाला कि जो भी नेडल लिए जाते हैं, उन्हें मिधानसवा के सदस्वन द्वारा अनुमूदित किया जाना होता है, लोगतंत में व संत्पूर्ण पिसाय पर भाहिश कर सकते हैं नड़ा ली सकते हैं कि धन कहां खर्च किया जाना चाहिए इस तरह मुख का अधिकार उनीक होता है बिधाय अखंड गाओं के मेरे निर्वाचन चेत में पिछले तीन अफ्तों मैं हैजे के कारण 15 लोगों भी मित्ती हो चुकी है मेरे इस बिचार में सरकार के लिए यही बड़ा सर्मना किस्तिती है वह सरकार जो अपने कुप पुरुदुगी की में सरफिष्ट वुसित कर रही है है जैसी साधारन बीमारी को रोकने में आस अफल रही है मैं स्वास्त मंत्री का ध्यान इस और आगरसित करना चाहूँग कि वेश्ति को नियंतित में लाने के लिए तत्काल जरूरी कदम उठाएं ये विधायक एक बोल है फिर विधायक दो क्या बोल है सुनिए मेरा पिसन एड़ा है कि सरकारी ये पतालों की दसार इतनी कराब है क्यों है सरकार जिलास पतालों में डॉक्टरों वच्चिक सा करम अब यह महामारी का रोप ले चुकी है विधायक दी तीसरा विधायक क्या बोलता है मेरे निरवाचन छित तोल पट्टी में भी पानी की कमी की गंभीर समस्या है औरतों को पानी लाने के लिए तीन से चार किलो मीटर तक चलना पड़ता है मैं जानना चाहूंगा कि पानी सब्सक्राइब जाने के लिए कितने टैंकरों को काम में लाये गाया, कितने कुवे और तालाभों की सभाय करवा कर उने संक्रुमन मुक्त किया गया है फिर विधायक चाल, क्या होता है? मुझे लगता है कि मेरे साथी समस्य को बड़ा चड़ा कर बता रहे हैं सरकार ने स्थिति वो नेंतिर में लाने के लिए कदम उठाए पानी के टेकरों को काम में लगा दिया गया है वो आरेस की पैकेट बांटे जा रहे हैं सरकार लोगों की मदद के लिए भर सक प्रियास कर रहे हैं विधायक पांच, पांचबा विधायक क्या होता है? हमारे एस्पतालों में सो विधायों की हालत बहुत खसता है कई ऐसे एस्पताल हैं जिन में कोई डॉक्टर नहीं है हम यह कैसे सुनेशित करने वाले हैं कि प्रवाविच्षित के परिवारों तक वो आरेस के पैकेट पहुंच जाएं चटवा विधायक क्या होता है? बिरोधी पक्च की सदस्र बिना बज़य की सर्वार पर दो सार उपन कर रहे हैं पिछली सरकार ने सफाई पर कोई जहान नहीं दिया था अब हमने कई वरसों से चारों तरब से फैले कूड़े को साब कराने का अभियान शुरूप किया है उक्त भाग में आपने विधान सावा में चल रही बहस के बारे में पढ़ा है सदर सरकार द्वारा की गई या ना की गई कारवाही पर बहस कर रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि विधायक सामुविक रूप से सरकार के काम के लिए उत्तरदाई होते हैं सामान भासा में सरकार सब्द सियात तात्वल सासन की विविन विभागों और मंत्रियों से होता है जो उनके प्रभारी होते हैं इन सब को सामोहिक प्रमुख मंत्री होता है सही मायने में तो सरक तो यही सरकार का कारकारी हिस्सा यानि कारपाई का कहलाता है दूसरी तरफ सारे विधायक जो विधान सवा में कत्यत होते हैं विधायका कहलाती हैं क्या कहलाती है विधायका विधायका के रूम में बिसरकार के कारकारी हिस्से को काम करने के अधिकार देते हैं और फिर उसके काम की इंचांच भी करते हैं जैसा कि आपने पार्ट के पहरम में देखा था, कि इनी ही मैंसे कारिपालिका का पिर्मुख या मुखमंत्री बनाया जाता है, ठीक है? आप लोग को पता है हमारे देश में इतनी बत रिष्टिती है कि कई में अगर अभी बिहार में वो चमकी बुखारता कौन सा बुखारता उससे कई बच्ची मारे गए तो जो सत्ता पक्ष अभी वो क्या वो रही है कोंग्रेश पर दूसरे मदलब विरोधी दलों के बारे में कि उसके समय में जाना मारे जाते थे मेरे समय में कम अरे भाई कोई बुखाराया पूत है तो उसमें बहुत वच्चे मारे गए तो उसमें यही कहा गया कि 2017 से पहले दुबने वच्चे मारे जाते थे वो तो मैंने कम कर लिये वाई एफसान थोई कर दिया कि उनसे पूछो जिनके वच्चे मर रहे हैं उन्हें कैसा विद्धा हुआ किसी की कॉंपिटीशन मत करो नेता तो वही है कि जो अच्छा काम करें लेकिन अब तो नेता की परिभासा बदल की रख दी है इन नेतां में चलिए जो भी है अच्छा है भगवान भरोसी चल रहा ह सब चल दें दीजिए बात करते हैं सासन की कारपिणारी किवन बिधान सबा में सरकार के काम के बारे में टीर का टिपड़ी और सरकार से कारवाई करने की मांग नहीं की जाती है आप नेमेर रोप से अकवारों टीवी चैनलों और अन्न संगटनों को सरकार के बारे में बात देहों द्वारा लोग अपने विचार वेक्त करते हैं और कारवाई करते हैं इसी तरह का एक तरीका यहां देखी बिधान सावा में चर्चा होने के थोड़ी ही समय बाद स्वास्त मंत्री की प्रेश वर्ता किये हैं इसमें वेड़ ने समाचार पत्रों के पिति नी थी काफी संख्या में आए इसमें मंत्री और कुछ सास्की या अजिकारी भी उपरतित थे मंत्री ने सरकाल द्वारा उठाए के कदमों के बारे में बताए इस प्रेश वरता में अख़बारों के संबाद दाताओं ने अने एक पिसन पोचे इन चर्चाओंपूर की रिपोर्ट के दौरे पर वेरे उन्होंने उन परिवारों से बेंट की जिनकी रिस्तेदारों की मिध्य वो गई थी बे आस्तवस्त लोगों को देखने अस्पताल भी कई सरकार ने इन परिवारों के लिए मौपजा रासी की भी गोशना किये मुंक पंत्री ने काया कि उनके विचार से समस्या के वज सफाई की नहीं है, वरन पानी पीने में किस्वक्ष पानी की कमी भी है, उन्होंने कहा कि एक उचिस्ती याज, उचिस्तरी याज कठित की जाएगी, जो साब सफाई सुगधाओं के लिए जिले की जरूरतों के बारे में विचार करेंगी, लोगनिर्वार मंत् तिसा ने देगी, ताकि वे चित में पानी की उचित विवस्ता पर ध्यान देंगी, सरकार ने कच्रे की सुधली, मुझमंत्री ने किया धंडासी का बादा, इछली कुछ अपतार में राज जी की कुछ जिलों में अनेक लोग मौत के सिखार हो चुकी, इस बाग बात पर त तिक्रिया हुई सरकार ने इस्तिती को गंपीरता पूर्वक नहीं लिए, आज भी पेशवर्ता में स्वास्त मंत्री ने बताए कि उनकी सरकार ने सभी जलादेसों तथा मुख जिक्ष साधिकारियों को आवस्य कदम उठाने ही तू निर्देश दिये गए, सबसे मत्कून समस्या पीने के पानी की थी, मंत्री महबुदाय ने कहा कि उनकी मंसा पानी के टेंकरों द्वारा हर गाओं में पीने का पानी पहुंचाने किये, मुख मंत्री ने इस कारे के लिए धन उपलब्द कराने का बचन दिया, उनकी योजना एक जन अभियान चला कर लोगों को य जयान करी देने की थी, कि किन उपायों द्वारा हैजे से बच्चा जा सकता है, जब एक पत्तकार ने उनकी से पूछा कि महीनों से जमा कच्रे को जल्दी हटाने के लिए क्या किया जा रहा है, तो नोंने का कि इस बाहरे में देखेंगे, जैसा आपने उपर देखा है कि ब कि लोग जो सत्ता में हैं, जैसे मुख मंत्री हैं, स्वास्त मंत्री हैं, उन्हें समस्त्याओं पर कारवाई करनी होती है, भी एकार विविन विभागों द्वारा करवाते हैं, जैसे लोग निर्माण विवाग, किरसी विवाग, स्वास्त विवाग, सिक्छा विवाग, आ सब्सक्राइब नए कानून बनाने का भी नेडल ली सकती है, उधारण के लिए कानून बनाकर हर नगर निगम के लिए यह अनिबार कर सकती है, कि सहरी छेत्रों में परियाप्त सौचलायों की व्यवस्ता हो, यह भी सुनिश्चित किया जा सकता है कि हर गराम में एक स्वास्त कर्मी की निप्ति हो, किसी विताय पर कानून बनाने का यह कात, पितिक राज की विधान सबादवारा किया जाता है, इसके पश्चाद विविन सास की विभाग इन कानूनों का क्रियान बन करते हैं, पूरे देश के लिए कानून संसत में बनाए जाते हैं, संसत के बारे में आप अंगली वर्स पढ़ेंगे, कच्छा आठी में, लोकतंत में विधायखों, एमिले, किरूम में जनता पने, पिती निदी चुनती है, और सासन मुक्ता चंता का ही होता है, फिर भी पक्च के सरकार बनाते हैं, कुछ सरकार को मंत्री बनाए जाता है, ये मंत्री सरकार के विभागों के प्रभार ही होते हैं, जैसे उपर दिये के उधारन में स्वास्त विभाग, इन विभागों द्वारा जो भी कार किया जाता है, उन फिर्षे विधाय का द्वारा अनमुविदित या सुई के कराया जाते हैं। लोगतंत में लोग अपना मत बैक्ट करते हैं। और संकार का ब्रीवत करने के लिए सभायाय आयुजित करते हैं। बात करते हैं बॉल पेपर, वाल पेपर की परिविदिए। बॉल पेपर एक मज़ेदार करते हैं। जिसके मात्यम से रोची के किसी विषय पर सोद किया जा सकता है। यहां से जो तस्वीरें गई हैं। बेकप्छा में बॉल पेपर बनाने के विविदिन पहलों को पिस्तुत करते हैं। सिक्षकार चोने गए विषयों का पुड़ी कप्छा को पहिचे देती है। और संशेवत चर्चा करके कप्छा को समगू में बाढ़ देती है। समगू समुद्धी पर चर्चा करते हैं। और तय करता है कि बॉल पेपर में क्या-क्या रखना चार्थ आएगा। इसके बाद बच्चे अपने आप या दो या की जोड़ी में एक हट्टी की गई समगूरी को पढ़ते हैं। और अपने अनुभवों और विचारों को लिखते हैं। इसके लिए भी कविताय कहानियां साफचत का और विवरणों आधी की रिचना कर सकते हैं। जो भी साफग्री चुनी गई है बनाई गई या लिखी गई है। उससे समूग के लोग मिलकर देख लेते हैं। वे एक दूसरे के लिए लिखे हुए को पढ़ते हैं। अपने सुजाव देते हैं बेज मिलकर यह तेह करते हैं कि बॉल पेपर में क्या जाएगा और फिर उसका लेयाउट बनाता है। इसके बाद पर एक समूग अपना बॉल पेपर पूरी कप्छा के सामने पिस्तुत करता है। समूग के एक से अधिक सदस्त को पिस्तुत करने के कहा जाए। वो सभी समूग का अपना काम बताने के लिए बराबर कर समय मिले। जब सभी समूग अपना पिस्तुती करन करने तो समिच्छा के लिए ऐसे पिसंद पूछना चारे रहता है। अपने आप बे और क्या क्या कर सकते हैं, क्या करने से उनका काम और जान्दा विवस्तित हो जाता है, लेकिन ओग पिस्तुती करण में सुधार के लिए क्या किया जा सकता है, संद वजार 6 में, डेंगू की महामारी के विशह में, या बोलफुपैर का चटवी, कैंद्रिय वि द्यारतियों ने बनाया था, यह आपके कुश्चन है, इसी अध्याय से संबंदीत, जो आपको हो, देख लेना है, इसमें कुछ जो हम लोगों ने सब्द देखे हैं, उनी से संबंदीत आपके कुछ सब्द संकलन है, जिसे निर्वाचन छेत्र देखा है, इस चैप्टर मे निर्वाचन छेत्र का तात्पर होसता है, इसका तात्पर एक निश्चित छेत्र से है, जहां रहने वाले सभी सम्मात दाता अपना पिति निदित चुनते हैं, उधारन के लिए कोई पंचयात का वाड़ या उच्छेत हो सकता है, जो विधासवा सदस चुनता है, बहुमत पक्ष, इसका तात्पर उन चुनेवए पिति निदियों से होता है, जो सक्था पक्ष के सदस नहीं है, जिनकी वुमका सरकारी है, नेड़ेयों और कार्यों पर पितित उठाने है, विधासवा में विचार के लिए नई मुद्बित उठाने की होती है, फेस वारता के बारे इसके बारे में बड़े जन्समूव की को बताएं, तो यह आपका तीसरा चेप्टर था, क्या था, राज्यसासन कैसी काम करता है, आँगे हम लोग तीसरी रिकाई में चौतरा चेप्टर देखेंगे, लड़की और लड़कियों के रूम में बढ़ा होना, देखेंगे, ठी इस चेप्टर में, फूर्थ नम्मर के, हेलो दोस्तो, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT, कक्षा साथ भीगी, सामाजिक एवं राजनेतिक जीवन, भाग दो पिवारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग तीन चेप्टर खतम कर चुके हैं, तीसरा चेप्टर था आप का, राज्यसासन कैसे काम करता है, आज बात करेंगे हम लोग, फूर्थ नम्मर चेप्टर का, इसमें देखेंगे हम लोग, लड़के और लड़कियों के रूम में बड़ा होना, इसका टाइटल है, चेप्टर का, ठीक है, याद रखिए, फिर मैं वही सलाया दूँगा, कि इसे एक कहानी की तरह सुनिए, क्योंकि इसमें ऐसा मुझे आज तक कोई अभी तक सब्द नहीं दिखा, मुझे लगा हो कि आप लोगों को इसकी परिभास साथ, या इसे समझाने लाइक हो, क्योंकि बहुत ही सिंपल सब्दों में लिखें है, सरल सब्दों में, ठीक है, त आप से जो आपको कॉंसेप्ट किलियर करना है, एक दो वार देखेंगे, आप आराम से हो जाएगा, बस निकल जाना है, लड़का या लड़की होना किसी भी, किसी की भी एक मत्वून पहचाने, उसकी आज मत्ता, जिस समाज के बीच हम बड़े होते हैं, वह हमें सिखाता ह एक लड़के और लड़कियां का कैसा वेवार सुईकार करने यूप है, उन्हें क्या करना चाहिए और क्या नहीं, हम प्रया ही सोचते हुए बड़े होते हैं कि ए बाते सब जगे बिलुकुल एक सी हैं, परन्तु कि आ सभी समाजों में लड़के और लड़कियों के पिती एक जैसा ही नजरिया है, इस पार्ट में हम इस पिसंद का उत्तर जानने की कौसिस करेंगे, हम यह भी देखेंगे कि लड़के और लड़कियों कूती जाने वाली अलग-अलग भूमिका, उन्हें भविस में इस्त्री और पुरुस की भूमिका के लिए कैसे तियार करता है इस पार्ट में हम देखेंगे कि अधिकान समाज पुरुस इस्त्रीयों को अलग-अलग पिड़का से माद्द देती हैं, इस्त्रीयां जिन भूमिकाओं का निर्वाह करती हैं, उन्हें पुरुसंदवारा निर्वाह की जाने वाली भूमिका और कार से कम हत्त दिया जाता ह इस पार्ट में हम यह भी सीखेंगे कि इस्त्रीय और पुरुस के वीच काम के छित में आसमानता हैं कैसे हो अलती हैं, चलिए दो सुरूं करते हैं, 1920 के दसक में समुवा दुईप में बच्चों का बढ़ा होना, समुवा दुईप पर बच्चों का बढ़ा होना देता हैं, समुवा दुईप आपका पिसांत महासागर की दच्चन में इसते छोटे छोटे दुईपों के समुवा का एक बढ़ा भाग, समुवा न समाज पर किये गए अनुसंधान की रिपोर्ट के अनुसार, 1920 के दसक में बच्चे स्कूल नहीं जाते थे, न बड़े बच्चों और ओएसकों से बहुत सी बात हैं सीखते थे, जैसे छोटे बच्चों की देखवाल या घर का काम कैसी करना चाहिए, आदी, दुईपों पर मचली पकड़ना पड़ा महत्पूनकार था, इसलिए किस और बच्चे मचली पकड़ने के लिए सुदूर यात्रा, यात्राओं पर जाना सीखते थे, लेकिन ये बात हैं भी अपने बच्चपन के अलग अलग समय पर सीखते थे, छोटे बच्चे जैसे ही चलना शुरू कर देते थे, उनकी माताएं, बड़े लोगों लोग उनकी देखवाल करना बंद कर देते, या जिम्मेदारी बड़े बच्चों पर आ लेकिन जब कोई लड़का लगवग 9 बर्श का हो जाता था, वह बड़े लड़कों के सम्मू में समलित हो जाता था, और बाहर के काम सीखता था, जैसे मचली पपड़ना, नारियल के पेड़ लगाना, लड़किया जब तक 13-14 साल की नहीं हो जाती थी, उनकी चोटे बच् साथिक सुतंत होती थी, लगवग 14 बर्श की उम्मे के बाद बेवी मचली पकड़ने जाती थी, बागानों में काम करती थी, डलिया बुनने, बुनना सीखती थी, खाना पकाने का काम अलब से बनाएगे जरसोई घर में ही होता था, जहां लड़कों को ही अधिकांस काम करन होता था, लड़कियां उनकी मदद करती थी, 1960 के दसक में मद्द पिदेश में पूरसों के रूम में बड़ा होना, अब देखते हैं, निपलिके तालेक 1960 की मद्द पिदेश के छोटे से सहर में रहने और स्कूल जाने का वैडन से लिया गया, कच्छा चटवी में आने के ब लड़के और लड़कियां अलग लग स्कूल में जाते थी, लड़कियों के स्कूल, लड़कों के स्कूल से बिलकुल अलग धंग से बनाये जाते थी, उनके स्कूल के बीच में एक आगन होता था, जहांपे बाहरी दुनिया से बिलकुल अलग रहकर स्कूल की सुरक्चा मे खेलती थे, लड़कों के स्कूल में ऐसा कोई आगन नहीं होता थे, बलकि उनके खेलने का मैलान बस एक बड़ा सा खुला इस्थान था, जो इसकूल से लगा हुआ था, हर साम स्कूल के बात लड़के सैप्रों लड़कियों की भीड को सकरी गलियों से जाती हुए देखती थ यह बात लड़कों से अलग थी, जो सड़कों को अनेक कामों के लिए उपयोग करते थे, जैसे यूँ ही खड़े-खड़े, खाली समय बिताने के लिए, दोड़ने और खेलने के लिए, साइकल चलाने के करतबों को अजमाने के लिए, लड़कियों के लिए गली सीधे घर पहुचने का एक मात्रम थी लड़किया हमेशा समगू में जाती थी साइद उनके मन में यह डर रहता था कि कोई उन्हें छेड़ ना दे या उन पर हामदा नकद उपर दे दिये गए दो उधारनों को पढ़ने के बाद हमें लगता है कि बड़े होने के भी कई तरीके हैं हम सोचते हैं कि बच्चे एक ही तरीके से बड़े होते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि हम अपने अनवहों से यह सबसे जान्दा परिशित होते हैं कि यदि हम अपने परिवार के बुजरुबों से बात करें तो पाएंगी कि उनका बच्पन सायद हमारी बच्पन से बहुत बिनने था हम यह भी अनवा करते हैं कि समाज लड़के लड़कियों में इस पष्ट अंतर करता है यह बहुत कम आयू से ही सुनूब जाता है उधारन के लिए उन्हें खेलने के लिए बिबेन ने खेलोंने दिये जाते हैं लड़कों को प्रयार खेलने के लिए कारें दी जाती है और लड़कियों को गुड़ियां और लड़कों को कारें ही क्यों दी जाती है खिलोंने बच्चों को यह बताने का माध्यम बन जाते हैं कि जब बड़ी होकर इस्तरी और पुरुष बनेगी तो उनका विविस अलग-अलग हुगा अगर हम विचार कहें तो अंतर प्रया पिती बन चाहिए लड़के पार्क में कौन से खिल खिले लड़कियों को धीमी आवाज में बात करनी चाहिए लड़कों को रौप से यह सब बच्चों को यह बताने की तरीके हैं कि जब बड़े होकर इस्तरी और पुरुष बनेगी तो उनकी विशेष्ट भूमिकाय होंगी बा हो पड़ता है तो आप पुरता है शार मैं आज असमानधा है देती है इसकी नियू बच्च्पन से ही डाल दी जाती है जब बच्चान चाहिए इस तरह है नियू पड़ जाती है आसमान तक अखाहीं पर जानदा जाती है मेरी मां काम नहीं करती है मां हम सबी बच्चे स्कूल से विमर्ण पर जा रहे हैं रोजी मैडम के साथ चलने के लिए किसी बड़े की जरूरत है क्या आप अपने ओफिस से एक दिन की छुट्टी को लेकर साथ चल सकती हूं वैसे हरमीत की मां हमेसा ऐसे समय पसाथ हमारे साथ जाती है क्योंकि वे कोई काम नहीं करती है सौनाली तुम ऐसे तुम ऐसा कैसे कह सकती है तुम जानती हो जस्मीत अंटी रोज सुबज पांच बजे उठ जाती है और घर भर के सारे काम करती है हाँ पर भी कोई काम तो नहीं है यह तो बस घर के काम है क्या तुम बाकई ऐसी ही सुचती हो चलो ऐसा करते हैं कि जब स्पीत के गहस चलते हैं उसे पूछते हैं कि भी खुद क्या सोचती है स्त्री सींग के घर पर हर संद सोनाली सोचती है कि आपकी पत्नी कोई काम का जी महला नहीं है हाँ पर अंटी क्या पाकई में ये ठीक नहीं है मेरी मा तो घरेलू महला के कोई काम कहां करती तो जस्वीत यदि ऐसा है तो तुम कुछ आराम क्यों नहीं करती और एक बार जरा सोचो इन्हें ही सब कुछ खुद करने दो क्या बात है ठीक मैं कल हरताल पर चली जाती हूं वह है कितना मज़ा आएगा कल हम अंगली सुबर साथ तीस बज़े ये भगवान समय तो देखो मेरा नास्ता कहा है बच्चे अभी तक तेयार क्यों नहीं हुए मैं क्या जानी याद है ना ये इनकी मम्मी गोल नहीं है इनकी पत्नी और जश्मीत की मा ओर ओर ये तो स्कूल बस थी अब तो मुझे बच्चों को खार से ही छोड़ इस्कूल छोड़ना हूँ जल्दी करो लेकिन बच्चों के लच्च लच्च बॉक्स का क्या होगा और ये भी उसके बारे में भूल जाओ मैं तुम्हें कुछ पैसे दे दूँगा तुम कैंटीन से कुछ खरीद लेना माने इसके लिए पहली ही पैसे दे दी है इनका बच्चा बोल रहा है अब इनके पत्ती बोल रहे हैं क्या मैं तो बिल्कूल ठक चुका हूँ कुछ चायवाय हो यह आहां मैं तो भूली ही गया था कि तुम हड़ताल पर मैं खुद ही कुछ बनाता हूँ यह पूरी एक परिवार की कहानी है पूरा घर तो देखो जैसे कि यहां कितना तूपान मचा है तुम क्या सोचते हो कि सुवए तुमने घर को जैसी हालत में छोड़ा था हूए वैसे ही हालत में दिर्वर रहेगा अरवीत कमबक, चाय की पत्तियां कहां रखी भी हैं? जी जी किया अभी भी वे सौचते हैं कि एक काम नहीं करती है और कभी तो उन्हें और याद दिलाए हैं कि चाचा और चाची दाट के खाने पर आने वाले है पता है आपको इसमें कहानी में आपको यह बताया गया पूरी कहानी में, निसकर से है कि बोल देते हैं लोग कि तुम क्या काम करती हो, यह कोई महला घर में रहती है, घर का काम करती है, उसका अस्वेंड या पती बाहर का काम करता है, कोई जॉब फॉब, कोई भी काम, तो वो आके यही बोल होता है महला के लिए घर में ठीक आंगे बात करते हैं अधिकान समाज में जिन में हमारा समाज भी समले थे पुरुस और इस्तिरियों की भूमिका भूमिका उनके काम के महत्त को समान नहीं समझा जाता है पुरुसों और इस्तिरियों की हस्तियत एक जैसी नहीं होती है आओ द परिवार को नहीं ही लगता कि जसमीत घर का जो काम करती थी, वैंब आस्तों में काम था। उनके परिवार में ऐसे भावना का होना कोई निराली बात नहीं थी। सारी दुनिया बार में घर के काम की मुख जिल्मेदारी इस तरीयों की होती है। जैसे देखवाल समंदी, कार परिवार का ध्यान रखना, बेसे इसकर वच्चों, पुजरुगों और बीमारों का, फिर भी जैसा हमने देखा है कि घर के अंदर किये जाने वाली कारियों को महत तुपूर नहीं समझा जाता है, माल लिया जाता है कि वे तो इस्तरियों की कोई जरूरत नहीं है, समाज इन कारियों को अधिक महत तुप नहीं देता है, घर पर कारने बाता बालों का जीवन, देखे, उपयोकत कहानी में केबल हर मीद की मा ही घर के काम नहीं करती, कापी सारा काम मंगला करती थी, जो उनके घरेलू काम में मदद के लिए लगाई ग जाता है, वे बहुत काम करते हैं, जाड़ों लगाना, सफाई करना, कपड़े और बरतन दोना, खाना पकाना, छोटे बच्चों और वजर्बों को की देखवाल करना आदी, घर का काम करने वाली अधिकांश हित्रिया होती है, कभी-कभी इन कारियों को करने के लिए छोटे लड़की या लड़कियों को काम पर रख लिया जाता है, घरेलु काम का अधिक महत्त नहीं है, इसलिए इन्हें मजदुरी भी कम दी जाती है, घरेलु काम करने वालों का एक तिन सुबह पाँच बज़े से सुरू होकर, देर रात बारे बज़े तक भी चलता है, जी तोड महनत करने की बापचू, फुरेया उन्हें नौकरी पर रखने वाले, उनसे सम्मान जनक ब्योभार नहीं करते हैं, दिल्ली में घरेलु काम करने वाली एक इस तरही मेलानी ने अपने अनुबह के बारे में इस तरह बताया, पहली नौकरी एक अमीर परिवार में लगी थी जो तीन मंजने भवन में रहता था, इसमें मैम साहब अजीब महला थी, जो हर काम करवाने के लिए चिलाती रहती थी, इनका काम रसोई का था, दूसरी दो लड़कियां सफाई का काम करती थी, इनका दिन सुबह पांच पज़े शरू होता था, नास्ते में इन्हें एक प् खाना पकाती थी, तो दोनों लड़कियां इनसे एक और रोटी की मांगती रहती थी, ये चुक्के से उन्हें एक रोटी दे देती थी और खुद भी एक रोटी ले लेती थी, ये दिन भर काम करने के बाद भी बड़ी भूव लगती थी, ये घर में चपल नहीं पहन सकते थे, ठंड के मोसम में, इनके पैर सूट जाते थी, ये मेम साफ से डड़ती थी, परंतु इन्हें गुस्सा भी आता और अफ़वानित भी महसूस करती थी, क्या ये दिन भर काम नहीं करते थी, क्या इन्हें खोच समाजनक वेभार की योग नहीं थी, बास्तों में जिसे हम गरेलू काम कहते हैं, उसमें अनेक कार समलेत रहते हैं, इनमें से कुछ कामों में बहुत सारे रिक्स्तरम लगता है, ग्रामीर और चहरी चेत्रों में और तें, और तों और लड़कियों को दूर दूर से पानी लाना पड़ता है, ग्रामीर चेत्रों में इस्तरियों और ल सामान लेकर चलने की जरूरत होती है बहुत से काम जैसे खाना बनाने आदी में लंबे समय तक गरम चूले के सामने खड़ा रहना पड़ता है इस तरह जो काम करती है वह भारी और ठकाने वाला सारे काम होता है जबकि हम आप तोर पर सोचते हैं कि पूरोसी ऐसा काम कर सकते हैं घरेलू और देखवाल के कामों का एक अन्ड पहलू जिसे हम महत नहीं देते हैं वह है इन कामों में लगने वाला लंबा समय बास्तों में यदि हम इस्तरियों द्वारा की जाने बाले घर के और बाहर के कामों को जोड़ें तो हमें पता चल जाएगा कि कुल मिलाकर इस्तरियां परुसों से अधिक काम करती है निम्न तालिका में भारत के केंद्रिये सांकी की संकटन द्वारा दिये गए विसी सद्ध्यान की कुछ आंकड़े राच्च ये राच्च इस्तरियों के वेतन काम के घंटे परुसों के वेतन साहित कार के घंटे पिती सब्ता है परुसों के आब यतने घरेलू काम के घंटे पिती सब्ता है परुसों के कुल काम के घंटे तो इसमें हर्याडा में तेईस घंटे इस्तरियों के वेतन साहित कार करने के घंटे इस तरियों के आब इतने घरेलू काम के गंटे 30 अपता है 30 इस तरियों के कुल काम करने के गंटे पूरसों के बेतन साहत काम करने के गंटे 38 और पूरसों के आब इतने घरेलू काम के गंटे 2 तो इनके 40 हो गए और इनके 23 हो गए अब समझ में आये कितना डिफ्रेंस है तमिल लाडू की बात करें तो 19 और 35 40 और 4 इनके 44 और इनके भी इनके 45 sorry 55 sorry कितना 55 कितना अब दरह दिख्राव है कि एक सब्ता आएगा कि महिलाओं को इतना काम करना पड़ता है और पुरसों को कितना डिफ्रेंस है लेकिन बेतन किसका जाना है पुरसों का देखोगा इस बहुत बड़ी आसमानता है महिलाओं का काम और समानता जैसे हमने देखा है कि महिलाओं महलाओं के घरेलू और देखवाल के काम को कम मत देना एक प्यक्ति या परिवार का मामला नहीं है या इस तरीयों पुरुसों के बीच आसमानता की एक बड़ी सामाजिक विवस्था काई भागे इसलिए इसके समाधान है तो जो कारे जो कार किये जाने बेकिबल बेक्तिकत या परिवारे इस तर पर नहीं अम जानते हैं कि समानता अमारे समिधान का मत्वर्ण सिद्धान्थ समिधान कहता है कि इस तरीया पुरुस होने के गाधार पर वेह दबाव नहीं किया जा सकता है परन्तु बास्त्विक्ता मेंलिंग भी किया जाता है सरकार इसके कारड़ों को समझने के लिए और इस्तित्ती का सकारात्मक निदान ढूनने के लिए बच्चन बद्धे वधार्ण के लिए सरकार जानती है कि बच्चों की देखवाल और घर के काम का बोज महिलाओं और लड़कियों पर पढ़ता है सवबाविक रूप से इसका असर लड़कियों के स्कूल जाने पर भी पढ़ता है इससे ही निश्य होता है कि क्या महिलाओं महिलाएं घर के बाहर काम कर सकेंगे यदि करेंगी तो इस पेकार का काम या कारचित चुनेगी पूरे देश के कई गाओं में सासन ने आंगन वाडियां और बाल वाडियां खोली है सासन ने एक कानून बनाया जिसके तरह यदि किसी संस्ता में महला कर अंचारी की संख्या तीस से अदेख तो उसे बैदानिक रूप से बाल वाडि की सुद्धा देनी होगी वाल वाडि की विवस्ता होने से बहुत सी महलाओं को घर से बाहर जाकर काम करने में सुद्धा होगी इससे बहुत सी लड़कियों का स्कूल जाना भी संभाव हो सकेगा इसी चेक्टर से संबन दिता प्याप्यास के लिए कुश्चन्स दिये गए वैसे भी टेली गजान पर डाल दी गई पीडियाप्टी देख लेना उसे इस सद्ध्याय में जो आपके सब्द कुछ मत्मून सब्द देखें हमने उनकी परिवासा दीती आस्मिस्तिता आ इस्मिता पहचान यान की यह एक पकार से स्वयम के होने यानि अपने अस्तित्य के पिती जागरूपता का भाव है एक वैक्टी की कई आप इसमिता हो सकती है वधारने के लिए एक वैक्टी को एक लड़की बहें संगीत कार की तरह आप इसमिता जा सकता है पहचाना जा सकता है दोहरा पोच सामदेक रूप मैं इस का अधियते तो गुना बजान सामनता इस सब्कां महीलाओं के काम की स्थित्यों को समझाने के लिए प्रयोग किया गया है यह इसत्त्य को स्वीकर करता है कि महिलाएं आम तोर पर घर के भीतर और घर के बाहर दोरा का भार समालती है देखवाल के अंतर अनेक काम आते हैं जैसे समालना ख्यान लगना पोसर्ण करना आदी सारी रिक कारियों के अत्रिक्त इसमें गहन भावनात्मक पहलू भी समलित होता है आउमुले जब कोई अपने के लिए देखें अगर कोई लड़का अपने मित के लिए घंटों सोच विचार कर बहुत खोज कर एक उभार बनाता है और उसका में तो से देखकर ही कुछ भी ना कहें तो ऐसे में पहला लड़का आउमुलीत महसूस करता है तो यह पापका फूर्ट नमबर का चक्टर उड़को और वारतों ने बदली दुनिया क्या होका हमारा चक्टर और वोरतों ने बदली दुनिया नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NTI कप्छा सात्वी की सामाजिक एवं राजनितिक जीवन दो के बारे में सामाजिक एवं राजनितिक जीवन सेकेंड जो आपकी बुक्स है उसके अभी तक हम लोग चार चेक्टर कतम कर चुके हैं यह पांचवा चेक्टर होगा आपका और तो ने बदली दुनिया याद रखिए मैं बार बार यह यह योँगा किसे एक बार आप कहानी की तरह सुनिए और बाद में जो भी इसका निस्कैस होता है अध्याय का बता दिया जाता है लाष्ट में एक दो बार आप सुनेंगे आपका जो भी कॉंसेप्ट के लिए नहीं होते हैं वो आराम से हो जाना है और हमें बेस बनाना है इसमें थोड़ी कुछ समझना है बस रटना थोड़ी ह कुछ है एक में जो सब्दें नॉर्मल परिवासा दी गई है जनी कि कानी के रूम में उन्स सब्दों को जानना है और बस निकल जाना है तो आराम से सुनिए बीच में आप हरवड़ा ही मत लाष्ट में इसका निसकर्ष बता दिया जाता है तब समझ में आ जाए लो पिछल करना पूरे समय का काम है और इस कार रोख इकी प्यारम और समाप्त करने का कोई निश्श्ष समय नहीं बी नहीं है इस अध्या में हमें घर के बाहर की कामों को देखेंगे और समझेंगे कैसे कुछ प्राप्त करने के लिए इस तरीयों ने कैसे संगर्ज किये पहले भी और आज भी सिक्षा प्राप्त करना एक ऐसा तरीका है जिसे महलाओं के लिए नए अवसाद निर्मित किये जा सकते हैं साथ ही सद्याय में हर हमहाल कि बसों में महला आंदोलनों द्वारां बेदभाव को चुनोती देने के लिए किये जाने वाले बिभिन पिकार के फ्रियतनों के बारे में भी संकर संचिप में जानेंगे भारत में तेरासी देसंबल और छे बिदी सब महलाएं खेतों में काम करती हैं उनके काम में पौधे रोकना खरपतबार निकालना हसल काटना कुटाई करना फिर भी जब किसान के बारे में सुचते हैं तो हम एक पूरुस के बारे में ही सुचते हैं समझ मैं है कम और और कट्ठोर अपेक चाहें तो रोजी मेडम की पक्चा इदिकास बच्चों ने नर्स के लिए महलाओं के और पाइलेट के रूम में पौरुसों के चित बनाए ऐसा हो उन्होंने इस कारण किया कि उन्हें लगता ही घर के बाहर भी महलाएं कुछ खास तर कर सकती हैं उधारण के लिए बहुत सो लोग मानते हैं कि महलाएं अच्छी नरस हो सकती हैं क्योंकि वे अधिक सहनसील और बिनम होती हैं इसे परिवार में इस्तरियों की भूंका के साथ मिलाकर देखा जाता है इसी फिकार से माना जाता है कि विग्यार के लिए तक्नीकी दिवाग की जरुएत होती है लड़कियां और मैलाएं तक्नीकी कार करने में सक्षम नहीं होती हैं अनेक लोग इस फिकार की रूड़िवादी धारणाओं में विश्वास करते हैं इसलिए बहुत सी लड़कियों को डॉक्टर बाइंजिनियर बनने के लिए अध्यन करने पिसीक्षन लेने के लिए वैसा जो नहीं मिल पाता जो लड़कों को मिलता है अधिकांस परिवारों में स्कूली सिच्छा पूरी हो जाने के बाद लड़कियों को इस बात के लिए फेरिक किया जाता है कि विसादी को अपने जीवन का मुख लच्च मालने यह समझना आव होता है तो कभी यह हमारे अपने ही मित्रों के गलत तरीके से चड़ाने के कारण पैदा हो जाता है लड़कों पर ऐसे नौक्री प्राक्ट करने के लिए दबाव होता है जिसमें उन्हें अधिक बेतन मिड़ी यदि वे दूसरे लड़कों की तरह वियोभान नहीं करते हैं तो उन्हें चड़ाया जाता है वो दौस दी जाती है आपको याद हुआ कि कप्चा चप्पी की पुस्तक में आपने पढ़ा था कि लड़कों को बच्पन सही दूसरे क सामने रोने पर चड़ाया जाता है रोडिया रोडियों को तोड़ा है रेल इंजिन आदमी चलाते है पर जार्थन के गरीब आधिवासी परिवार की 27 बरसी महला लच्मी लाक लाकरा ने इस धारा का रूप बदल दिया उत्री रेल भी की वे पहली महला इंजिन चालक है ल उन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए बहुत संगर्श किया लच्मी की सिक्षा एक सरकारी स्कूल में हुई इसकूल में पढ़ने के साथ साथ लच्मी घर के कामों वा अन्य जिम्मेदाईयों में हाथ भी बटाती रही है उसने मन लगा कर और महने से पसंद है जैसी कोई यह कहता है कि फालों काम लड़कियों के लिए नहीं है तो उसे करके रहती है लच्मी की जीवन में ऐसा करने के यह आउसर लाए जब वह एलेक्टोनिक्स करना चाहती थी जब उनसे पॉलिटेखनिक में मोटर साइगी चलाना है और अब उसने तय किया प्रिवतन के लिए इसको जाना है कि वह एंजिन डराइव बनेगी उसका द्रेश्टी कोट सीधा साधा है जब तर वसे मजा आ रहा है और उसे किसी को नपसान नहीं पहुंचा रही है और वो अच्छे से रह पा रही है और अपने माता-पिता की मदद कर पा रही है तो उस से अपने तरीके से क्या ना क्यों ना जिये हैं इनकी कहानिया ड्राइव है अब बात करते हैं परिवतन के लिए सीखना इसकूल जाना आपके जीवन का बहुत मत्मूर रिसा है जैसे जैसे स्कूल में हर साल अधिकान संख्या में बच्ची प्रवेश ले रहे हैं हम सोचने लगी कि जब सब बच्चों के लिए स्कूल जाना ये साधानन बात है आज हमारे लिए यह कलबना करना भी कठन है कि कुछ बच्चों के लिए इसकूल जाना और पढ़ना पहुँचके बाहर है की बात यह अन्चित बात भी मानी जा सकती है परंतु अतीत में लिखना पढ़ना कुछ लोग ही जानते थे अधिकास बच्चे वही काम सीखते थे जो उनके परिवार में होता था या उनके बुज़र्ग कते थे लड़कियों की स्दी और भी खराब थी उन समाजों में जहां लड़कों को पढ़ना लिखना सिखाया जाता थी लड़कियों को अक्छर तक सीखने की अन्वती jahak की उनन परिवारों में भी जहां कुमारी बुन करी और हस्तकला सिखाय जाती थी यह साधा धारना थी कि ल भी चार नहीं चलाती इसलिए उन्हें कुमार नहीं माना जाता था लेकिन अपने पसंदीदा भी सहे इतिहास और भासाओं में उसने अच्छा किया जब उसकी माता पिता ने पईडाम देखी तो भी खुश नहीं हुए ये भगवान जेबियर गड़ित में कुछ तुम सरिफ पैसक पिते सक लाएँ पिती सक लाएँ बहुत तीक सास्त में तुमारे एंक बहुत कम है मुझे पता है हाँ मा कोई बात नहीं क्योंकि मैं गड़े तो विज्ञान में पढ़ना भी नहीं चाहता हूं मैं इंतिहास पढ़ना चाहता हूं तुम इंतिहास क्यों पढ़ना चाहेते हो, अपने भविस के बारे में सोचो, तुम एक अच्छी नौकरी प्राप्त करनी है, इंतिहास में क्या मदद मिलेगी, इसमें कोई भविस नहीं है, पर मुझे गड़े तो विज्ञान अच्छा नहीं लगता है, समझदारी से काम लो दिया करते हैं, बच्चे को क्या पसंद है, क्या नहीं है पसंद, क्या आंगे लेना है, उसका फैसला उनकी मावाब करते हैं, रामा भाई, 1889-1920, अपनी बेटी के साथ, महला सिक्छा की ये इवदा, स्वयन कभी स्कूल नहीं गई, पर अपने माता-पिता से उन्होंने पढ़ना-लिखना सीखा लिया, उन्हें पढ़निता की उपादी दी गए, क्योंकि मैं संस्कित पढ़ना-लिखना जानती थी, ज वरतों को तब यह ग्यान अर्जित करने की अन्मती नहीं थी, उन्होंने 1889-1990, पूरे के पास खेड़ गाउं में एक मिसन इस्थावित किया, जहां बिदभास्तरी हैं और गरीब गरीब वरतों को पढ़ने लिखने, तथा सोतंत होने की सिक्छा दी जाती थी, उन्हें ल चपी तश्वीर में उनका कारखाना देख रहा है, रामाबाई का मिसन आज भी सब्क्रिय है, आगे बात करते हैं, 1927 में लगभग 200 बर्स पूर, सिक्छा के बारे में कई नए बिचारों ने जनम लिया, बिद्धियाले अधिक पिचलन में आगे, और बेसमाज जिनों ने स बच्चों के स्कूल बेजने लगे, तब भी लड़कियों की सिक्छा को लेकर बहुत बिरूद हुआ, इसके बाद चूद बहुत सी स्कूल खोलने के लिए प्रतन किये, इस्कूल खोलने के लिए प्रतन किये, इस्कूल ने पढ़ना लिखना सेखने के लिए संगर किया, आ उनकी पुस्तक आमार जीवॉन किसी बाती है महला द्वारा लिखी पहली आखम करता है। राज सुंद्री देवी एक धनवान जमीदार परिवार की गेहनी थी। उस हमाई लोगों का विस्वास था कि यदि लड़की लिखती पड़ती है तो वह पती के लिए दुर्भा गिल कि उधर आधिराप हो जाने के बाद भी काम में लगी देती थी। बीच-बीच में विस्तराम नहीं होता था। उस समय एक केबल 14 वर्स की थी। इनके मन में एक अभिलासा पनफने लगी। ये पढ़ना सीखूंगी। और एक धार्मिक पांडूली भी पढ़ूंगी। ये पढ़ती नहीं है। फिर भी एक कैसे पढ़ूंगी। इनके मन में विचार चले। फिर भी एक सुपन आया। ये चेतन भागवत एक संथ का जीवन पढ़ रही थी। Jak dois Hm mari sikha प्रापत करंने की कुछ महिलाए उनी समाज में इस्टरीयों की स्तिरी के बारे में प्रिसेन उठायunivers समाज में इस तरी के बारे में परिसेन उठाय है। बाद में दिन के समय में जब रसोई में बैठी हुई भूजन पर बना रही थी तो इनके अपने पती को सबसे बड़े बेटे से कहते हुए सुना विपिन मैंने अपनी चितन्य भागवत यहां छोड़ी थी जब मैं इसे मंगाऊं तुम इसे अंदर ले आना विपुस्ता को ह चोड़ कर चले गए जब उस तक अंदर रख दी गई तो इन्होंने चुपके से उसका एक पना निकाल दिया और सावधानी से उसे चुपा दिया उसे चुपाना भी यह बड़ा काम था क्योंकि किसी को भी वह मेरे इनके हाथ में नहीं देखना चाहिए था इनका सबसे पंदी के अक्षणों का मिलान अपने याद किये अक्षणों से कलती है यह उन सब्दों का भी मिलान करने की कोशिस की जो यह दिन भर में सुनती थी अप्तिविक जतन ओड़कोशिकों कोशिसों से एक लंबी समय के बाद यह पढ़ना सीख सकी है रास सुंद्री देवी की उन्हें चेतन भावगर पढ़ने का आउसर दिया स्वयम अपने लेखन मत्षे उन्होंने संसर को उस समय के स्थ्रियों के जीवन के बारे में जानने का एक ओसर दिया रासुंद्री देवी ने अपने देन, थेन दिन, जीवन के अनवरों को दिस्तार से लिखां ऐसे भी द संद्री देभी वो रुकेया हुसान गर्ष का दांग कॡ़न की परीवार थर्भ है परक्रिया सखावत हुसेन एक धनी परिवार में पैद आविल जिसके पास बहुत जमीन थी याप्टी उर्दू यक्पी उन्हें उर्दु वो पढ़ना और लिखना आता था परंदु उटने बंगला और अंग्रेजी सीखने से रोका वया उसमें अंग्रेजी को एसी भासा के रूम में देखा जाता था जो लड़कियों के सामने नए विचार रखती थी जैने लोग लड़कियों के लिए खेक नहीं मानते थे इसलिए अंग्रेजी अधिकतर लड़कों कोई पढ़ाई जाती थे प्रोकेया ने अपने बड़े भाई और भहें कि सहयोग से बंगला और अंग्रेजी पढ़ना और लिखना चीखा आंजे आंगे जाकर एक लिएक शिका बनी 1905 में जब केवल 25 अपना के लिए जो लेडी लेंड नाम से नाम की एक जगए पहुंच थी लेडी लेंड एक ऐसा अस्तान था जा इस्त्रियों को पढ़ने काम करने और अविस्कार करने की सुदंता थी इस कहानी में महलाएं बादनों से होने वाली बर्सा को रोपने की उपाय कुछ थी और रहवाई कारेंद चलाती हिं लेडी में पुर्सों की आक्रमक बंदु है और योद्यके अन्म अस्त सस्तिस्त्रियों की बहुत दिबसक्ती से हरा दिये जाती है और पूरुस , पुरुस एक अलग दलग इसतान लेडी लेंड में अपनी बहन सार debates तक यात्रा पर जाती है त जैसा कि आपने देखा रुकेया सखावतुसेन, उस समय इस्तरियों के हवाई, जहाज और कारे चलाने का स्वपन देख रही थी, जब लड़कियों को स्कूल तक जाने की अन्मती नहीं थी, इस तरह से सिक्षा ने रुकेया का जीवन बदल दिया, रुकेया के बल स्वयम सिक सिक्षेत को कर संतुष्टी नहीं हुई, उनकी सिक्षा ने उन्हें स्वपन देखने और लिखने की ही सक्ती नहीं दी, वर उन्हों इसे भी अधिक करने की सक्ती दी, 1910 में उन्होंने कोलकाता में लड़कियों के लिए एक स्कूल खुला जो आज भी कारिक कर लगा है, राजसुन्दरी देवी और रुकेयस हैं हुसेन, जिन्हें पढ़ने लिखने की अन्मती नहीं मिली, कि स्तिती के विप्रीद बरत्मान समय में भात में बड़ी संख्या में लड़कियां इस्कूल जाने, एक से उतके बाप जुद, बहुत सी लड़कियां गरीबी, सिक्ष प्रिषण की समाल सुगतायय के दाना, विशेस के लड़कियों को आज भी भारत में एक चुन होती है, फिर बात करते हैं वर्तमान समय में सिक्षा और बिद्यार है, आज की युग में लड़के और लड़कियां विसाल संख्या में बिद्यार जारे हैं, इस्में बहुत से देखते हैं कि लड़कों लड़कियों की सिक्षा में अंतर हैं। भारत में हर दस बर्स में जनगरना होती है। जिसमें पूरे देश की जन संख्या की करना की जाती है। इसमें भारत में रढ़ने वाले बालों की जीवन के बारे में भी बिस्तत जानकारी एकत्यत की जाती है जिससे उनकी आयू पढ़ाई उनके द्वारा किये जाने वारे काम आदी इस जानकारी का इस्तिमाल हम अनेग बातों के आंकलन के लिए करते हैं जैसे सिक्षित लोगों की संख्या इस्तरी और पुर्सों का अनपार जैसे सब लड़कों और पुर्सों साथ वर्स या उससे अधिक वायू के चालीज पिती सथ सिक्षित था अर्था भी कम से कम अपना नाम लिख सकते थे इसकी तुल्ला में लड़कियां लड़कियों तथा इस्तरीयों की वाल 15 पुर्सों में साथ चलता थी मैलाव में 15 के वल्ड़कों बाप पुर्सों की यह संख्या बढ़कर ब्यासी पिती सथ हो गई है और शिक्षित लड़कियों तथा इस्तरीयों की संख्या 65-30 हो गई है इसका असा है हुगा कि पुर्सों और इस्तरीयों दोनों की बीच ऐसे लोगों का रपात बढ़ गया है जो पढ़ लेख सकते हैं जिने कुछ हद तक सिक्षा मिल चुगी है लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब इस्तरीयों की तुल्ला में पुर्स अधिक पिती सथ ह इनके बीच का अंतर अभी समाप नहीं हुगा नीचे दीगे इस तारीका में विवेन बरवों में कि उन लड़की विवा लड़कियों का पिती सथ दरसाय गया है जो बीच में ही बिद्याला चोड़ देते हैं अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती कि लड़के लड़कियां इनमें सामेल है तो रात में कप्छा एक से पास तक इसमें लड़के चार पिती सथ चार दसम लोठा से खुल है चार सबमें ठील यह अनसूच्त जन जाती का है और यह अनसूच्त जन जाती है उच प्राठमें चछा में 6 से 8 तक इसमें लड़के तीन दसम लगदी चालगनों- entirety और शारग़ध बुठीमें 4060 ये關係 सब बाता शारगनों-entsब 4 दसम लग इनका, 0-3 पिती सा, लड़के बीच में इसको छोड़ देते हैं, अनुसुचित जाती में 5 पिती सा, 6.03 लड़कियां, तो 5.59 इसमें पोरुस को लेव छोड़ते हैं, ठीक है, 6 से 8 बीच तक है, और अनुसुचित जाती में लड़के 8.48 पिती से, लड़कियां 8.30 वे यह गुए है अनुसुचित जाती की बात करें, तो 9.30 बीच तक है, फिज rhard देते हैं, अनुसुचित जाती की बात करें, momencie 1994 पिती सा, चौर देते हैं, लड़के 19.05, कुलेव 19.36, कर्षा 9.10 वी में इसकूल छोड़ देते हैं, अनुसुची जंजाती की बाद करने तो 24.94, 24.40 लड़कियां, और 24.60 लाने की कुल, सिक्षा छोड़ देते हैं, कर्षा 9.10 वी में, संभावता आपने उपर दी गई तालिका में, इस बात पर ध्यान दिया हुआ, कि सब लड़कियों की सैनी की तुलना में अनुसुची जंजाती की लड़कियों, लड़कियों की स्कूल छोड़ने की अथिक है, इसका अरत है हुआ, कि दलित वा आदिवासी पिश्टभूमी क लड़कियों के स्कूल में रहने की संभावना कम रहती है, वर्ष 2011 की जंगना से यह पता दिता है, कि अनुसुची जंजाती और अनुसुची जंजाती, लड़कियों की अपिक्चा मुसलिम लड़कियों की प्रात्मिक स्क्चा पूरी करने की संभावना और भी कम है, मुस निक कारण है दिसके निक भावों में बिसेस कर गिरामिर और गरीव छित्रों में नेमित रूप से पढ़ाने के लिए ना उचित स्कूल हैं ना ही सिक्चा के यदि विद्याले गर के पास ना हो और लाने ले जाने के लिए किसी साधन जैसे बस या बैन आदी की विवस्ता न नहीं बेजना चाहते हैं कुछ परिवार अध्यंत निर्दन होते हैं और अपने सब बच्चों को पढ़ाने का खर्चा नहीं उठा पाते हैं ऐसी इस्तिती में लड़कों को प्रात्मिक का मिल सकती है बहुत से बच्चे इस पूल भी छोड़ देते हैं क्योंकि उनके साथ उनके सिक्चक और साहपाटी बेरभाव करते हैं जैसा कि ओंट प्रात वालमी के साथ हुए देते हैं महला अंदोलन अब महलाओं लड़कियों को पढ़ने का और इस्कूल जाने का अधिकार है अन्यचित भी है जैसे कामनी सुधार इंसाथ और स्वास्त जहां लड़कियों और महलाओं को इस्तिक दिश्तर हैं यह परिवर्फन अपने आप नहीं आए ऑड़तों ने व॥की तिक दिश्तर वण और आपस में मिलकर इस परिवर्तों के यह संग्रस किया है इन संग्रसों को महला अंदोलन कहा जाता है देश के बिविर्बाव इसे कई औरतें, कई महला हैं, संगठन इस आंदूलन के हिस्से हैं, कई पुरस भी महला आंदूलन का समर्थन करते हैं, इस आंदूलन मेजूटे लोगों की महनत निष्ठा उनकी विशिष्टाएं, इससे एक बहुत ही जीवन आंदूलन बनाती है, इसमें छेतना जगत आप यहां देख सकते हैं, अभियान, क्या है अभियान, बेदभाव और इन्सा के विरूद में, अभियान चलाना महला आंदूलन का एक मत्वून हिर्षा है, अभियानों के पदस्वरूप नए कानून भी बने, सं 2006 में एक कानून बना, जिस्म से घर के अंदर सारे रिक औ मासिक इन्सा को भोग रही औरतों को कानूनी सुरक्षा दिए, इसी तरह एक महला अंदूलन के अभियानों के कारण 1997 में, सरवोच नेवला इने कारे के स्थान पर सेक्षिक संस्थानों में महलाओं के साथ होने वाले योन उत्थ पिदाणना से उन्हें सुरक्षा पिदान आवाल इठाई थी, नव विवाहत यूपतियों को उनके पती और सस्वराल के लोगों द्वारा दहित के लालच में मौत के घार उतार दिया जाता था, महला संगटनों ने इस बात कड़ी आलोचना के लिए कि कानून अपरादी, कानून अपरादियों का कुछ नहीं कर पा किया, अंतता यह समाज एक बड़ा सारवजिनिक मुद्दा बन गया और अकवारों में छानने लगा, दहिज से समदित कानूनों को बदला गया, ताकि दहिज मांगने वाले परिवारों को दंडिक किया जा सकने, सत्तरानी महला अंदूरन की एक सक्रिय सदस्ति, दहिज के कि यह मार दी गई, अपनी बेटी के मामले में नियाय मागने के लिए लड़े गई लंबे मुकदमे की कानूनी फायल से घिरी हुई सरवुच नियाले की सीडियों को बड़ानी, सत्तरानी, जागरूपता बढ़ाना, औरतों के अधिकारों को समद्ध में, समाज में जागर कारे, गीतों, नकड़ों, नाटों माजन, सभाओं के माद्यम से, कोई अपने संदेश लोगों के बीच महुचाता हूँ, याद रखे, कोई भी, मैं यह नहीं बोलता हूँ, महलाओ कोई छुड़ी, कोई भी काम हूँ, फिर चाहे वो आपका सफाई अभियान का हो, या किस की भी बीतरय का गाम होु, अगर लोगों में जाघरूपता नहीं होगी, तो आप कितने भी कानून ले आखो, कितना भी कुछ कर लो, कोई भी सरकार आजाए, कुछ भी बदलने माला हूँ, ठीमा, जब तक हम लोग जाघरूप नहीं होंगे, जंता, अमें संमजमें नहीं कोई काम निपोगा थिक सबसे बड़ा काम है जागरूपता का अगर जागरूप हो जाए तो सब काम हो सकते हैं विरोद करना जब महलाओं के हित्तों का उल्लगन होता है जैसे कि किसी कानून या नीती द्वारा तो महला अंदुलन ऐसे वो लोगों के खिलाप आवाल उठाता है लोगों का ध्यान कीचने के लिए रेलियां पे दर्सना आधी बहुत असर कारेक्ट तरीक है बंदुत ब्यक्त करना नयागे अनमद्धों बा ओर्तों के साथ बंदुत ब्यक्त करना भी महला अंदुलन का यह हिस्सा है आठ मार्च अंतरफ्टिये महला दिवस्त को दुनिया बरकी ओर्तें अपने संगर्सों को ताजा करने जसन मनाने के लिए एकटी होती है हर साल 14 अगस्त को वागा में भारत पाकिस्तान की सीमा पर हजारां लोग एकटा होते हैं और एक सांस के देख कारकरम आयुच करते हैं उपर की तस्कीर में भारत और पाकिस्तान की लोगों के वीच बंदुत प्रिदर्शन करते हुए और उड़तें जादी में मौबतिया उठा रहे हैं यह आपके अध्या होगा है इससे समंदित यह आपके कुछ है अभयास के लिए कुश्चन दिये टेली गराम पर पीडियाप डली हुए वहां से डाउनलोड कर लें इस सब्संकलर है रोडी वादी धाड़ा हैं जब हम विश्वास करने लगते हैं कि कि किसी यह भी केवल खास्पगार का कारी कर सकते हैं तब रोडी वादी धाड़ाओं का जन्म होता है जैसे इस पार्ट में हमने देखा है कि लड़कों और लड़कियों को अलग लग बिसार लेने के लिए कहा गयर हैं कारण उनकी रुची ना होकर उनका लड़का लड़की होना रोडी वादी धाड़ाएं हमें लोगों को उनकी व्यकति विशिश्च्णाओं के साथ देखने को से रोखती है बेदवाव, बेदवाव तब होता है जब हम लोगों के साथ समानता बादर का विवाद नहीं करते हैं, यह तब होता है जब बैक्ति या संस्ताइं पूर्वाग्रहों सिगेसित होती है, बेदवाव तब होता है जब हम किसी के साथ अलग विवाद करते हैं या बेद करते हैं उल्लगन जब कोई जबजिश्ती कानूं तोड़ता है या खुले रूप से किसी का अफमान करता है तब हम कह सकते हैं कि उसने उल्लगन किया है योन पिती पितार्णु इसका आरत आसे औरत की इच्छा किवरूत उसके साथ योन से जोड़ी सारेरिक बगमौकिक हरकतें करने स तो इससर द्याय में लोगने देखा है कि महलाओं पुरूसा की बीच किस तरह की आख समानता है फैली हुए वह समय देखा है कि ऐसा कोई काम नहीं जो महलाएं ना कर सकतें पर चाहिए आपने कोई भी कहानी पढ़ने की देखो बिना सुब्धा मिलते हुए भी पुरूसों से आगे निकल रही है मैला है तो इस आपके मैलाओं और पुरूसों के बीच आसमानता से संभण दी जो भी आपके तत्थ हैं वो सभी हम लोगों ने देखे है तो यह थी आपकी तीसरी काई आगे हम बात करेंगी छटवे द्याय के बाएं संचार माध्यमों को समझना छट दोस्तों तुछली हम लोग बात कर रहे थे NCRT कक्षासादवी की सामाजिक एवं राजनेतिक जीवन जीवन सेटेंड के बारे में जो आपकी सामाजिक एवं राजनेतिक जीवन भाग दो बुक है ना उसी के हम लोग अभी तक पांच चेप्टर खतम कर चुके थे छटवा चैप्टर में देखना है क्या देखना है छटवा जप्टर देखना इसमें सजार मातधेमों को समय तो याद रखिए कछा छटवी की आपकी NTEIT की जो भी कितार मात्वुन ती हमलोग उप कर चुके हैं कछा साथ ही की यह मैं जो देखनी है मात्वुन हमारे लिए उनमें प दो दिया, तो याद रखना है आपको, इसे एक कहानी की तरह सुनते जाईए, और लाठ्ट में इसका जोगी ने इसकर सुता है, वो समझ में आ जाता है, वो बता दी दिया जाता है, ठीक, और मुझे नहीं लगता है कि आपको जान्दर समझाने की इसमें जरूरत है, बस एक दुबार आप सुनेंगे, आराम से क्लियर हो जाएंगे आपकों से, ठीक, टेली विजन पर आपका पसंदीदा प्रोग्राम कौन सा है, रेडियो पर आपको क्या सुनना अच्छा लगता है, फ्रेया आप कौन से अकबार या पत्तिकाहें बढ़ते हैं, क्या आप इंटरने और संचार के अनसादनों के लिए प्रेयोग में लाया जाता है, यह सब्द है आपका मीडिया, इस पार्ट में आप मीडिया यानि संचार मात्यमों के बारे में विश्तार से पढ़ेंगे, आप जानेंगे कि यह काम कैसे करता है, और कैसे हमारे पितिदिन के जीवन को तिर कि दुखान से लेकर टीवी के कारकरम तक जो आप देखते हैं, इन सब को संचार मात्यम यानि मेडिया कहा जा सकता है, मेडिया अंग्रेजी के मीडियम सब्द का बहु बचन है, और इसका तात पर उन विविन्न तरीकों से जिनके द्वारा समाज में वीचारों का आधान करते हैं, मीडियम का थूता है मात्यम, क्योंकि मीडिया का संदर्प संचार मात्यमों से है, इसलिए हर चीज जैसे फॉन पर बात करने से लेकर टीवी पर साम के समाचार सुनने तक को मीडिया कहा जा सकता है, टीवी रेडियो और आख़वार संचार मात्यमों के ऐसे रोप बात करते हैं संचार माध्यम और तक्निकी आपके लिए संभा होता संचार माध्यमों के बिना अपने जीवन की कलपना करना भी कठीन होगा लेकर केबल टीवी और इंटरनेट की विश्तित उप्यों हाली में शुरूं हुए इन्हें पिचलन में आये अभी 20 पर्ष भी नहीं जन संचार माध्यमों के लिए विरयोग में आने वाली पुरुद्धोगी की नियंतर नियंतर बदलती रहती है अकवार टेलीवीजन और रेडियो लाखों लोगों तक पहुंच सकते हैं क्योंकि इसमें एक बिश्रिष्ट विकार की तक्निकी तक्डिक का उप्योग किया अध्यम के रूम में और टीवी तता रेडियो की इलेक्ट्रोनिक माध्यम के रूम में भी चयरकते हैं। माद्यम के इस्तीमाल में लाई या रही तकनीक किस प्राइब बदलने चीह और आज भी बदलती जा रही है तकनीक की तकनीक तथह मसीन को मसीनों को बदलकर आध्धूनिक अत्याधूनिक बनाने से संचार माद्यमों को अधिक लोगों तक पहुँचने में मदद बिलती है इससे दोनी और चित्रों की गुर्वत्ता में सुधार आता है लेकिन कखनीक इससे भी अधिक कुछ करती है यह हमारे जीवन के बारे में सोचने के ढंग में परियोरतन लाती है उधारन के लिए आज हमारे लिए टेलीवीजन बिना जीवन की कलतना करना कठे है टेलीवीजन के कारण हम अपने आपको विस्व समाज का युक सदस समय लगे है टेलीवीजन में पिदर से सेटिलाइट और केबल के विस्तत जाल के माद्यम से अत्यंत्य सुदूर छेत्रों तक पहुंचाये जाते हैं इसके कारण हम संसार के अन्दभागों के समाचार और मनुरण्यक कारकरम देख पाते हैं आप टीवी पर जो कार्टूल देखते हैं वे अधिकान दित्ता जापान रेसा युक्तराच अमेरिका के होते हैं अब हम चैन्य या जम्मू में बैठकर अमेरिका में फ्लोरीडा आपी समुद्री तूपान की छबियों को देख सकते हैं टेली वीजन ने दुनिया को बहुत पास ला दिया है 1940 के दसक में एलेक्ट्रोनिक टाइप राइटर के आजाने से पत्तिकारता की दुनिया में बड़ा बलगा हुआ है संचार माध्यम और धन जन संचार द्वारां उपयोग में लाई जाने वाली विभिन तकनी की अतिन्द खर्ची लिए जरत टीवी स्टीडियो के बारे में सोचिए जहां पर समाचार वाचक बैठता है इसमें लाइटें, केमरे, धोनी रिकॉर्डर करने की यंद संपेशन के लिए सैटिलाइट आ दिये इन सभी का मूल बहुत अधिक होता है समाचार के स्टीडियो में केवल समाचार वाचक कोई बेतन नहीं दिया जाता है बलकि और बहुत सारे लोग जो पिसारन में सहायक होते हैं इसमें भी लोग समलेते हैं जो केमरे वक्विकास की विवस्था करते हैं जैसा कि आपने अभी पढ़ाया है कि जद सच्यार माध्यम नियंतर बदलती रहते हैं इसलिए नवीनतम तक दी जुटाने पर भी बहुत धन बैह होता है इन खचों के कारण जन सच्यार माध्यम को अपना काम करने के लिए बहुत एधिक धनकी आवसकता होती है फईडामता अधिकांश टीवी चैनलों और समाचार पत्तों किसी बड़ी व्यवपा ब्याफारिक पितिष्ठान का भाग होती है यह यह एंद आपको दिखरा है यह टेली वाइजर है टेली वीजन का प्यारमबे ग्रूप था है अपने इस अविसकार के सामने बेटे हैं जॉन एल बेट इस एंद के दौरा उन्होंने रोयल इंस्टिटीट के समख्च अपने अविसकार का किदर्शन किया था जन्संचार माध्यम लगाता धन कमाने कि विभिन तरीकों के माध्यम से मैं सोचते रहते हैं एक तरीका जिसके द्वारा जन्संचार माध्यम धन अल्जित करते हैं विभिन बस्तुओं के विग्यापन का है जैसे कारें, चौकले, कपड़े, मुबाईल फोन आती आपने द्यान दिया होगा कि अपने फ्री ए टेली कारक्रम को देखते हुए आपको ऐसे एनेख विग्यापन देखने पड़ते हैं टेली वीजन पर किरकिट का में देखते हुए भी हर ओबर के बाद के बार-बार वही विग्यापन देखायाए इस तरह प्रया बार-बार आप उन्हीं छबियों को देखते हैं जैसा आप आंगे देख रहेंगे इस तरह कि अध्याय में पढ़ेंगे विग्यापन के कि बार-बार इस आसार से की जाती है कि आप बाहर जाकर विग्यापित वस्तुएं थरी लें जैसे एक टीवी चैनल में दस सेकेंड के लिए विग्यापन देने का मूल उसकी लोगपेता और समय की आधार पर एक हजार रुपे से एक लाग रुपेत के बीच पड़ता है आगे बात करते हैं संचार माध्यम और लोकतंत लोकतंत में देश और संचार के बारे में समाचार देने और उनमें होने वाली मत घठनाओं पर चर्जा करने में संचार माध्यमों की फूं क्या अत्यमिद्ध मत खूँए असब्धित मंतरी को पत लिख कर सार्द्विनिक विरोध आयो जित करके हरस्ताक्ष्रअभियान आधिचल कर सरकार से पुनाह उसके कारकरम पर्विचार करने का आगरे कर सकते हैं जानकारी देने के सम्मन्द में संचार माद्यम की महत्पून भूमिका को देखते हुए यह अवर्षक है कि जानकारी संतुलित होनी चाहिए आईये अंगले पेश्ट पर दिये गए एक समाचार के दो भिन रूपों को पढ़कर समझने की संतुलित संचार माद्यम का जाता नीूज आफ इं旧्या की रिपोर्ट इंडिया डेली की रिपोर्ट चलिए नीुज आफ इंडिया की रिपोर्ट देखते हैं पहले फ oyster फैला ने वाले कारिकाने पर व wrap विरोधियों द्वारा चक्का जां व याद्द्र रुखा कारखानों की मालकों और मजदूरों के हिंसात्मक बिरोद में आज सहर की गतिविदियों को रोप कर दिया सड़कों पर भाहनों की विसार जाम लगने के कारण लोग समय से अपने घर पर नहीं पहुंच सके कारखाना मालिक और मजदूर सरकार के पिदूसन फैलाने वाली एकारियों को बंद करने के लिए नेड़े का बिरोध कर दें यह पी सरकार ने यह नेड़े कुछ जल्दवाजी में लिया है परन्तु बिरोधीयों काफी समय से यह पता था कि उनकी एकाईयां गेर कानुमी है इन एकाईयों के बंद होने से सहर में पिदूसन का इस्तर काफी कम हो जाएगा सहर की गड़मा नागरिक स्री जैन ने कहा है कि हमारा सहर भारत की नई बेवसाइक केंद की रूम में इस्थापित होता जा रहा है इसके साथ साथ यह भी आवज सक्थ है कि सहर साफ और हरावराव रहे पिदूसन पहलाने वाले कारखानों पहटाया जाना चाहिए विरोध करने के स्थान पर कारखानों के मालकों बहकामगारों को उना है इस्थापना का फिस्ताव सुईकार कर दे लेना चाहिए कारखानों के बंद होने सिगोर असांती सहर के आवासी एच्छित में एक लाग कारखानों का बंद होना एक गंबीर समस्या की रूम में ले सकता है सौंबार कुँ हजारों कारखाना मालिक वक्कामगार कारखाना बंदी पर अपना कड़ा विरूद जताने के लिए सडकों पर उतराए है उन्होंने काए कि इससे उनकी रोज़ो रोटी छिंजाएगी उनका कहिना है कि गलती नगर नेगम की है क्योंकि वह आवासी है चेत्रों में लगातर नए कारखाने लगाने की लैसेंस देता रहा है उन्होंने यह भी खाये कि उनके पुनर इस्थापन के लिए परियप्त पेतन नहीं किये गए कारखाने की मालक को मजदूरों ने कहा कारखाना बंद करवाने की विरूद में सहर में एक दिन का बंद इस्तावित किया है एक कारखाने के मालक स्री सर्माने कहा है कि सरकार कहती है कि उसने हमारे पुनर इस्थापन के लिए बहुत कार किये लिकिन जिस पिकार के विचित वह हमें दे रही है वहां किसी पिकार की सुद्दा नहीं है फिसले पाँच बरसों में वाश्टिविक्ता तो यह है, यदि आपने इन में से किबल एक समाचार पत पढ़ेंगे, तो विसह का एक ही पक्ष जान पाएंगे आप, आप इन में से अगर एक कोई भी न्यूज पेपर पढ़ते हैं, जो न्यूज पेपर का एटिकल है, तो इसमें आप एक ही पक्ष को ज उत्पात लगती। उनका याता है विवस्था में बादा उत्पन करना और अपने कारखानों से सहर में पिदूशन फैलाती रहना आपकी मन में उनकी बुरी छभी अंकित कलता। दूसरी ओर यदि आपने इंडिया डेली पढ़ा होता तो आप जानती की कारखाने बंद होने पर बहुत सी लोग अपनी रोजी रोटी खोदेंगे क्योंकि पुनारिस्थाफन के प्रियास आपरयाब थे। एंड़नों में से एक भी बिवरंट संतुलित नहीं है। संतुलित रिपोर्ट वय होती है जिसमें किसी भी विसाइपत हथ द्रिश्टी कौट से चैचा की जा ढरतना नहीं है कुछ, आपको बैलेन्स बनाके दोनों पॉच्छों में लिखना है। सही भी लिखना है, अगर किसी के बारे में लिखने के लिए आ रहा है, तो आपको इसके आ imported रीकि detrum बने वहा है, और रीकिいます flowers look the evaluation बनाते हूद किसी के बारे में लिखना है। और अपनी जाए कि उसके बारे में गलत ही गलत लिखते जा रहे हैं या फिर उसके बारे में सही सही लिखते जा रहे हैं उसकी बुराईयों पूरी तरह से भूल तो आपको बैलेंस बना के लिखना है सही भी देखना है और गलत भी देखना है कोई भी काम हो उसके दो भी परडाम होते ह नकारात्मिक भी उते हैं और सकारात्मिक भी तो आपको दोनों में बैलेंस बनाना है संतुलित रिपोर्ट लिख पाना संचार माद्यमों की सुतंत होने पर निर्भर करता है सुदंत संचार माद्यमों सितात पर रहा है कि उनके द्वारा दिये जाने वाले समाचारों को कोई भी नियंतित्याद प्रभावित ना करे समाचार का विवरन देने में कोई भी उन्हें नियंतित्याद ना करे उसमें क्या समलित किया जाना चाहिए और क्या नहीं लोक्त्वन्त में सुदंत संचार माध्यमों का होना अतिन्त मात्वून है जैसा आपने उपर पड़ा है कि संचार माध्यम द्वारा पिदान की गई जानकारी के आधार पर कि हम नागरेकों के रूम में कारवाई करते हैं इसलिए आवस्तक है कि यह जानकारी विश्वस नहीं है और तकष्ट तर्थ तो यह कि संचार मात्यम सुदंत नहीं है इसके मुक्खता दो कारण है पहला कारण सरकार का उंपरन्येंद्ण जब सरकार समाचार के किसी अंद्स, फिल्म के किसी द्रस या गीत की किसी अभिव्यक्ति की जर्म समदाय तक पहुचाने से पिती बंदित करती है तो इसे सेंसर से कहा जाता है क्या कहा जाता है, sensor proximity कहा जाता है, भारत की दियास में इससे समय भी आई है, जब सरकार ने संचार्ब्री मों के उपर sensor लगा यह, इसमें सबसे बुरा आपका 1975 से 1978 का आपादकल्ड जो इंद्रा गंदी की समय लगाए गया तह। इसे काला दिन भी काला समय भी कहते हैं सरकार यह भी फिल्मों का तुनिय इंतर सेंसर रखती है लेकिन वह संचार माध्यमों से दिखाए गए समाचारों में पूरी तरह ऐसा नहीं करती है सरकार द्वारां सेंसर से ना होने पर भी आजकल अधिकांस समाचार पत संतुलित विवर्ण देने में आसफल रहते हैं इसके कारण बहुत जटे हैं, संचार माद्यमों की विशे में सूद करने वाले लोगों का कहना है, ऐसा इसलिए है कि संचार माद्यमों पर व्यापारी पितिष्ठानों का नियंतर है, कई बार किसी विवरण के एक पक्षपरी ध्यान के अंदित कराना इनकी हित्मे होता है, स से गहन जुडाओं होने के गारण अब संचार माद्यमों कुछ सुतनत नहीं समझा जाता है, इस कहानी को देख लेते हैं, संचार माद्यमों को सब्सक्राइबू- किसा क्या करता है, और हम टीवी के साथ क्या करते हैं, देख लेता हैं, हमारे चारों ओर की दुनिया के बारे में हमारे बहुत से बिचार जो कुछ हम टीवी पर देखते हैं, उसी से बनते हैं यह दुनिया को देखने वाली एक खिड़की की तरह अपकी बिचार में यह हमें कैसे प्रवावीत कता है टीवी में अनिक विगारगे कारक्रम सास भी कभी बहु थी जैसे परिवारिक धारावाई, खेल समकारक्रम जैसे कौन बनेगा करोड़ पती, वस्तविक जीवन को दर्शाने वाले कारक्रम जैसे बिग बॉस, समाचार, खेल और कार्टून आती है। हर कारक्रम के पहले बीच में और अन्त में बिग्यापन होते हैं, क्योंकि टीवी का समय बहुत महेंगा होता है, इसलिए केवल बेही कारक्रम दिखाये जाते हैं, जो अधिक्तम दर्शाकों को आकासित कर सकते हैं। आपके विचार में ऐसे कौन से कारक्रम हो सकते हैं, उन चीजों के बारे में सोचिए, जो टीवी में दिखाये जाती है, या नहीं दिखाये जाती है। टीवी हमें अमीरों के जीवन के बारे में अधिक दिखाता है, या गरीरों के। हमें यह समझने की जरूरत है कि टीवी का हम पर क्या प्रभाव पड़ता है यह दुनिया की बारे में हमारे दिर्ष्टी कोंट, हमारे विश्वास, हमारे रूख और मूलों को कैसे बनाता है हमें यह समझने की जरूरत है कि हम कि हमें संसार का दूरा द्रस सी दिखाता है अपनी पसंद के काईकरम का आनन लेते हुए भी हम यह नहीं बुलना चाहिए कि टीवी के परते से हट कर भी यह उत्सुपता बड़ा संसार है दुनिया में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जिसकी और टीवी द्यान नहीं देती है फिलेम इस्टारों सोपेसे द्व्यक्तियों और धनन जीवन सेरियों से भी परेवी ऐसा संसार जहां हमको सबको पहुंचना चाहिए विविन पिकाल से अपनी पिती के रिया अभ्यक्त करनी चाहिए हमें ऐसा सज्यक्त दर्सक बनना चाहिए जो कार्यक्रों का आनंद भी ले और देखकर उस सुने गई पिसंगों पर पिसंग भी उठाए आपको बता है कि आप लोगों ने गरामीट चित्र से उत्वातने देखा हुआ कि आज से 10-15 साल पहली बस पहली गाउं में अगर किसी के यहां टीवी होती थी तो वहां भीड लग जाती थी पूरा गाउं एकटा होकर देखता था देखा होगा आपने तो इतना महत्त था समय टीवी का और हकीगत समझते थे जो भी अगर आपकी कोई मूवी या मूवी आ रही है तो उसे हकीगत समझते थे लोग कि यह हकीगत है बिल्कुल रियल्टी गटना है मैंने एक बार अभी नियूचुपर पढ़ा था च्यार पांश वर्स पहले मुरेना तरफ का था एंपी मुरेना मत्पेदेश में वहां किसी लड़के ने 25 साल का था चौवीच पच्चीश साल का था तो उसने मतलब वो एक गंगिश्टा टाइप का हो गया था मतलब कि कि किसी को चेताव नहीं दे दी कि तुमसे इतना पैसा चाहिए और वो नहीं द लिए पेसा मांगता था तो उसका मड़त गरती ता तो फ्क्रत आघा तो बाद में वो पकडरा गया तो उसने बोला कि वो मैं पूलन देवी की राएफर चला पर यसे अने दो-चार मूवियों के नाम बताया कि मैं वह वह रणना चाहता था कि मेरा राज रही इस पूरे च सच्पान लेती थे इसे की रियाल्टी घटना है वह उसी कदम रहा पर चलने लगते हैं अरे कुछ समय आपने देखा हो कि तेरे नाम भी आही होई थी सल्मान खान की उसके बाद लोगों ने उस तरह के बाल ही तेरे नाम वह कौन सी कटिंग थी वही ना कटवाना सुरूं कर दिये जहां देखो तेरे नाम तेरे हां तो मुझे लगता है कि समाज हमारा समाज चलता नहीं है अपने आप मुझे लगता है कि लोग वहां मार्केटिंग कर रहे हैं वो चला रहे हैं अब उन्हें कैसे पता है कि हमें कपड़े कैसे पसंद है क्योंकि उनकी दमाग में पह बहुत एंटेलिजेंट हुता है कि वो समाज को पढ़ता रहता है समाज की दिमाग को कि किस दिशा में जा रहा है अब उन्हें कैसे पता है, मुझे तो यही समझ में नहीं आता है, कि उन्हें कैसे पता है, कि लोगों को कटे कपड़े पहें, पहनना पसंदे, आशकल जो जीन्स हा रहे हैं, फटे फटे, यह पहनना कैसे पसंदे, उन्हें पहले सोचा तो होगा, तभी तो मार्केट में उता या नहीं है, हकीकत यही है, चलिए छोड़िए, आंगी बात करते हैं, इसके अतरिक संचार माद्यम, किसी मुद्दे के खास पक्षपर इसलिए भी ध्यान केंदित करते हैं, क्योंकि उसे विश्वास है, किस से विवरंक रूची कर हो जाएगा, इसी तरह यदिवे, किसी वि अचीपर थे ध्यान केंदित करते हैं, बात करते हैं, मसोधात थैक किया जाए, किन घटनाओ पर ध्यान केंदित किया जाए, इससे भी समाचार, संचार माद्यमों की मत्कून भूमिका रखती है इसे के आतार पर वह तैकल देते हैं कि क्या समाचार में दिये जाने योग है उधारण के लिए आपके विध्याला के वार्शिक कुर्सव की खबर साहिद समाचार में दिये जाने योग नहीं होगी लेकिन यदे कोई पिसे दभी नहीं था उसमें मुख अथिती की रूम में आमन्तित हुँ तो संचार माद्यमों की रूची पिसे समाचारों में समलित करने हैं में हो सकती कुछ खात विश्यों पर ध्यान के इंदित करके संचार माद्यम हमारी विचारों भावनाओं और कारियों को प्रिभावित करता है हमारे ध्यान हमारा ध्यान उन मुद्रों की उन आकरसित करते है हमारी जीबन पर महत्मूर प्रिभाव डालने और हमारे बिचार को निर्मित करने में मुक्राव को होने के कारण इफ रहा यह कहा जाता है कि संचार मात्य में हमारा मसहोधा deemed Haa कर तहे करते हैं समझ में है इ 그래도 अपनों कि कि हमारे जो भी मसुदा या एजंडा में हमारे कार होते हैं हते करना ह्ठी वो से भी संचार मात्यां भी करता है हमें नियंतित कर लिया है उसने समाचार मात्य में अभी कुछ दिन पहले आपने कई जगे देखा होगा कि लोग भूकों से माल रहे हैं कि एलाज नहीं है गरीवी से घटबट कर मर रहे हैं कुछ लोग उन्हें नहीं दिखाये गया है और अभी कुछ ही दिनों पहले की नहीं हो जाए कि बताया जा रहा है कि फ्रेंका फ्रेंका कौन सी फ्रेंका थी फ्रेंका चौप्रा अंटी बनने वाली है अरे भाई यह नीव दिखाओ कि गरीवी क्या है कोई कहां मर रहा है मूख से कैसे बनना है उससे दिखाने के लिए क्योंकि टी आर्पी नहीं मिलेगी न इन्हें तो उस पर कोई चर्चा नहीं करेगा कि जहने टी आर्पी मिलती है वहीं यह दिखाते हैं हकीकत ही है अभी हालही में संचार माध्यमों से ने कोफला प्यों में कीट नासों का इस्तर खत्रे के स्तफ़क पड़े हुए होने की वो हमारा ध्याना करशित किया था उन्होंने कीठ नासकों के अत्यद्य मात्रा में होने की रिपोर्ट पे कासित की थी और इस तरह हमें कोला, पेव, प्रेव, अंतराष्टी गुडवत्ता वा सुरक्षा मापदनों के इंसा निमित रूप से नियंतित करने की आवसकता महसूस कराई है उन्होंने सरकार के दबाव के बाप्चुद निर्डरता पूर्वा घोषना की कोला पीना सुरक्षित नहीं है इस बितांत को पेश करके समाचार माध्याओं ने निश्चित रूप से हमारा द्यान ऐसे भी समपर किंदित करने की कोशिश किया जिन पर यदि की रिपोर्ट ना आती तो हमारा द्यान भी ना होता है वो पता नहीं मुझे समाज कोई बड़ा समझ में नहीं आता है किसी जनता है किसी समाज ने कि इन्हें वेवों को बनाना बहुत सहल काम है क्योंकि बहुत भूली भाली होती है कुछ भी इनसे बोलो वो तुरंद भरोसा कर लेते हैं चले भगवान करेगा निप्टारा क्या कर सकते हैं कोई नीचे करने वाला तो है नहीं है उपर ही वाला करेगा जिसके साथ जो करना है कई बार ऐसी गटनाएं हो जाती है जब संचार मात्यम उन वेसेओं पर हमारे दिहान के इंदित कराने में आज सफल रहती है जो हमारे जीवन के लिए महत्पून है वो धारन के लिए पीने का पानी हमारे देश की बड़ी समस्या है पिती बस हजारों लोग कर्ष्ट सहते ह मर जाते हैं क्योंकि उन्हें पीने के लिए सुरक्ष्ट पानी नहीं मिलता फिर भी संचार मात्यम हमें इस विसेओं पर बहुत कम ही चल्चा करते हुए दिखते हैं इस एक सुख विख्याद भारती पतकार ने लिखाया है कि कैसे बस्तों को नया रूपा कर देने वाले ड दोप्रियों को ग्राकर दिया गया और किसी ने इस पन जरासा भी ध्यान नहीं दिया समझ में यही समाज की अकीगत हैं इस्थानिय संचार माद्यम यह जानकर कि उन छोटे मुद्दों में दूर्षी नहीं लेंगे जिनका संबंध साधाने लोगों उनके जीवन से हैं इसलिये कई इस्थानिय संबगू स्ववैं मेपना संचार माद्य प्यारम करने के लिए आंगे आई कि कई लोग सामवी प्रेडियो द्वारा किसानों को विविन फसलों के मूल के बारे में बताते हैं उनने बीज तथा उर्बरकों के प्रेयोग के मावे बारे में परावर्श देते हैं कुछ अनलोग कापी सच्ते और आसानी स से मिल जाने वाले वीडियो केमरे इस्तिमाल करके विविन नेरतन समाजों के बास्तविक चीवन किस्तितियों पर डोकुमेंटी फिल्म बनाते हैं कभी-कभी तो इन गरीब लोगों को भी फिल्म बनाने के लिए केमरे और तकनीकी ग्यान का पिसीक्षण भीत देते हैं इस थानिय बुंदेली भासा में लेकित इस पेश्ट आठ पेश्ट के समाचारपत में दलितों से संबंदित विश्ए हैं इस्तरियों के पिती हिंसा और राजनिती विश्टाचार से संबंदित रेपोर्ट होती हैं इस समाचारपत्त के पाटक, किसान, दुकांदार, यहाँ, वोतमत, पुम्भूमिका निवाती हैं क्योंकि संचारमाध्यमों के द्वारा हूं के समंदित वैय्षित के बारे हुए थे और इस तरह इजन्डा के देजने कर देती हैं, यदी कभी समाचार चाहे तो यह समाचार पूर्टत्यात्म जनकारी भी फुरेया पूर्ण नहीं होती और एक पक्षिय हो सकती है। हमें समाचार के विशलेशनों के लिए निम्लिकित पिसन पूछे जाने चालिए। इस रिपोर्टर श्री मुझे कौन सी जानकरी मिल रही है। कौन सी आवस्चत जानकरी नहीं दी जा रही है। यह ले किसके दृष्टी कौन से लिखा गया है। इसका दृष्टी कौन छोड को दिया गया है और क्यों सामाजिक विग्यापन सरकार बार नीजी संस्ता है ऐसे विग्यापन भी बनाती है जिन से समाज में किसी बड़े संदेश का फिसारन हो सके इस समाजिक विग्यापन कहला थी यहां आशुरिच्छे सुरक्चित रेलिवी क्रासिंग को पार करने से संबंदी सामाजिक बिग्यापन प्रिस्तुत किया में रेलिवी लेवल क्रासिंग पर सत्तरक्ता हीस्ट रक्षा का आधार तो चलिए यह था आपका चट बात यह आपकी अभ्यास के लिए कुछ मात कुण कुश्चन्स दिए गए इने सॉल्व कर लेना और वैसे भी आपकी टेलिग्राम पर पीडियाप डाल दी गई है वहाँ से डाउनलूड कर लेना बड़े व्यापारिक प्यतिष्टान कुछ रे विग्यापनों से उत्पादों को बढ़ावा देता है पाठक यह आपका दर्सक से रोता है यह वही भीड है जो बड़ी मासुंग होती है लोग संचार के माध्यम से देखकर उत्पाद खरीते हैं तो पैसा बाप फिस उनीस व्यापारी पितिष्ठानों को जाता है पिकास कि अससे दाए पर समाचार रिपोर्ट वो लेखों सअच्च्छत का विवरन आधी से जिरेप समाचार पत्रों पत्री का ओ पोस्तों में छापा जाता है जिस्छे उन्हें बहुत अधिक्ट लोग पँढ़ सक है सेंसर से इसका तातो पर सरकार की सकती यह उदिकार इसकST के के समद्ध में हुआ है जिनको बहुत बड़े छेत्र में प्रेशित किया जाता है सार्व जीनिक विरूद इसमें विसाल संख्या में लोग एक जोट होकर किसी विसाय पर खुले रूम में अपना विरूद पिकट करते हैं यहां फ्रेया रियली आ यूजे हस्ताक चरविया इसे बोला जाता है ना कि मीडिया को फोर्थ स्थम्भ कहते हैं देश का न्याय फालिकार का तो यह था आपका संचार से समद्धित फूरा संचार फोर्ट केंद्र था आपका यह जप्ट क्या हाकिए थे आकिर संचार मात्यमों की निव छेपरों की टीवी चैनलों की वही बया की गई इसमें चलिए तो अब आगे हम लोग बात करेंगे हमारे आसपास की बाजार देखेंगे आपका जो साथवा चेप्टर हुगा हमारे आसपास की बाजारों से समद्धित एक बार आप पढ़िए मुझे तो लगता है कि एक बार में आपका कॉंसेप्ट जोगी ह क्लिये हो जाएगा अगर नहीं होता है तो एक बार और पढ़िए तब तो क्लियर ही हो जाएगा क्यूंकि इसमें जांदा कुछ सब्सक्राइब नहीं है कि जो समझाने लाइब हो कि अगर आराम से आप पढ़ोगे तो आराम से समझ में आ जायेगा हेलो दूस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NTIRT कच्छा साथवी की सामाजिक एवन राजमितिक जीवन जो आपकी दूतिये हैं उसे देख रहे हैं कच्छा साथवी की ठील तो इसमें अभी तक हम लोग 6 चेप्टर 6 चेप्टर कतम कर चुके हैं यह आपका साथवा चेटर हमारे आसपास के बाजार याद रखिए आपको जानक दिमाज लागाने की जरूरत नहीं है हमें जो भी कच्छाटवी तक की आप एएंसी राटी ने बहुत ही साला हैं जब्द में लिखी गई हैं तो आपको बस कहानी की तरह ने सुनना है लाट तक पहुंचते पहुंचते आपका इसकर निसकर पता चल लाएगा ठीक हम बाजार जाते हैं और बाजार से बहुत सी चीज़ें खरीकते हैं जैसे सबजियां, साबुन, दंतमन्यन, मसाले, ब्रेड, विस्किट, चावल, डाल, कपड़े, किताबे, कौपियां आते हैं हम जो कुछ खरीकते हैं यदि उन सब की सूची बनाया जाए तो आपकी लंबी होगी बाजार भी कई पेकार के होते हैं यहां हम अपने रोज मर्या की जरूरतों के लिए जाते हैं जैसे हमारे पड़ोस की गुमटी, सब्ताहे, हार्ट, बाजार, बड़े-बड़े सौपिंग कॉंप्लेक्स, सौपिंग मॉल इस सद्याय में हम बाजार के इन ही पेकारों को समझने की कॉसिस करेंगी यहां जानने की कॉसिस करेंगी, कि यहां बैची जाने वाली चीज़ें खरीदारों तक कैसे आती हैं एक खरीतार कौन है एक बेंचने वाले कौन है और इस सब के भी कैसी और क्या समस्याइं सामने आती है उन्हें भी देखेंगे तो कुछ बाजार की तस्वीब है चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं लोग सब्ताहिक बाजार सब्ताहिक बाजार का यह नाम ही इसलिए पढ़ा क्योंकि यह सब्ताहिक बाजार में रोज खुलने वाली पक्की दुकाने नहीं होती है ब्यापारी दिन में दुकाने लगाते हैं और साम होने पर उन्हें समेट लेते हैं अंगले दिन बे अपनी दुकाने किसी और जगह लगाते हैं देश बर में ऐसे हजारों वाजार लगते हैं और लोग इनमें अपनी रोज मर्या की ज़र्गोतों की चीजें खर दिने आते हैं आपने देखा होगा कि सब्ताहिके एक दिन हम लोग सब्जी करीद लेते हैं कहीं सब्जी का बाजार लगता है बढ़ो वह सब्ताहिक बाजार को हम लोग सब्ताहिक बाजार कह सकते हैं सकताहिक बाजारों में बहुत सी चीजें सस्थिनामों पर मिल जाते हैं ऐसा इख लिए है कि जो पकी दुकानी होती हैं उन्हें अपनी दुकानों के कई तरह के खेर जोडने होती हैं उन्हें दुकानों का किराया विजली कापिल, सरकारी सुर्क आधी देना पड़ता है। इन दुकानों पर काम करने वाले करब्चारियों की तनक Championships भी इने ही खर्चों से जोडनी होती है। सब्ताहिक बाजारों में बेंचे जाने वाली चीजों को दुकानदार अपने घरों में ही जमा करते हैं, इन दुकानदारों के घर के लोग अर्कसर इनकी सहायता करते हैं, जिससे इने अलग से करमचारी नहीं रखने पड़ते हैं, सब्ताहिक बाजार में एक ही तरेड़ साम यह विकल्प होता है कि अंगली दुकार पर वही सामान देख लें जहां संभाव है वही बस तो कम कीमत में मिल जाएं ऐसी स्थितियों में ख्रीददारों के पास यह आउसर भी होता है कि वे मोल भाव करके कम करवा सकें सब्ताहिक बाजारों का एक फायता यह भी होता है कि जरूरत के सभी सामान एक ही जगे पर मिल जाते हैं सब्चियां कपड़ों के किराने सामान से लेकर बरतन तक सभी चीज़ें यहां उपलब्त होती हैं अलग अलग तरह की सामान के लिए अलग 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 चेत्रों में जाने की जरूरत भी नहीं होती है लोग अकसर उन बाजारों में जाना पसंद करते हैं जहां सामान की पिवेद भी कल उपलग दूँँ समीर रेडी मेट बस्तों के एक ब्यापारी समीर सब्ताहित बाजार का एक छोटा ब्यापारी है वह स्थारी के एक बड़े प्यवसाई से कपड़े खरीद कर उस सब्ताहित बाजार में चे अलग अलग जगयों के सब्ताहित बाजारों में कपड़े को बैशता है समीर और दूसरे कपड़ा व्यापारी एक खट्टे आती जाते हैं इसके लिए वे किराय की मीनी बैन लेते हैं उसके गिराहत सामन ता आसपास की गिरामीर होते हैं दीपवली, पॉंगल या ऐसी ही दिवारों की मौकों पर अच्छा वेऊसाय कर लिया करते हैं हम बात करते हैं मौले की दुकाने, हमने देखा है कि सप्ताहिक बाजार में हमें कई तरह का सामान उपलब्द करवाता हैं वरहाल हम अन्न तरीकों तरह की बाजारों से भी सामान खरीकते हैं ऐसी बहुत सी दुकाने हमारे मौले में भी होती हैं यो हमें कई तरह की सेवाएं और समान उपलग करवाते हैं। हम पास की डेरी से दूर्थ किराना ब्यापारी से तेल मसाले और खाक पदार तथा इस्टेशनरी के ब्यापारी से कागज कलम या फिर दवाईयों की दुकान से दवाईयां भी खरी सकते हैं। इस तरह की दुकानें अक्सर पक्की और स्थाई होती हैं। जबकि सड़क किनारी फुटपात पर सब्चियों के कुछ छोटे दुकानदार फल्विट करेता है। खुछ गाड़ी मेकेनिक आधी भी देखाई देती है। सुजाता और कविता एक दिन अपने मुहले की दुकान से किराने का कुछ सामान खरी दिने पहुचे। बेश दुकान पर अक्सर खरी दारी के लिए आती है। आज यहां बेट थी दुकान मालिक दो सहायकों की मदस से दुकान का काम सम्हाल रही थी। जब सुजाता और कविता दुकान के अंदर फोखी है। सुजाता ने दुकान मालिक को जरूत के सामान की सूची बोलकर लिखवा दी। बेश सूची के अनुसार सामान तौलने और पैट करवाने के लिए अपने करमचारियों को निर्देश देने लगी। इस कमित्ता के चारों तरफ नजय दोड़ा रही थी। वाय हाथ की सबसे उपरी सेलफ पर अलग-अलग ब्रांड की सावन की टिकियां रखी हुए थी। दूसरी और सेलफों का पर्दंत मंजन टेलकम, पाउडर, सैंपू, बाल के तेल आदी रखे हुए थी। अलग-अलग ब्रांड की और अलग-अलग रंगों के सजे सामान मन लुभा रहे थी। फरट पर कुछ बोरे पड़े हुए थी। सारा सामान तौलने और बांदने के करीब में करीब 20 मेट लग गए। फिर सुजाता ने अपनी नोटबुक सामने कर दी दुकान मालिक ने नोटबुक में 3000 की संख्या दर्श की वह वापिस कर दी। उसने अपने बड़े रेजिटर में भी यह संख्या लिख ले यह सुजाता अपनी भारे थैले लेकर बाहर निकली। अगले माइने के पहले हफ्ते में उसने घर से दुकान का हिसाब चुपा दिया। इस तरह चलता रहता है अधारी आपकी भी। पड़ोस की दुकाने कई अर्थों में बहुत उपयोगी होती हैं। हमारी गरों कि करीव तुपे होती ही हैं और हम सब्टाइड किसी भी समय उन दुकानों पर जा सकते हैं। यानि आज खरीजेगे सामान परवुकतां बाद में करने की सुग्धा होती है। जैसा की सुजाता की उदार हमें आपने देखा हुगा। आपने द्यान दिया हुआ कि हमारे पड़ोस में भी कई तरह के दुकानदार होते हैं कुछ तो पक्की दुकाने बालिक होती है वो कुछ सड़क के नारे दुकाने सजाकर सामान बैठते हैं एक इस कहानी को भी देख लेते हैं लोग अंजल मॉल एक पाच मंजला सौपिंग कॉंपलेक्स है कभी ता उस हो जाता इसमें लिप्ट से उपर जाने की जाने और नीचे आने का आनन्द ले रही थी यह काच की बनी लगती थी वे इसमें से बाहर का नजारा देखती ही उपर नीचे जा रही थी उन्हें आइस्क्रीम बर्गर तीजया आधी खाने की चीज़ें गहे लूप यूप का सामान चमड़े के जूते कितावे आधी तरह तरह की दुकानों को देखना चमत कर रहा था मौल के तीज़े तल पर गुमती हुए विद्वोनों एक ब्राड़े रेडी मेट कपड़ों की दुकान में पहुंची सुरक्चा कर्मी ने उन्हें कुछ इस तरह देखा कि उन्हें रोक देना चाहता हो पर उसमें कुछ नहीं का उसमें कुछ कपड़े और उन पर लगी की कपड़ों की तुला में लगवा पांच गुना अधिक थी सुजाता कविता से फुस परशाते हुई मैं तुम्हें एक ही दूसरी दुकान पर ले चलूँगी जहां अच्छी किस्म का कपड़ा जाना ठीक दामों पर मिल जालेगा बात करें सौपिंग कॉप्लेक्स मॉल इस पकार अभी हमने दो पिगार की बाज़ार देखे कि पहला सप्ता है वाज़ा और दूसरा अपने पड़ोस की दुकानों का बाज़ा सहरों में कुछ अन्यपगार की वाज़ार भी होते है जहां एक साथ कई तरह की दुकान होती है इन्हें लोग सौपिंग कॉप्लेक्स की नाम से जाने जाते है अब तो कुछ सहरी आलाकों भी आपके बहु मंजिला बाता नूख्ली दुकाने भी देखने को मिलती है इसकी तोर और वार और अलरग तरेती वस्तु है मिलती है। इस अले मॉहल कहा जाता है। इन सहरी दुकानों में आपको बड़ी-बड़ी कम्पीणाओं की ब्रान्डेट सामान भी मिलता है। और कुछ बिना ब्राण्ड का सामान मिलता है। विग्यापन वाली अध्याय में आपने पढ़ा था कि व्रांडेट सामान जिसे कंपनियां बड़े-बड़े विग्यापन देकर क्वाइल्टी के दाविद करके बैचती हैं भी महेंगा होता है कि अपनी अपना कॉम्पणियां ब्रांडिड उत्पादों को बड़े कि बाज़ा है अपने विच्षका सार्णिव में बेचने के लिए रखते हैं इस ब्रणडेड सामार की कीमत का बोज़ केबल कुछ लोग ही उठापाते हैं कि आप आप लोगोंने कई ऐसे मॉल या सॉपिंग कॉंपलेक्स देखी हुए जहां सबजी से लेकर आप सब कुछ मिले लगा है चीनी वो पिरचा है आपका तेल खाने का हो कोई भी कपड़े हुँ सब मिलता है कि एक ही जगे उन्होंने पूरा सिष्टम लगा के रख दिया है सबजी से लेकर आटा आटा सब डाले पाले कपड़े राकित जो भी सावुन फावुन अब बात करते हैं कि बाजारों की सिंकला पहले कि हिस्ते में अपने अपने विमिन तरग के बाजारों के बाजारों के बाजारों के बाजारों के बाजारों जहां हम सामान खरीने जाते हैं क्या आप सोच सकते हैं कि यह सभी दुकान दर अपनी दुकानों के लिए सामान कह संवानमा को उत्पादन कारखानों, क्यत्योंीं होता है। लेकिन हम कारखानों और खेतों में Sージh सामन नहीं करें। चीजों कउत्यों हमें कम मत्रा में जैसे एक किनल सबजी और एक प्लाक्टिक कब आदी बेंचने में प्रोशी नहीं रखेंगे बे लोग जो बस्तू के उत्पादक और बस्तू के उभोगता की बीच में होते हैं उन्हें हम लोग ब्यापारी कहते हैं क्या कहते हैं ब्यापारी जो बस्तू के उत्पादन, जहां बस्तू का उत्पादन हो रहा है और जहां उभोगता हो रहा है जैसे सब्जी मंडी देखी होगी आपने सब्जी किसान हो रहा है और खरीद उभोगता रहा है जिसे जरूरत है इनके बीच में ये कड़ी होती है उसे ब्यापारी कहते हैं किसानों से सब्जी लेकर आएगा मंडी तक कौन लेकर आएगा ब्यापारी और वो आपको बैंचेगा उसे हम लोग ब्यापारी कहते हैं पहले थोक ब्यापारी बड़ी मात्रा या संख्या में सामान खरीद लेता है जिससे सब्जियों का थोक ब्यापारी कुछ किलो सब्जी नहीं खरीदता बलकि बड़ी मात्रा में 25 से 100 किलो तक सब्जियां खरीदता है इन्हें वह दूसरे ब्यापारियों को बेंचता है या ख पुटकर व्यापारी कहते हैं यह वही दुकानदार होता है जो आपके पडोस की दुकान है सबताहिक बाजयार या फिर सौपिंग कॉंप्लेक्स में सामान बेंचता है हमें इसे यहां देखकर उधारों से समझेंगी कि हर सहर में थोग बालयार का एक ऐसा चित होता है जहां बस्तु है पहले पहुंचती है यहां से भी अन्न ब्यापारी तक पहुंचती है सड़क के नारे की दुकाने दुकान का चोटा ब्यापारी जिसके बारे में आपने पहले पढ़ा था बड़ी संख्या में पिलाश्टिक का सामान सहर की थोग ब्यापारी से खरीता है और उन्हें बड़े गोदानों में रखता है इस तरह से बाजार की एक सेंख्ला बगती है जब हम एक सामान खरीते हैं तो हम यह अध्यार नहीं देते कि वह सामान किस के बाद से सफर करता हुआ हम तर पहुंचाएं अपताव सहरों में सब्जीयों का थोग ब्यापारी है देखिए तें इस कहानी को अब पताव उन थोग ब्यापारियों में से एक है जो बड़ी मात्रा में खरीदारी करते हैं उनका व्यपसाय सुबह लगवग तीन बजी से आराम होता है इसी समय सब्जीयां बाजार में पहुंचते हैं यहीं समय जब सब्जीयां बाजार या सब्जी मंडी में गत्ती निलामी की विक्त्रिया आरभ हो जाती है अब तब इस निलामी में सामेल होता है सब्जीयां देखकर वहत्ताय करता है कि आज वह क्या प्रेज़ेगा उदार के लिए आज पांच कॉंटल पोलगो भी दस कॉंटल प्यास खरीदेगा सहर में उसकी दुकान एक दुकान और गोदा में जहां होए सब्जीयों को रखता और महजता है यहां फुटकर व्यापारियों को सब्जी ब्याचता है जो सुबए 6 बजे के आसपास वहां आने लगते हैं यहां से दिन भर के लिए खज़दारी करके ने के बाद छोटे छोटे जो भ्यापारी होती है दस बजे तरह की बस्तुएं मैची जाते हैं यह बाजार अपनी अपनी जगों और समय पर अपनी तरह से काम करते हैं कई बाद वह भी आवसक नहीं होता है कि आप सामान खरेदने के लिए बाजार जाएं अब तो तरह तरह की सामान के लिए फोन या इंटरेनेट पर भी ऑडर दिये ज आपने देखा होगा कि नर्सिंग होम और डॉक्टर की किलिनेक में भी कुछ कंपनियों की पिती ने दी अपना सामान बेंचने का कार कर रहे होते हैं इस तरह हम देखते हैं कि बेंचना खरीदना कई तरह कों से चलता है यह ज़रूरी नहीं है कि वर्किवल बाजार की दु कल लेती हैं यह तो बाजार की भी रूप हैं जो हमें सीधी तोर पर दिखाई नहीं देते हैं ऐसे भी कुछ बाजार होते हैं जिनके बारे में हमारी जानिकारी कम होती है क्योंकि यहां विखने और खरीदाने खरीदी जाने वाली चीजे हम सीधी पेयोग नहीं करते हैं ज यहां खार के कारखानों से माल मगाया जाता है। एक कार के कारखाने के द्वारा हिंगन की येर, पेटॉल टंक याँ एकसल पहिये अविए अधी अलगला कारखानों से खरीदे जाते हैं। परन्तु इस सब के वे खबर हम कार के सुरूम में तंते मुत्पात कार को ही देखते हूं सभी चीजों के बनाने और बेंचने की ऐसी कहानी होती है बात करते हैं बाजार और समंतर इस सब्ध्याय में हमने अपने आस्वास के कुछ बाजारों पर नज़ा डालिये हमने सब्ताहिक बाजार से लिए सौपिंग कॉंपलेक्स की दुकाने और दुकानदारों को दिखाए इन दोनों दुकानों दारों में बड़ा अंतर एक छोटी पूंजी से ब्योसाय करने वाला दुकानदार होगे और जबकि दूसरा अपनी दुकान के लिए पड़ी पूंजी खरीच कर सकता है इसकी आमदानी भी अलग-लग होती है सब्ताहिक बाजार का छोटा दुकानदार सौपिंग कॉंपलेक्स की ब्यापारी की तुला में बहुत कम लाग कमास पाता है इसी तरह खरीचदारों की भी अलग-लग इस्तितियां होती है ऐसे बहुत सी लोग हैं जो सबसे सच्टा मिले माना सामान भी खरीच पाने की स्तिति में नहीं है यपकी दूसरे और मौलों में महीं खरीचदारी करने में व्यस्त रहते हैं इस तरह कुछ हल तक अन्ने काड़ों की अलावा हमारी यार्ट्य खिर्ष्थिति यह तरे करती है कि हम किन बाजारों में खरीचदार या दुकानदार हो सकते हैं हमने सामान के उत्पादों से लिकत हम तक पहुंचने से बनने वाले बाली बाजारों की सेंखला को समझाए इंग सेंखला से ही यह संभा होता है यह जगह उत्पादित होने बालत सामान लोगों के लिए हर जगह उपलवत हो जाए बस्तूओं के विकने से बस्तूओं का उत् किस समाना उसर मिलते हैं आंगे एक क्यमीच की कहानी अध्याय में अब इस सवाल को समझने का प्रियाब करेंगें ठीक है कि यह आपके से समंधीता कुष मत्कून कुष्ण से अब भयास के लिए जी सब्द संट कलंद देख लेते हैं सब्दाहिक वाजार निमित वाजार नहीं होते हैं वरे एक नियत स्थान पर सब्दाह में एक या फिर दो बाल लगाया जाते हैं इन बाजार हमा गहल्यू समान का अलगबक सभी चीज़ें बिखती हैं जैसे सब्दी से लेगा कपड़ी और परता है मौल यह चारों और से घरा हुआ दुकांदारी का इस्थान होता है इसकी इमार्थें बहुत बड़ी होती हैं जिसमें कई मजलें दुकानें रस्ताओं कभी-कभी सिनेमा घर तक होती हैं इन दुकानों में प्रया विराणों वाले उत्पाद बिखते हैं थोग इसका आधा से बहुत बड़ी मात्रा में क्रीदना और बेंचना होता है अधिकांस उत्पादों जिस चिन में सब्जी फल फूल आधी भी संबले थें बे अपने अपने बिस्स थोग बाजार बिखत है तो यह था आपका चप्टर हमारे आसपास के जो बाजार हैं उन से सांबन दीत है कि समझ में आ गया होगा किस तरह हम लोग बाजार से जुड़े हुए है और बाजार हम से जुड़ा होगा है चलिए तो हम लोग बात करेंगे अध्याय आठ के बारे में जिसमें देखेंगे हम लोग बाजार में एक कमीज बाजार में एक कमीज ठीक है अध्याय का नाम है कि नमस्का साथियों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं NCEIT कप्छा साथ भी की सामज्य किवम राजिनितिक जीवन भाग दो के बारे में ती याद रखना इसमें हम लोग अभी तक साथ चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं साथवा चेप्टर था आपका हमारे आसपास के बाजार आज बात करेंगे हम लोग आठवे चेप्टर के बारे में यह आपका बाजार में एक कमीज के नाम से याद रखिए फिर से मैं वही कहूंगा कि आप लोग को इसको एक कहानी की तरफ सुनना है इस चेप्टरों को जो कोई पढ़ना है या सुनना है जो आट भी तक कि आपकी एंटी आएट है इन्हें कहानी की तरफ पढ़िए आराम से समझ में आ जाएगे क्योंकि इन में ऐसा कोई भी सब्द निक कठे नहीं इसे समझाना पढ़िए तो आपको एक कहानी की तरह देखिए उसे या की आईए हम देखते हैं की बाजारों के सिंखला कपास वुगाने वाले कोश्स दुबदेने को में कमीज़ खरीदने वाले से कैसे जोट देती हैं इस सिंकला में हर कड़ी के साथ खरीदना और मेंचना जुड़ा हुए है क्या इस से सबको बरावन लाव होता है या कुछ को दूसरों की अपिक्चा अधिक लाव होता है हम यह पता लगाने का फेहतन करेंगे कुणूल में कपास ँगाने वाले एक किसान की कहानी है सुपना जो कुणूल आन्थिपतेश की छोटी किसान है अपने छोटे से खेत में कपास बगाती है कपास की पौदी पर आये डोडे पक रहे हैं और उनमें से कुछ चटक भी चुके हैं इसलिए सुपना रूई चुन्ने में बैठते हैं डोड़े जिन में रूई भरी है एक साथ चटक कर नहीं खुलते हैं इसलिए रूई की फसल इकटा करने के लिए कई दिन का समय लग जाता है रूई कत्तित हो जाने के बाद सुपना उसे अपने पती के साथ कुर्णूल के कपास बाजार में नाल ले जाकर एक इस्थानिय ब्यापारी के पास ले जाती है हसल की बौनी शुरू करने के समय सुपना ने ब्यापारी से खेती करने के लिए पेज, खाद, केटना तक आदी खरीदने के लिए बहुंत उची ब्याददर पर 25 सरोपे कर लिये थी वो समय स्थानिय ब्यापारी ने सुपना को हेकसायत मानने के लिए सहमत कर लिया था उसमें सुपना से वादा करवा लिया था कि वह अपनी सारी रूई उसे ही बेंचे लिया आप लोग वैसे बोला हूँ अगर आप ग्रामीर छित से हैं तो आपने ये फिक्रिया देखियो भी कि जब आपकी फसल कटती है तब आप किसी सेट को ऐसे ब्यापारी को चुन लेते हैं जो आपके बहुते समय बीच के खात के लिए पैसे उधार देता है और जब आपकी फसल पकर तयार होती है तब उ जरूरत पड़ती है जैसे कोर्वरक कीट ना सक आभी इन पर किसानों को काफी व्याय करना पड़ता है फ्रेया छोटे किसानों को इन खर्चों की पूर्टी करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता है ब्यापारी के फरिशे में उसके दो आदमी रुई के बोरित तॉल 15 रुपे पिती कॉंटल के इसाफ से रुई 6,000 रुपे की हुई ब्यापारे ने दिये हुए रिट तब्याज के 3,000 काट लिए सुपना को 3,000 रुपे देती है यह है रुई का पेड कुर्णूल की कपास मंडी में ब्यापारी कपास मिंचता है जीनिंग मिले कपास खरील ल बनाती है सूद काटने की मिले कपास के गटर खरी लेती है सूद काटने की मिले से धागा बनाता है और सूद काटने की मिले ब्यापारी को धागाई बैस देती है आंगे बात करते हैं सुपना केवल 3,000 रुपे मिलते हैं सुपना को इसमें ब्यापारी रुई बहुत सस्ती बिगरी है, बाजार में बहुत रुई आ गई है, सुपना इस रुई को उगाने में मैंने चार-पांच महीने तक जी तोड महिनत किये हैं, आप देखिए इस बार रुई कितनी वड़िया और साफ है, इस बार मुझे बहतर कीमत मिलने की उम्मीद है, व्यापारी, अम्मा मैं आपको अच्छी कीमत दे रहा हूं, दूसरे व्यापारी इतना भी नहीं नहींगे, आपको मेरा विस्वास ना हो, तो कुर्नूल के बाजार में जरूर जाकर पता लगा देखिए, सुपना नाराज ना हो, मैं भला आप पर कैसे संदेख कर सकती हूं, मैंने तो केवल उम्म की थी कि इस बाद भी कि फसल में इतनी आमदानी हो जाए कि कुछ मैने का गुजारा चल सके। यह पी सुपना चाहती है कि कपास कम से कम अठारे सुपिती कॉंटल में बिकेगी, लेकर वया आंगे बहस नहीं करती, ब्यापारी गाओं का सकती साली आत्मी है, वो किसानों को करजे के लिए उस पर निर्वर रहना पड़ता है, ना केवल खेटी के लिए वन अन आव सकताओं के लिए जिसे बीमारी बच्चों की स्कूल की फीज आ दी, फिर वर्चा में ऐसा भी समय आता है, जब किसानों को कोई काम नहीं मिलता, तो उनकी कोई आय भी नहीं, उस समय केवल रिड लेकर ही जीवित रहा जा सकता है, कपास की पैदाबार करके भी सुपना किया है, वो साय से बस थोड़ी जाना है, जो है मजदूर करके कमा लेते हैं, आपको वैसे पता होगा, कि हम जब किसी विचवलिये से इस तरह का समझाता करते हैं, कि हमारे फसल बहुते स समझ, वो खुधार दे देता है, कभी मुझे साधी, घर में फंक्सन हुआ, कोई करक्रम हुआ, करक्रम तो उसमें खुधार ले लेते हैं, और जब फसल तयार होती है, तो उसमें कटवा देते हैं, तो याद रख, देखा होगा आपने, द्यान दिया होगा, कि हमारी फसल के कम दाम देता है, अगर हम दूसरी जगए उसे बेंचें, तो जानल दाम मिलते हैं, लेकिन क्योंकि हमारा विच्वलिये से समझवता होता है, या बादा होता है, जो भी रहता है, तो वो सस्ते मिलेता है, और बाकी के व्यापारी उसे महेंगे मिलते हैं, लेकिन हमारे पास option भी तो नहीं होता है क्योंकि हमें जब जरूरत पढ़ती है तो वही व्यापारी काम आती है इरोड का कपड़ा बाजार देखते हैं तमिलाडू में सब्ता में दो बार लगने वाला इरोड का कपड़ा बाजार संसार के विसाल बाजारों में से एक है इस बाजार में कई ही पिकार का कपड़ा बेंचा जाता है आसपास की गाउं में बुनकरों द्वारा बनाया गया कपड़ा भी इस बाजार में बिकने के लिए आता है बाजार के पास कपड़ा व्यापारियों के कार्याल हैं जो इस कपड़े को खरीगते हैं दच्छिडी भारत के सहरों के अनव्यापारी भी इस बाजार में कपड़ा खरीदने आते हैं बाजार के दिनों में आपको बेबुनकर भी मिलेगे जो ब्यापारीयों के ओरर के अनुसार कपड़ा पना कर यहां लाते हैं बेब्यापारी देश बब्यदेश के बस्त निर्माताओं और निर्यातकों को उनके ओरर के अनुसार कपड़ा उपलत करहते हैं यह सूद कर खरीदते हैं और भुनकरों को निर्देश देते हैं कि किस पेकार का कपड़ा तेयार किया जाना चाहिए निम्लिकेत उधार्ण में हम देखेंगी कि एकार कैसे बुता है बाजार में एक ब्यापारी की दुकान है कई सालों से इन ब्यापारीों ने देश भर के बस्त निर्माताओं से संपर्ख स्थापित कर लिया जिन से उन्हें ओर्डर मिलते रहते हैं कपड़ा बुनने वाले बुनकर आसपास के गाउं में रहते हैं बेन ब्यापारीों से सूत ले जाते हैं और बुनाई करने के लिए उन्होंने अपने घरों के पास ही विवस्ता कर लखी है इस तस्वीर में आप ऐसे एक घर में रखे हुए पावल लूम बिली चलत करगे को देख सकते हैं बुनकर अपने परिवार के साथ इन करगों में और कई गंटे काम करता हैं बुनाई की अधक्तर एकाईयों में दो से आठ करगे तक होते हैं जिन पर सूद से कपड़ा बुनकर तियार किया जाता है तरह तरह की साड़ियों, तौलिय, सर्ट्रिय, औरतों की पोसाथ के कपड़े और चादने इन करगों पर बनाई जाती है बुनकर तियार किये हुए कपड़ों को सहर में ब्यापारियों के पास ले जाती है इस तस्बीर में बुंकय सरी में ब्यापारी के पास suivre जाने की तैयारी में बैटे हैं ब्यापारी यह हिसाब रखता है कि उन्हें कितना सूत दिया गया था बुने हुए कपड़े का वप्तान उन्हें कर देता है दादन विवस्था बुनकरों द्वारा घर पर कपड़ा तेयार करना कपड़ा उबलग्द कराने के जो ओर्डर मिलते हैं उनके आधार पर ब्यापारी बुनकरों के बीच काम बट बांट देता है बुनकर ब्यापारी से सूथ लेते हैं और तेयार कपड़ात देते हैं इस विवस्ता से बुनकरों को इस वर्ष्टता दोलाब प्राप्त होते हैं बुनकरों को सूथ खरें दिने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ते हैं साथ ही तैयार कपड़ों को बेंचने की बिवस्ता भी हो जाती है भुनूकरों को प्यारम में ही बता चल जाता है कि उन्हें कौन सा कपड़ा बनाना है और कितना बनाना है कच्चे माल को प्राप्त करने और तैयार माल की विक्रीग लिए भी ब्यापारियों पर बनी निरबरता के चलते, ब्यापारीों को बहुत बर्च्रस बन जाता है वे औरर देते हैं कि क्या कपड़ा बनाना बनाया जाना है और इसके लिए बहुत कम्मूल देते हैं बुनकरों के पास यह जानने का कोई साधन नहीं है कि बे किस के लिए कपड़ा बना रही है और वह किस कीमत पर बैचा जाएगा कपड़ा बाजार में व्यापारी यह कपड़ा पहनने की वर्स बनांगे की कार खानों को बैचते हैं इस तरह से बाजार कजु का व्यापारी की हित में ही अधिक उत्व तौनकर अपनी और इन करगों पर अकिले काम नहीं किया जा सकता है। कपड़ा बनाने के लिए बुनकर और प्रिवार के दूसरे वैस्क सदस्थों को दिन में 12 गंटे तक काम करना पड़ता है। इस पूरे कार द्वारां ये महिने में लगबग 3500 रोपेल ही कमा पाते हैं। ब्यापारी और बुनकरों के वीचे अविवस्ता, दादन विवस्ता का एक उधारन है। जहां ब्यापारी कच्छा माल देता है और उसे त्यार माल प्राप्त होता है। भारत के निक चित्रों में कपड़ा बुनाई के उद्धोग में ये अविवस्ता पिचलते है। बुनकर सहकारी संस्था है। हमने देखा है कि दादन विवस्ता में ब्यापारी बुनकरों को बहुत कम पैसात देते हैं। ब्यापारीयों के उपर नर्वात्ता को कम करने और बुनकरों की आमदानी बढ़ाने के लिए सहकारी व्योस्था एक साधन है एक सहकारी संस्था बे लोग हैं जिनकी हित समाने एकटे होकर परस्वलाब के लिए काम करती है बुनकरों की सहकारी संस्था में बुनकरों एक समूब बनाकर कुछ कतीविद्यों सामवी गुरूब से करते हैं स्थूत ब्यापारियों से सूत प्राप्त करते हैं और उसे बुनकरों में बार्प देते हैं सहेकारी संस्था बिक्रएगकार भी करते हैं इस तरहे ब्यापारी की foundation समापत हो जाते हैं और बुनकर गुपड़ा का उचितमूल प्राप्त होότεैं कभी-कभी सरकार उचित-मूल फद सहेकारी संस्तांpeople से कपड़ा खरीद कर उनकी मदद करती है जैसा कि टमिलाडू में सरकार इसकूल में शुल्ग सरेबाण जाना होुआ सरकार के लिए वाँ पावल्म बुनकरूं कि सहेकारी संस्ता से कपड़ा लेती है इस तरह तरह सरकार हस्त करगा बोनकर सहिकारी समती से भी कपड़ा करीद कर को ओप्टेक्स नामत दुकान, दुकानों के मात्यम से पेंचती हैं आप अपने सहर में साइट कहीं ऐसी दुकाने देखी हम दिल्ली के निकट वस्त निर्यात करने का कारेखाना ये इरोड का व्यापारी गुणकरों दौरा निर्मित कपड़ा दिल्ली के पास बने बनाये वस्त निर्यात करने वाले एक कारगेखाने को बेंसता है ये कमीजें विदेसी खरीतदारों करीदारों के निर्यात की जाती हैं कमीजों के विदेशी गिराहकों में अमेरिका ये ग्रोब के ऐसे ब्यापारी भी हैं जो इस्टोर्स की सिंकला चलाते हैं ये बड़े बड़े इस्टोर्स के स्वामी के वल अपनी सर्थों पर ही ब्यापार करते हैं बे माल देने बालों से नियूंतम मूल पर माल खड़ी दन साती भी समान की उच्छितम होने पर बड़ी सकती से निफटा जाता है इसलिए निरयातक इन शक्ति ग्रहाकों द्वारा निश्चित की गई सर्तों को भरसक पूरा करने की कौसिस करते हैं ग्रहाकों की ओर से ब्यापार किपड़ते दवावों के कारण बस्तने निरयात करने वाले कार खाने खर्चे में कटोती करने का फ्यातन करते हैं बेकाम करने बालों को जहां तक संभाव उतके नियुंतम मजदूरी देकर अधिक्तम काम लेती हैं। इस तरह से भी अपना लाप को बढ़ाती हैं और विदेशी गिराखों को भी सस्ते दामों पर बस्त देती हैं। इंपेक्स गार्मेंट फैक्टरी में 40-70 कामगार हैं। उनमें से अधिकांस महिलाएं हैं। इनमें से अधिकतर कामगारों को आजथा ही रूप से कामपल लगाए गया। इसका असा है कि जब भी फैकरी मालिक को लगे की कामगार की आवसकता नहीं है उसे जाने को कह सकता है यही आपका आजस्ताई है जब आवसकता हुई तब रख लेते हैं वो जब आवसकता नहीं हुई तब निकाल दिया जाता है कामगारों की मजदूरी उनके कौसल के अनुसार तै की जाती है काम करने वालों में अधिक तम बेतन दर्जी को मिलता है लगवक तीन हजार पिती मा है इस्तरियों को साहता की रूम में धागे काटने, बटन टाकने, इस्तरी करने और पैटिंग करने के लिए काम पर रखा जाती है इन कामों के लिए नियुनत मजदूरी दी जाती है मजदूरों का भुकतान दर्जी तीन हजार रुपे पिती मा है इस्टRI करना परेस एकदसमलोग 530,000 पिती पीस – ग्याज करना 2000 पिती माहें धागे काटना या बटन लगाना 1500 पिती माहें सायुकत्राज अमेरिका में वह कमीज छो अपना इंडिया से ले जा रहे हैं उसलित को सेफ्टराज अमेरिका में क्या होता देखते हैं सेफ्टराज अमेरिका के कप्रों की एक बड़ी दुकान पर बहुत सी कमीजें पिदर्शित की गए इनकी कीमत 26 डॉलर लखी गई है अताथ हर कमीज 26 डॉलर यानि की 1800 रुपे में बेंची जाई है कितने? कमीज के व्यापारी ने दिल्ली के बस्त निर्यातक से कमीज 300 रुपे में खरीदी पिती कमीज के एसाब से फिर उसने संचार यानि कि विग्यापन के लिए 400 रुपे चर्ष की इसके बाद लगवाग पिती कमीज इस्टोर में रखने यानि कि वह अंडार करने में 200 रुपे रखने पितरसन अनमद में खर्ष की इस तरह से इस बेक्ती ने वो कमीज में 900 लागत की पड़ी उसे जब वह उसे 1800 में बेचता है तो ये कमीज पर उसे 900 रुपे का मोनाफा हो जाता है वह जितनी अधिक संख्या में कमीजें पेचेगा उसे उतना ही अधिक लाग हुआ क्रे कहता है 300 रुपे का उसे बंडारन चंपता लगती है 200 वह बेग्याबन का 400 तो 900 हो गया और वह 1800 के बेचता है तो उसे 900 लाग हुआ क्या वर्ष्ट निरयातक को पिती कमीज पर मिलने वाले लाग की गड़ न कर सकते है यह हो गए 150, तो 300 रुपे प्तीक है, हम इससे उसने बैंची, तो 1.500 से लाब होगा, वही देखी, अमेरिका में देखी, 900 रुपे उसे लाब हुआ, बाजार में लाब कमाने वाले कौन है? बाजार की सिंखला रुई की उत्पादन करता को सुपर मार्केट की खरीद से जोड़ देती है, इस सिंखला की हर कड़ी पर खरीदना और बैचना होता है, आईए फिर इससे याद करें कि कौन से लोग हैं, जो लोग थे जो खरीदने और बैचने की स्पिक्रिया में संबले थे, क्या उन सभी को समा रूप से लाब हुआ है, या लाब की मातरा अलग-लग, लोगों के लिए अलग है, कुछ लोगों ने बाजार में लाब कमाया, जबकि कुछ को खरीदने बैचने से कुछ खास लाब नहीं हुआ, बहुत परि रियातक कलाब मध्यम सेडी का रा, दूसरी और पस्तने रियातक फैक्टरी के कामगा, मुस्किल से केबल अपनी रोज मरया की जरूरतों की पूर्ति लाइक ही कमा सके, इस विकार हमने देखा कि कपास उगाने वाले चोटी किसान और एरोड के बुनकरों ने कड़ी महनत की लेकिन बाजार में उनके उत्पात का उचल मूल नहीं मिला, वेवसाही या व्यापारी की इस्तिती बीच की हो, बुनकरों की तुल्ना में उनकी कमाई अधिक हो गुई है, लेकिन निरियातक की कमाई से बहुत कम है, इस तरह बाजार में सब बराबन नहीं कमाते हैं, प्र दूसरों के बराबर समझेंगे कैसे आपके एक और बाजार लोगों को काम करने उन चीजों को बनाने पर बैंचने के अवसर देता है जो भे उगाते हैं या बनाते हैं किसान यहां रुई बैच सकता है जो बूनकर अपना बनाय हुआ कपड़ा दूसरी ओर बाजार से धनवान और सक्तिसाली लोग प्रया सरवादी कमाई करते हैं यह लोग जिनके पास पैसा है अपने कार खाने हैं बड़ी बड़ी दुकाने हैं वो बहुत जमीन हैं गरीबों क की रिड उपर रिड के लिए जैसा चोटी किसान सुपना के मामले में हुआ है कच्छा माल प्राप्त करने हैं और अपने सामान बेंजने के लिए जैसा दाधन विवस्ता में बुनकरों के साथ हुआ है और फिरया नौकरी प्राप्त करने के लिए जैसा बस्त की कार खाने म उत्पादक मिल पर सहकारी संस्थाएं बनाएं और कानूनों का द्रड़ता से पालन हो अंतिम अध्यावें हम पढ़ेंगे कि तवा नदी पर मचवारों ने कैसी एक सहकारी संस्था प्यारब गी है तो इससे संबंदित आपका एक कुछ अभ्यास के लिए कुश्शन्स दिए गए देख लिए ना ठीड़ा सुपना रोई बैशती है ग्राहक सुपर मार्केट में कमीजों को खरीदता है ब्यापारी जिनने मिलों की कुरूई बैथता है गार्मेंट निह रहा तक कमीजों बनाने के लिए व्यापारीं से कपड़ा करीड़ देता है शुपके ब्यापारी को क्या रेया तक कि यहां सब करना स्कुरूं करना यहां से सपना से ब्यापारी पर भी पैशती है पर ब्यापारी आंगे क्या करता है उसे ब्यापारी यह जिनिंग में लोग को रुई बेंचता है इस तरह क्रम में लगा लिए नाने यह सब्द संक्लर है जो हम लोगोंने कुछ देखे हैं सब्दमायत को जिनिंग में वह फैक्टरी जहां रुई के गोलों से बीज अलग किये जाते हैं यहां पर रुई को दपाकर गटर भी बनाए जाते हैं जो दागा बनाने के लिए बेट दिये जाते हैं निरियात है वह बेक्ती जो विदल्सों में माल वेंचता है मुनापा जो आमनानी हुई है उसमें से सारी खर्चों को गटाने के बाल बचने वाली रासी यदि खर्च आमनानी से जाना हो तो उसे गाटा कहते हैं और अगर कि खर्च की गई जो रासी है उससे जाना हो तो हम लोग लाब कहते हैं तो यह था आपका आठवा शक्तर बाजार में एक कमीच किस तरह से हम लोगों ने बाजार में पिक्रिजा देगी कि उत्वादक को कितना मिलता है फिर जो बाजार में ले जाता है उसे कितना मिलता है जो अमेरिका में ले जा रहा है वहां बैच रहा है उसे सबसे जाना फायदा है इस तरह से सभी हम लोगों ने चर्ण देख लिए 90 चेप्टर बचा हुए है लास्ट चेप्टर हमारा कच्छा साथभी का सामार्जिक एवं राजनितिक एवन भाग दो का लास्ट चैप्टर नोबा इस में पड़ेंगे अनुग समानता के लिए संगर्ष् नमस्कार दुफ्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं, NPAIT कप्छा साथ भी की, सामाजिक एवं राजनितिक जीवन भाग 2 के बारे में, ठीछ? तो याद रखना इस कप्छा साथ भी की जो आपकी सामाजे के वंग राजनेतिक जीवन भाग दो है इसका ये लास्ट चेक्टर है अभी तक हम लोग आठ चेक्टर कथम कर चुके है आठवा आपका चेक्टर था बाजार में एक कमीज के नाम से ये आपका नौवा चेक्टर ह समानता के लिए संघर्स इस पुस्तक में अभी तक आपने कांता, अंसारी दंपत्ती, मैलानी और सुपना जैसे लोगों के बारे में पढ़ा है इन सब की कहानियों में जो बात समान है वह है कि उनके साथ आसमानता का बिवहार किया गया है ऐसी इस्तितियों में लोग क्या कर सकते हैं इतिहास में इस बात की अनेक उधार है जहां लोग आसमानताओं के विरूत है और नयाय के लिए संघर्स करने के लिए एक साथ खड़े हुए हैं क्या अध्याय एक की रोजा पार्क्स की कहानी आपको याद है क्या अध्याय पांच में इस तरी आंदोलन पर भारत का समिदान हर भारती नागरिकों को समान दिरिष्टी से देखता है आप उस तक के पहले हिस्ते में पढ़ी चुके हैं कि राज और उसके कानून की दिरिष्टी में किसी भी बैक्ती के साथ उसकी जाती, लिंग, धरम या उनके अमीर या गरीब होने के आदार पर चुनाओ के दोरां समान रूप से मद्दान करने का अधिकार है, मता दिकार की तागत के जाई है कि जनता अपने पिती निदियों को चुनती है या बदलती है, सब लोगों की दिमाग में एक बात फीड हो जाना चाहिए, कि जब हमारे मोत जो बोट है या मत है हमारा, उसका कोई बेदभाव नहीं है उसमें, उसकी कोई उसमें अंतर नहीं है कि किसी अमीर के मत का या बोट की कीमत हो, बहुत बड़ी कीमत हो, तुम्हारे की कम हो, तुम्हारे बोट से ही बिधायक बन सकता है और उसके बोट से भी बिधायक बन सकता है, आपके बोट में जब अंतर नहीं है तो आपके जीवन चर्या में कैसे अंतर रूख सकता है बस आपकी सोच का कि सरकार या देश कसम विदान किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं करता है तो आपकी रहन सेंट जैसा भी है जो आपकी स्थिति है आप ही उसमें भेदभाव करते रहते हैं मता अधीकार से हमारी भीतर स्रमानता का भाव भिक्सित होता है क्योंकि हमारे भी बोट की कीमत उतनी है जितनी किसी भी और व्यक्ति के बोट की है लेकिन यह भाव अधिकतर लोगों की जीवन को नहीं चुपाता है आपने पजले के अध्यायों में पढ़ाएं कि किसे स्वास्त सेवाओं पर में निजी कन बढ़ रहा है और सरकारिय स्वतालों में किला परवाही, बाली रवेयने, कांता, हाकेम सेख और अमन जैसे अत्यंत गरीब लोगों के लिए अच्छी स्वास्त सेवाओं को कठिन बनाती है बे लोग जो मेंगी निजी स्वास्त सेवाओं का पोज नहीं उठा सकते हैं इसी तरह देखें कि एक गोड़ी और जो घर पर अच्छा अचार बनाती है बड़ी कंपणियों के लंबे चोड़े, बिग्यापन, खरच और उनके संसाधनों के सामने कमजोर हो जाती है और उन्ष्टे पिछड़ जाती है सुपना के पास भी परयाप्त साधनों की कमी है और इसलिए उसे अपनी रोई की फसल उगाने के लिए साहुकारों से उधाल लेना पड़ता है यही कारण है कि उसे मजबूरी में अपनी अच्छी फसल को कम कीमत में बैचना पड़ता है देश पर मैं मिलानी की तरह से घरेलू काम करने वाली लापों में लाएं चुल लगातार मेहनत से दूसरों के गड़ों में काम करती हैं इसके बाद भी अपमानित होने को विवस हैं क्योंकि विस संसाधनों के अवाह में स्वयम का कोई काम नहीं कर पाती है गरीवी और संसाधनों का अभाव आज भी भारती समाज में विसमता और आसमानता के सबसे बड़े कार्ड़ों में से एक है सतत्विकास लक्ति है फर्स टेक में आपके गरीवी का अंत करना है जो SDG गोल है आपका याद रखिए जिस तरह आपने देखा होगा कि एक बड़ा रेश्टूडेंट है उसी की बगर में एक ठेली की दुपान लगी है वो भी छुला बट बटाने वाला है उसका अच्छा रहेगा उससे स्वाधिष्ट में अच्छा सही बस क्या है जगह बदलने पर उसकी कीमत बदल जाती है इसी तरह है कि जिस तरह अचार कोई बुडी वरत एक अच्छा चार बनाती है वहीं बड़ी-बड़ी कंपनिया जो अचार बनाती है बस बिग्यापन दिखा देती है और अपना एक ब्रांड लगा देती है इसी से उसके कीमत बढ़ जाती है और जो बुडी वरत बना रही है वह उससे पिछड जाती है दूसरी और अंसारी दंपत्ती को संसाधनों के ना होने या कम होने के कारण आसमानता नहीं जहलनी पड भी तब भी एक मकान पाने के लिए महिनी वर बटकनती रही लोग उनके धरम के कारण उने मकान देने से हिचकती रही ठीक इसी पेकार स्कूल के अध्यापक होने हों पेकास बाल्मी को से स्कूल का मैदान इसलिए साब करवाया क्योंकि बिद्दलिक थे आपने इस तुस्तक में पड़ाया कि महलाओं के द्वारा किये गए काम अक्सर ही पुरसों के कामों की तुलान तुछ माने जाते हैं इसन सभी के साथ किये जाने वाले बेदभाव का प्रात्मिक कारण यह था कि भी किसी खास सामाजी या सांस्कितिक पिष्टभूमी के थे या भी महलाएं थी धरम जाती हो लेंगी भी कुछ मत्तपूर कारत हैं जिनके आधार पर आज भी भारत में लोगों से आसमांता का विवार किया जाते हैं कि भारत में यह बास्त विकता है कि जो गरीब है सामान दलित आधिवासी और मुसलिम समधाय कि इन्में से भी विसेश महला है गरीब मार्वी यह गरीमा कावाव कुछ विसेश समधाय के पिति अफमान जैसे कारक अकसर ऐसे मिले जोले ढंग से सामन आते हैं कि यह तैकरता कठिन हो जाता है कि कहां एक तरह की आसामानता खतम होती है कहीं दूसरी आसामानता शुरू हो जाती है आपने पढ़ाए कि दलित आधिवासी और मुसलिम लड़कियों में पढ़ाई बीच में छोड़ देने वाले कि संख्या बहुत अधिक है यह इ इच्छा सुतर जाए किसी भी देश की कहीं भी तो आसामानता खतम होने में कि बहुत जांदा चांस हो जाती है क्योंकि आपने देखा होगा कि यही गाव में अगर हमारा दोस्त अभी हम लोग पढ़ लिख रहे हैं बाहर आ रहे हैं तो वहां कोई बेदभाव नहीं किया अगर कोई STSC से आ रहा है आदिवासी से वह हमारे साथ बैठ कर खाना खा सकता है लेकिन अभी गाव में जाओ तो वहां आपको अलगी एक हैसला तुम लोगों के अंदर खाई पन हो जाएगी कि अगर कोई आदवासी है तो उसके बगल में नहीं बैठ होगे उसके साथ खा है वहां इस तरह की खाई आसमानता अधिक देखने को मिलती है तो जहां सिक्षित लोग है वह कम देखने को मिलती है यह हकीकत है 2011 की जनगरना के आखड़े बताते हैं कि हमारी जन संख्या में 48.5% महला है 14.2% मुसल्वान है 16.6% दलित है और 8.6% आरिवासी है समानता के लिए संगर्द दुनिया भर के तमाम समधाय और गाव और सहरों ने मैं आप देखते होंगे कि कोछ इस लोग समानता के लिए किये गए संगर्सों के कारण सम्मान से पहचाने जाते हैं यह वे लोग हैं जो अपने साथ या अपने सामने किये जा रहे हैं किसी बेदभाव के गुरूद उट खड़े हुए हम उनका इनका सम्मान इसलिए भी करते हैं कि कुई इन्होंने पितेक बेक्ति को उसकी मारविये गर्मा के साथ सुईकार किया हैं और सदेवसी धरम और समधाय के उपर माना हैं इन्हें लोग बहुत विस्वास के साथ अपनी समस्याओं के समाधान के लिए बुलाते हैं सतुत्विकास लक्षिलोद दस है इसमें आसमानतों को कम करना का बना लेते हैं क्योंकि संता की लड़ाई में बड़ी संख्या में लोग उनके साथ हो जाते हैं भारत में से ऐसे अनेक संगर्ष याद किये जा सकते हैं जहांपर लोग ऐसे मुद्दों के लिए लड़ने को आंगे आए जो उन्हें मत्पून लगते थे अब अध्याय पां असी तमाम संगर्ष गाथाएं हमारे पास हैं जिनमें बीडी मजदू, मचवारों, छेतिहार मजदूयां, जुग्गी बासियों के समून अपनी तरह से न्याय और के लिए लड़ाईयां लड़ी हैं ऐसे तमाम प्रयास भी हमारे सामने हैं जहां लोगों ने मिल जुलकर स साधनों पर नियत्रन करने के लिए सहकारी संगठन खड़े की हैं बात करते हैं तबा मत संग जब जंगल के बड़े चित्रों के कुछ जानवरें के लिए अब बहारन गोसित कर दिया जाता और बड़े बांदों का निर्माट किया जाता है तो हजारों लोग विश्थापित होते हैं पूरे के पूरे गाओं के लोगों को अपनी जड़ों को छोड़ कर करियं और नए गवर बनाने और नए जिन्गी आरम करने के लिए मलवूर कर दिया जाता है। इन परिस्तितियों में ऐसे अधिकांस लोग गरीब होते हैं, सहरी चित्रों में भी विवस्तियां जहां गरीब रहते हैं, उन्हें हटा दिया जाता है। इनमेंसे कुछ-कुछ सहर के बायरी इलाकों में दुबारा बसाय जाता है। इन सारी कभायादों में ना सरक हटाए गई लोगों के काम दंदी प्रभावित होते हैं, बलकि सहर में इस्तित स्कूल से दूर जाने की बज़े से इन बस्तियों के बच्चों की बढ़ाई भी अक्सर गंबी रूप से प्रभावित होती है। लोगों और समधाओं एयों का विस्ताबन हमारे देश में एक बड़ी समस्या का रूप ले चुका है। ऐसे मैं कई बार लोग संगटेत होकर इसके बिरूद लड़ाई के लिए सामने आते हैं, देश में ऐसे बहुत से संगटन हैं जो बिस्ताबितों के हब की लड़ाई लड़ रहे हैं। इस अध्या में हम तवावत संग की बारे में पढ़ेंगे जो मचरवारों की सहकारी समतियों का एक संग है। वो सत्पुड़ा के जंगलों से बिस्ताबित लोगों के अधीकारों के लिए लड़ रहा है। छिदवाडा जिले की महादेव पहाडियों से नकलने बाली तावा नदी होसंगाबाद में नर्वदा से मिलने के लिए बैतूल होती हुए आती है। तवा पर एक बांग का निर्माड उननीस सो अंठावन में शुरू हुआ या रम हुआ। 1978 में पूरा हुआ जंगल के बड़े रिष्ये के साथी बहुत सी किरसी भूमी भी बांग में डूपें। जिससे जंगल के निवासी अपना सब कुछ खोद बैटे। इन में से कुछ बिस्थापित नों बिस्थापित तो ने बांग को के आसपास रहकत थोड़ी बहुत खे अधिकार ने तावा बांग किस चित में मचली पकड़ने का काम नीजी ठेकेदारों को सोगिया। इन ठेकेदारों ने स्थानी लोगों को काम से अलग कर दिया। वो बाहरी चित्रों से सस्ते सहमिकों को ले आया। ठेकेदारों ने गुंडे उलाकर गाउवालों को धंकिय देना भी आरम कर दिया क्योंकि लोग वहां से हटने को त्यार नहीं थे गाउंबालों ने एक जो ठोकर तै किया कि यह अपने अधिकारों की रक्षा के लिए लड़ने वा संगटन बना कर सामने खड़े होने का बक्ता गया इस तरहे तावा मत संग नाम के संगटन को बनाये नदी बांद ऐसी जगह पर बनाय जाता है जहां बहुत मात्रा में पानी करता किया जा सकी ैसा करने में उससे हे एक जला से बन जाता है जमीन का एक बड़ा चित उसमें डून जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नतीपद बनाए गए बांध की दीवार उची होती है। उससे रुका हुआ पानी एक बड़े इलाके में फैल जाता है। या पोटू उत्राखंड में टेहरी बांध से बनने से डूम में आये इलाके की है। इस बांध की कारण पुराणी टेहरी सहर और सौ गाओं जिनमें से कुछ पूरी तरह और कुछ आंसिक रूप से पानी के नीचे समावे। लगवग एक लोग बिस्थाफित हो गए थे आंसे। नवगर्ठित तवामत संग T.M.S. ने सरकार से मांगी की लोगों की जीवन निर्वार के लिए बांध में मचलियों पकड़ने का काम को जारी रखने की अनमती थी जाए। यह मांग करती हुए चक्का जान शुरू किया गया। उनके पिती रूत को देखके सरकार ने पूरे मामने की समीक्षा के लिए एक समती गटित की। समती ने गाओं बालों की जीवने आपन के लिए उनको मचली पकड़ने का अधिकार देने की अनुसल्सा की। 1996 में मद्विदेश सरकार ने तै किया कि तावा वान के जलासे में सिर्मचली पकड़ने का अधिकार वहां के विस्थापित को ही दिया जाएगा। दो मेने बाल सरकार ने तावा मत्संग को बान में मचली पकड़ने के लिए पांच वर्स का पट्टा लीज देना सुईकार किया। इस तरह दो जन्मड़ी 1997 को तवाचित के 33 गाओं के लोग के लिए नया साल सही अर्थों में आरम गूल। तवा मत्संग TMS के साथ जोड़कत मचवारों ने लगातार अपनी आय में इजाफा किया, दरच किया। यह इसलिए संभा हुगा कि उन्होंने एक सहेकारी संती बनाई जो पकड़ी गई मचलीयों की पिते खेब की उचित कीमते सीथे उने देती है। यह सहेकारी संती इनके बाद की पिक्रिया में भी सामिल होती है। इस बात की भी विवस्ता किये कि जलासेव में मचलीयों को ठीक डंग से पलने बढ़ने की इस्तियां मिलें। टी एम एस ने सभी के साथ यह बातसिद्ध कर दी कि लोगों को जब अजीवत्या का अधिकार मिलता है तो वे अच्छे प्रबंदन के गुड़ों का परिचय भी देते हैं। यहां पिस्तोत यागीन बिना महाजन द्वारा सूचना के अधिकार के अभियान में लेखा गया तो जानने का हक। मेरे सपनों को यह जानने का हक है। क्यों सदियों से तूट रहे हैं इन्हें सजने का काम नाम नहीं। मेरे हातों को यह जानने का हक रहे। क्यों बरसों से खाली पड़े हैं इन्हें आज भी काम नहीं। मेरे पैरों को यह जानने का हक रहे। क्यों गाओं गाओं चलना पड़े। क्यों बसका निसान नहीं। मेरे भूख को ये जानने का हक रे, क्यों गोदामों में सड़ते हैं दाने, मुठी मुठी भर धान अन नहीं, मेरी बूरी मा को ये जानने का हक रे, क्यों गोली नहीं सुई, दवा खाने, पट्टी टांके का सामान नहीं, मेरे बच्चों को ये जानने का हक रे, क्यों रात द दिन करे मझदूरी क्यों साला मेरे गाउं में नहीं। कुछ लोग आसमान्ता की गुरोध आंदोलन में साले रहे होते हैंd तो कुछ लोग आसमानता के विरोध अपनी कलम, अपनी आवार या पर अन कलम जैसे नित, संगीत, आदी का पेहोग ध्यानों अकिष्ट करने के लिए कलते हैं। लेखा, गायक, नर्दक और कलाकार भी आसमानता के विरोध संगर्स में सकती है वोंका निवातु है। अक्सर ही कविताएं गीत और कहानिया ना सरफ हमें पेरे करती हैं, बलकि वे समानता में हमारे विश्वास को दड़ड़ी करती हैं। बेना सरफ हमें पेड़ित करती हैं बलकि हमें सही देशा में चलना भी सिखाती है जो आपका सूचना का अधिकार आया हुआ है मुझे नहीं लगता है इगी बहुन लोगों को इसके बार में पता होगा क्योंकि जब तक मारे समाज में जारोगता नहीं होगी तो तक कुछ नहीं हो सकता है और उपर जैसे हम लोगों ने पढ़ा है कि जहां आसिच्छा है जहां कोई आसिक्षा सिक्षित कम लोग हैं वहां जानना इस तरह भी खाई दिखाई देती है आसामानता में क्योंगी उन्हें अपने हग की लड़ाई पता ही नहीं है कि क्या है आखिर उनका हग क्या है तो इसलिए बोलता हूं कि गरीब हो या अमीर अपने बच्चों को पढ़ाने की प्रात्मिक्ता पहले इस्तर पर रख हुए उसके बाद कुछ भी हो बात करते हैं भारत का समिनान एक जीता हुआ दर्श्टा विच न्याय के किसी अंदोलन समानता के लिए गीत और कविताओं की तमाम पेडाओं के पीछे जो एक भाव होता है वहाğ मनस की सम्ता का ही होता है आप यह जानते हैं कि भारत का समिनान हमें सभी को समान मानता है देश में सम्ता के लिए चलने वाले पान्दोलन और शंगर अक्सर शंविनौन के आदर अदर पर इस सम्ता और न्याय की करते हैं तवामस संग के मचवारों की आसा का आधारवी समीधान के प्रावधानी ही हैं अपनी बात्चीत में लगातर समीधान का जिक्ख करने से पेवसे एक ऐसे जीते हुए दस्तावीच की तरह उप्जियों कर लहे हैं जो हमारी जीवन में सचमुच अर्थ रखता हो लोक पुतंत का दाइरह बढ़ता जाए और अधिक से अधिक मामलों में समानता लाने की जगूवत को सुईकार किया जाए यहां मेरा मानना है परशनल कि अगर समाज में अगर उसके अधिकार और दूसरे उसके मूल कर्तब पता चल जाए अगर इससे पचित हो जाये इंसान तो 70-80% समस्या हैं खतम हो सकती है अगर वो अपने मूल अदिखारों के पिती सजब हो जाए और अपने कर्दबों के पिती समता कमूल लोकतंत के केंद में है इस पोस्टापने में हमने ऐसे कुछ मुद्धों को देखने का तर्यास किया है जो लोकतंत के इस मूल बाव के लिए चुनोती पैदा करते हैं जैसा कि आपने पढ़ा है देश की स्वास्त सेवाँ पनी जीकन संचार के माद्धिम माद्धिमों मीडिया पर बेवसाइक घरानों का बड़ता दबाव और नियंतर महलाओं के सितरम को कम मूल देना और कपास के किसानों की बेहत कम आय होने होना यह सब लोकतंत के लिए चुनोत्य य्यद्धिया यह वे मुद्धिय जो सीदे गरीबों को प्रभावितक करते हैं और समद्धवान्ध से जुड़े हुए हैं इस देश में सामाजी को आरतिक समानता से जुड़े मुद्धिया है लोगतंत के लिए संगता और उसके लिए संगर्श की एक मत्पूर्ट तत्य बैक्ती और संगधाय का स्वाविमान और गरिमा तभी बनी रह सकती है जब उसके पास अपनी और परिवार के सबी जरूरत पूरे करने के लिए परयाप संसाधनों और उनके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाए एक तस्वीश 2001 में लखनव में 500 से जाना लोग महलाओं के खिलाब हिंसा का बिरूद करने के लिए एक जन सुनवाई में एक टिक हुए इसमें पितिश्टिक महलाओं की एक जूरी बनाईगी और उनोंने निजायदीसों की भूमिका निभाती हुए महलाओं के खिलाब हिंसा के 15 से जाना फिकरेडों की सुनवाई की लोगों की दूरी ने इस सच्चाई को वालनय में मदद की कानून विवच्ता के महिंसा के खिलाब न्याय की मांग करने वाली महलाओं को कितना कम सहे हुं मिल पाता हुए कुछ संद्रव दी ज्या और आपराजित गुय दोहजार तीन फ्यूचर ओव डी में डेमिल्स एकोनोम एंड पॉलिटिकल बीगली हुसेन रोकेया सखावत 1905 उनर्मुद्रण 1988 सुल्तान ड्रेम फेमिनिस्ट प्रेस निवार कुमार किष्ण उनिक्सोच्छासी देखते रहें यह तिन है यह आपका भारात का राजिनितिक में माज चिते हैं कि यह आपका दो भाखों में मारती अगया घालंदा और जमूपस्मेर में 2020 में देख रहा है ति Aber call पाकिश्टान लगा हुए यहां प्यवर प्यो के वाले हिस्ते से हां कगानिस्तान लगा ऊथच्छाओ सब्सेवा सीमा लगती है हमाराए कगानिस्तान से पर रिया पखका सबसे जानदा अपनी सीमा लगती है और यह आपका स्रीलंका पाक जल्दमरूद वारा अलग होता है यह आपका किरल है तमिलाडू है करनातक है आंध्पदेश है तेलंगाना है है धरावाद इसकी राता नहीं क्योंकि पहले आंध्पदेश से अलग होकर बनाये तेलंगाना अपना ठीक है यह आपका महराष्ट है गुजरात है राजिस्थान इमद्पदेश है लखनवू दिल्ली हरेनारा पंजाब हिमाचल पिदेश उत्तराखंड पटना जारखंड चत्तिसगड उ अगे आवग आपका प्रश्चिमंगा लें इ efendim और आक ता सुनकिया ये आपका हम इन वी और लगारें उर्फटि यह आले के वद्चने अ भोर्फ को कि आपका में पोर्फटर ये अलेunktयर यह आपका मिजुरूम और मजाद पूरह आपका है यह मिःघ्ध क्यान माला लगा आपका अरब सागर है यह आपकी बंगल की खाड़ी है और नमाने को बार संभूवे हैं ओडवी लेयर टू यह आपका नीचे हैं नमाज था गड़े है चली ही तो यह थी आपकी कफ्छा साथवी की बुक्स सामाचिय के वंग राजि नञितिक गीवन भाग दो और हम आँगे बातकरें कि हमारा दीद सेकेंड के नाम यह हमारी कच्छा साथवी की बोक है, उसके बारे में हम लोग देखेंगे, याद रखी हमें कच्छा साथवी की चार किताबें पड़ने हैं, कच्छा चटवी की भी हम लोग ने चार पड़ी किताबें देखी ने, वो गच्छा साथवी की हमें हमें चार ही पड़ने हैं, इस उसके बाद बात करेंगे हैं वो बिख्याम ठीक